Hello and a very good evening to one and all. I hope मेरी आवाज क्लियर होगी। Give me a thumbs up अगर मेरी वॉइस ऑडिबल है क्लियरली आप सबको। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे Indian Evidence Act के कुछ प्रोविजन, और ये सेशन जो है बेसिकली रहेगा एक रैपिड रिवीजन के फॉर्म में। हम सारे एग्जाम के जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो कवर अप करेंगे from section 1 to 55। So give me a thumbs up if I am audible, if I am clearly audible to all of you. अगर मेरी एकदम क्लियर आवाज आ रही है, मस्त बुलंद सी। Good evening, good evening Ranjeet ji. चलो, तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे Indian Evidence Act के बारे में। तो भाई Indian Evidence Act क्यों जरूरी है? हमें यह पता है कि कोर्ट में कोर्ट क्या माँगता है? सबूत माँगता है। बिना सबूत के कोर्ट जो है कुछ नहीं करता। आप चाहे कुछ भी कर लो, आपको सबूत देने पड़ेंगे कोर्ट में ये बताने के लिए कि पर्टिकुलर ऑफेंस हुआ है। तो इसीलिए आपका Indian Evidence Act बहुत जरूरी है, राइट? इसीलिए आपका जो है Indian Evidence Act बहुत जरूरी है। और Indian Evidence Act आपकी हेल्प करता है हर जगह जहां पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है। जैसे ही कोई प्रॉब्लम आई, आप कहां गए? आप गए Indian Evidence Act में, क्योंकि Indian Evidence Act आपको हेल्प करता है कोई पर्टिकुलर फैक्ट को प्रूफ करने के लिए, डिस्प्रूव करने के लिए कि कौन सा फैक्ट आपका रेलिवेंट होगा, कौन सा फैक्ट आपका इररेलेवेंट होगा, कौन से विटनेसेस को आप बुलाओगे, आप उस विटनेस को क्या बोलोगे, क्रॉस एग्जामिनेशन कैसे होगा, री एग्जामिनेशन कैसे होगा, और ये सारी चीजें हमें बताता है हमारा Indian Evidence Act, राइट? तो इसीलिए Indian Evidence Act बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पनिशमेंट, अगर किसी ने कोई ऑफेंस किया है तो पनिशमेंट कहां पे दे रखी है उसकी? आईपीसी में दे रखी है, राइट? तो पनिशमेंट आपकी दे रखी है आईपीसी में क्लियरली, और उसका प्रोसीजर कहां दे रखा है? उसका प्रोसीजर दे रखा है सीआरपीसी में, प्रोसीजर दे रखा है उसका सीआरपीसी में। अब ये तो पता चल गया कि पनिशमेंट आपकी आईपीसी में है और प्रोसीजर उसका सीआरपीसी में है, बट यहां पे एविडेंस दोगे तभी कोर्ट जस्टिस करेगी, तभी कोर्ट न्याय करेगी जब आप प्रॉपर एविडेंसेस दोगे कोर्ट में। तो उसके लिए कौन हेल्प करता है आपकी? उसके लिए आपकी हेल्प करता है आपका Indian Evidence Act, राइट? उसके लिए आपको हेल्प करता है Indian Evidence Act. Now Indian Evidence Act को स्टार्ट करने से पहले देखो, आज के सेशन में क्योंकि हम डिस्कस कर रहे हैं आपका सेक्शन 1 से लेके 55 तक आज डिस्कस करेंगे, और it will be a rapid revision kind of, right? जो भी इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम के लिए, Prelims के एग्जाम के लिए जो भी कुछ इंपॉर्टेंट होगा वो सब हम यहाँ पे कवर अप करेंगे। So let's begin. सबसे पहले देखो कि भाई Indian Evidence Act का आपका एनफोर्समेंट, एनफोर्समेंट डेट क्या है, कब ये लागू हुआ आपका। Anyone out of you can tell, hello, anyone out of you can say that कि भाई कब हुआ इसका एनफोर्समेंट डेट क्या है।
Indian Evidence Act की इन्फोर्समेंट डेट क्या है? तो देखो इंडिया में Indian Evidence Act इन्फोर्स हुआ आपका फर्स्ट सितंबर 1872। अब ये डेट आपको ध्यान में रखनी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। तो enforcement date Indian Evidence Act की क्या है? वह first September 1872। Okay, very good, very good, correct answer. हाँ, तो इन्फोर्समेंट डेट आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। किसी किसी स्टेट एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कब इन्फोर्स हुआ था, बहुत रेयरली बट पूछ लिया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है हर एक्ट में जब भी आप कोई एक्ट पढ़ो तो उसकी इन्फोर्समेंट डेट क्या है। और I would suggest कि एक लिस्ट बना लो कि भाई सारे एक्ट की, चाहे वो Indian Evidence Act हो, आईपीसी हो, सीआरपीसी हो, सीपीसी हो, एक लिस्ट बना लो कि कौन से कौन से टाइम पे ये इन्फोर्स हुए हैं, राइट, इंडिया में। ओके, सो लेट्स बिगिन। देखो सबसे पहले जहां आपको रेलिवेंसी की बात, बेसिकली आज के सेशन में हम रेलिवेंसी की बात करेंगे क्योंकि रेलिवेंसी आपका दे रखा है सेक्शन 5 से 55 तक। Clear? I request all of you जो भी यहाँ पे हमसे जुड़े हुए हैं कि अपनी बेयर एक्ट खोल लो और अपने पास एक पेन और पेंसिल रख लो, ताकि आप अपने बेयर एक्ट को आज एकदम रंग दो, एकदम जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसमें हाथों हाथ आप लिखते जाओ। क्लियर? चलो, तो सबसे पहले जो है रेलिवेंसी की बात करेंगे हम Indian Evidence Act में कि रेलिवेंसी का चैप्टर दे रखा है। पार्ट 1 जो है Indian Evidence Act का आपका रेलिवेंसी की बात करता है। और एक और चीज देखो, पार्ट 1 स्टार्टिंग में ही बात कर रहा है रेलिवेंसी की। तीन पार्ट में आपका इंडियन एविडेंस को डिवाइड किया गया है। तो पार्ट 1 जो है सबसे पहले बात करता है कि क्या चीज रेलिवेंट होगी आपकी Indian Evidence Act में, किस चीज को आप कहोगे कि कोई चीज रेलिवेंट है, कोई चीज रेलिवेंट नहीं है। उससे पहले देखते हैं कि ये बताओ कि क्या आपका Indian Evidence Act procedural law है या सब्सटैंटिव लॉ है। Anyone out of you tell me that क्या आपका Indian Evidence Act procedural law है या सब्सटैंटिव लॉ है? प्रोसीजरल लॉ है या सब्सटैंटिव लॉ है Indian Evidence Act? तो Indian Evidence Act आपका जो है प्रोसीजरल लॉ है, प्रोसीजरल नेचर है इसका, प्रोसीजरल नेचर है। कुछ प्रोविजन इसके that is in the nature of substantive. Which are the those provision? वो प्रोविजन है आपके ईस्टॉपल वाले। ईस्टॉपल वाला जो प्रोविजन है आपका ये सब्सटैंटिव नेचर का है। रेस्ट बाकी जो है आपका Indian Evidence Act procedural nature का है। No, it's not both, it is only procedural in nature. जब भी Prelims का क्वेश्चन आएगा तो आपको प्रोसीजर को टिक करना है आंसर, वो आपका करेक्ट आंसर होगा। आप सब्सटैंटिव और प्रोसीजरल दोनों नहीं लिखते हैं। Daily stock exchange, stock earner, sorry, ठीक है, daily stock earner, it is not the correct answer. Both आप नहीं लगा के आओगे, प्रोसीजरल लॉ लगा के आओगे। और बोथ इसलिए नहीं लगाओगे, द रीजन बीइंग कि सिर्फ कुछ प्रोविजन है जो सब्सटैंटिव है, तो मेजरली तो प्रोसीजरली है ना, तो आप उसमें प्रोसीजरल लॉ आंसर लगा के आओगे एग्जाम में।
हाँ, yes we can say it executive law also, correct. Ayush Upadhyay correct, correct. Praveen Singh good evening, good evening, right. तो यहाँ पे देखना कि आपके देखो जो भी डाउट्स आप मुझे भेज रहे हो, I will take it by the end of this session. अभी लेट्स स्टडी, एक बार बस यहाँ पे ध्यान दो कि क्या क्या हम इंपॉर्टेंट देख रहे हैं एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, राइट। तो प्रोसीजरल लॉ है, आप प्रोसीजरल लॉ पे आंसर लगा के आओगे, ऑब्जेक्टिव अगर आएगा एग्जाम में तो ठीक है, बोथ लगा के नहीं आना है। Now we have seen the enforcement year 1 सितंबर 1972, प्रोसीजर का नेचर देख लिया हमने, प्रोसीजरल है आपका, प्रोसीजरल एस्पेक्ट है इसका, और कुछ ही एक, जो है ये ईस्टॉपल वाला पार्ट वो सब्सटैंटिव इन नेचर है। क्लियर। नाउ ये जो आपका Indian Evidence Act है, ये जो है लेक्स फोरी है इन नेचर। अब now what is lex fori, मतलब आ, इसका जहां पे भी ट्रायल चल रहा है वो कोर्ट उसके पास कंपिटेंट है, वो कोर्ट कंपिटेंट है आपका। लेक्स फोरी मतलब लॉ ऑफ द लैंड। मान लो कोई ऑफेंस हुआ है आपका बाहर, आउट ऑफ इंडिया, ठीक है, अगर उसका ट्रायल इंडिया में चल रहा है तो उसमें कौन सा लॉ लगेगा, इंडिया का लॉ लगेगा, and that is what your lex fori. तो Indian Evidence Act आपका लेक्स फोरी नेचर का है, राइट, लेक्स फोरी आता है। और यहाँ पे अब आप देखो अपनी बेयर एक्ट उठाओ अगर, तो सेक्शन 1 से स्टार्ट करते हैं, right. Bare act, everyone should carry this Bare Act, ठीक है, बेयर एक्ट उठाओ अपनी और देखो सेक्शन 1 में क्या बता रहा है कि कहाँ पे शॉर्ट टाइटल एक्सटेंड, क्या एक्सटेंड होगा। कमेंसमेंट तो हमने देख लिया कि इन्फोर्स कब हुआ है, ये आपका 1 सितंबर को हुआ है। अब ये लगता है होल ऑफ इंडिया पे, किस पे आपका Indian Evidence Act एप्लीकेबल नहीं होता, वो भी यहाँ पे बहुत क्लियरली मेंशन कर रखा है सेक्शन में। तो यहाँ बता रखा है कि ये एप्लीकेबल होगा होल ऑफ द इंडिया पे। एट द सेम टाइम यहाँ पे बता रखा है कि ये तीन चीजों पे नहीं लगेगा। देखो आप जुडिशियल प्रोसीडिंग्स पे एप्लीकेबल होता है ये, राइट। जुडिशियल प्रोसीडिंग्स के साथ साथ ये कोर्ट मार्शल पे एप्लीकेबल होता है। कोर्ट मार्शल के साथ आपका ये कुछ पुराने एक्ट जैसे नेवल एक्ट है, इन सब पे एप्लीकेबल नहीं होता। नेवल एक्ट हो गया, आर्मी एक्ट हो गया, और ये आपका एफिडेविट पे और एफिडेविट पे और साथ में आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स पे एप्लीकेबल नहीं होता है। अगेन आपके लिए एग्जाम के लिए ये दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, राइट right? तो पहले देखो कि किस पे एप्लीकेबल होता है, एक्सटेंड इसका होल ऑफ इंडिया है, ये एप्लीकेबल होता है आपके जुडिशियल प्रोसीडिंग्स पे, applies to all judicial proceedings and court martial वाले लॉज पे। बट जो ये नेवल एक्ट है, आर्मी एक्ट है, उस पे एप्लीकेबल नहीं होता, और साथ में ये एप्लीकेबल नहीं होता है एफिडेविट्स पे और आर्बिट्रेशन में। Can anyone out of you tell me कि क्यों आर्बिट्रेशन और ये प्रोसीडिंग्स पे और एफिडेविट पे नहीं लगता है? If the procedure and adjective both given an answer, then which one will be the answer? अगर प्रोसीजर और एडजेक्टिव दे रखा है, यू जस्ट मार्क प्रोसीजरल, आप कोई भी उठा लो, सब में procedural law is the correct answer, ठीक है। There are many Because they are not the judicial proceedings. No, this is not the correct answer. क्यों भाई, क्यों एफिडेविट पे नहीं लगता है Indian evidence act? I will tell you कि क्यों नहीं लगता इन दोनों प्रोसीडिंग्स पे। देखो, एफिडेविट के केस में हमें पता है कि तीन बेसिक गोल्डन रूल्स हैं आपके Indian Evidence Act के, बेस्ट एविडेंस रूल्स कहते हैं। और वो तीन बेसिक रूल्स क्या हैं आपके? वो तीन बेसिक रूल्स हैं आपके। पहला, पहले देखो बेस्ट एविडेंस रूल कौन सा है, फिर आई टेल यू कि कैसे एफिडेविट पे नहीं लगता है और आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग पे नहीं लगता है। तो बेस्ट एविडेंस रूल क्या है? पहला रूल ये है कि hearsay evidence is no evidence, hearsay evidence is no evidence, is no evidence, right. दूसरा क्या है कि oral must be direct, oral evidence must be direct. और तीसरा, documentary evidences must be proved by that document uh, only, proof by document only. अब देखो ये तीन है आपके गोल्डन रूल्स, बहुत बेसिक से तीन गोल्डन रूल्स हैं कि हेयरसे एविडेंस को हम कोई एविडेंस नहीं मानते। दूसरा बताया कि आपका oral evidence must be direct, जो दे रहा है, जिसने देखा है वही दे वो ओरल एविडेंस, राइट। और लास्ट तीसरा क्या है कि अगर डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है तो वो उसी डॉक्यूमेंट से प्रूव होगा, और किसी चीज से आप डॉक्यूमेंट्री एविडेंस नहीं दे सकते। कोई डॉक्यूमेंट अगर आप प्रूव कर रहे हो before the court of law, right. Good evening Shivam Pandey, ठीक है। अब क्या है, देखिए जब तीन प्रिंसिपल देखे हमने, हम ये कह रहे हैं कि Indian Evidence Act आपका एफिडेविट पे नहीं लगता और आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग पे नहीं लगता। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं एफिडेविट पे क्यों नहीं लगता। द रीजन बीइंग कि कभी-कभी एफिडेविट में आप कोई ऐसी चीज लिखते हो जिसका नेचर जो है हेयरसे होता है। समटाइम इट हैपेंस कि आप जो है एफिडेविट में कोई चीज लिख रहे हो जिसका नेचर जो है, आप कह तो रहे हो कि this is out of my true knowledge, best out of my knowledge, ये सारी बात ठीक है, बट हो सकता हो वो नॉलेज आपको कहीं हेयरसे हो, राइट right? और हम क्या कहते हैं कि हम हेयरसे एविडेंस को नहीं मानते। हमारा गोल्डन रूल क्या कहता है कि हेयरसे एविडेंस को हम नहीं मानते, इसीलिए इंडियन एविडेंस के एम्बिट से इसको बाहर रखा गया है आपके एफिडेविट वाले पार्ट को। अब रही बात आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स की। आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स को काइंडली प्लीज टेल, आप बताइए कि आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स को क्यों नहीं uh, रखा गया आपके Indian Evidence Act में, इस पे क्यों नहीं एप्लीकेबल होता है? देखो आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स में क्या होता है, बेसिकली आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स में आपका, हम आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग में जाते क्यों हैं? ताकि हम जो है complex system, complex system CrPC, CPC, IPC, इन सबको फॉलो ना करें। आप एडजुडिकेशन करा रहे हो किसी चीज को, किसी मैटर को सिंपल वे में, सिंपलर फॉर्म में, इसीलिए आप जाते हो एडीआर मैकेनिज्म पे, राइट। इसीलिए आप जा रहे हो एडीआर मैकेनिज्म पे। ADR is alternative dispute resolution, ठीक है, रिड्रेसल। तो आपका एडीआर मैकेनिज्म में आप क्यों जा रहे हो? ताकि आपका एडजुडिकेशन उस मैटर को लेके थोड़ा सिंपलर हो जाए, कॉम्प्लेक्स ना हो और डीले आप अवॉइड करना चाह रहे हो, तो अगर आप Indian Evidence Act की प्रोसीडिंग्स को या Indian Evidence Act जैसी चीजों को इस पे एप्लीकेबल कर दोगे then again it will be complex. तो इसीलिए क्योंकि आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स में बेसिकली आप क्या करते हो, आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स में आप ये आप उसको सिंपल रखना चाहते हो, बिल्कुल सिंपल प्रोसीडिंग्स रखना चाहते हो ताकि पार्टीज को कोई दिक्कत ना हो, ताकि आप डीले को अवॉइड कर सको। इसी वजह से आपका Indian Evidence Act को इस चीज से बाहर रखा गया है, आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग से बाहर रखा गया है। And that is the reason that these two things will not cover under Indian Evidence Act. इस पे जो है एप्लीकेबल आपका नहीं होता है Indian Evidence Act. और हमारे लिए क्या जरूरी है, Prelims में, Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूछ लिया जाता है कि एफिडेविट और आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स पे लगता है आपका Indian Evidence Act या नहीं लगता है, राइट। तो ये ध्यान रखना, इसको अंडरलाइन कर लेना अपने बेयर एक्ट में। नाउ मूविंग अहेड कि हमने प्रिंसिपल्स uh, देख लिए आपके, अब देखते हैं आगे डेफिनेशन क्लॉज। देखो डेफिनेशन क्लॉज के रिस्पेक्ट में I would say कि डेफिनेशन में जो भी डेफिनेशन आपकी इंपॉर्टेंट है discuss it here. At the same time हम उसको लाइन वाइज नहीं देख रहे हैं यहाँ पे, हमें क्या देखना है डेफिनेशन क्लॉज में क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले देखो कोर्ट, कोर्ट में क्या बता रखा है कि court includes all judicial proceedings, जो भी आपके मजिस्ट्रेट और जजेस ले रहे हैं, बट उसमें आपके आर्बिट्रेटर्स नहीं आएंगे या कोई भी पर्सन जो लीगली ऑथराइज है ओथ लेने के लिए, वो हो गया आपका court, that is court, right, वो डिफाइंड है आपका कोर्ट में। ओके, हाँ वो आपका डिफाइंड है कोर्ट में। नाउ फैक्ट क्या है, अब देखो फैक्ट बता रहा है, फैक्ट। अब फैक्ट में जाने से पहले, उससे पहले let's discuss what is evidence. सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन जो दे रखी है, एविडेंस क्या है। तो देखो एविडेंस के बेसिकली दो काइंड है, आपका ओरल एविडेंस और आपका डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, ठीक है। तो एविडेंस की डेफिनेशन में यहाँ पे डिफाइन कर रखा है कि भाई ओरल एविडेंस क्या है, जो भी कोई ओरली दे रहा है, जो भी कोई बोल के एविडेंस दे रहा है, कोई भी एविडेंस दे रहा है कोर्ट में, वो जाके बोल के बोल रहा है, उसको क्या बोल रहे हो आप, ओरल बोल रहे हो, ऑकुलर भी बोलते हैं इसको, राइट। डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस क्या है, कोई भी डॉक्यूमेंट से जो आप एविडेंस प्रूफ कर रहे हो, uh, कोई भी चीज है आप उसको प्रूफ कर रहे हो डॉक्यूमेंट द्वारा, that is your documentary evidence, very simple, right, detail में नहीं जा रहे हैं इसकी। नाउ इसमें एविडेंस के कुछ इंपॉर्टेंट चीजें भी आ जाती हैं, जैसे आपका सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस हो गया, सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस हो गया, रियल एविडेंस हो गया। नाउ और भी तरीके के एविडेंसेस होते हैं, तो हमारे लिए मेजरली यहाँ पे डेफिनेशन के हिसाब से दो चीजें इंपॉर्टेंट है, ओरल एविडेंस और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस में यहाँ पे एविडेंस को क्लासिफाई किया गया है। नाउ एविडेंस आप क्यों देते हो, किसी फैक्ट को प्रूव करने के लिए, किसी फैक्ट को प्रूव करने के लिए आप एविडेंस देते हो, राइट। अब यहाँ पे एविडेंस की डेफिनेशन में देखा कि oral evidence, documentary evidence. Now what is circumstantial evidence? देखो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस क्या होता है, बेसिकली कुछ नहीं, जो भी आपको सर्कमस्टेंसेस से दिखता है। मान लो कोई बॉडी पड़ी है या उस बॉडी को घसीट के ले जा रहे हैं, या कोई मार्क है वहां पे, बॉडी आपका ब्लड स्टेन है, या फिर कोई भी चीज जो रिलेटेड है क्राइम स्पॉट पे आप देखते हो, वो आपको सर्कमस्टेंसेस से समझ में आ रहा है कि यहाँ पे क्या हुआ है।
मान लो मिट्टी है तो मिट्टी पे बहुत ऐसे निशान पड़े हुए हैं, जैसे दो लोग लड़ाई करके गए हैं यहाँ से, तो that mark of the struggle वो क्या है, आपको दिख रहा है कि वहां पे सर्कमस्टेंसेस से पता चल रहा है कि यहाँ पे क्या हुआ है, तो वो एविडेंसेस क्या होते हैं आपके सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस होते हैं। Now what is real evidence? Real evidence मतलब कोई ऐसा कोई कपड़ा है या कोई किसी पर्सन का कोई क्लोथ है, कोई क्लोथ का पार्ट है जो बिल्कुल खून से लथपथ है, that is what real evidence, right. तो बेसिकली आपका डेफिनेशन के हिसाब से एविडेंस को ओरल और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस में क्लासिफाई कर रखा है। नाउ एविडेंस क्यों देते हैं हम? प्रूफ करने के लिए किसी फैक्ट को। Now what is fact? तो फैक्ट कोई भी चीज जो आपने परसीव करी है अपने सेंसेस से। सेंसेस मतलब आईज, नोज, आपका ईयर, माउथ, कैसे भी आपने अपने सेंसेस से परसीव करी है, that is what what is fact, ठीक है। अब फैक्ट को दो कैटेगरी में बांटा गया है यहाँ पे, मेंटल फैक्ट और फिजिकल फैक्ट, और ये क्लासिफिकेशन आपका किया बेंथम ने। ये क्लासिफिकेशन या five senses, correct correct correct, five senses जो भी है आपके, आप उससे परसीव किए है कोई भी चीज तो दैट इज फैक्ट, ये एक बात कही, राइट। और दूसरी बात कही कि मेंटल फैक्ट, जैसे मैन, किसी मैन का रेपुटेशन, जो भी रेपुटेशन हुआ वो, राइट। और ये चीजें जो है क्लासिफाई करी आपके बेंथम ने। नाउ फैक्ट जो है आपका दो तरीके का होता है, फैक्ट इन इशू और relevant fact. Fact in issue और रेलेवेंट फैक्ट। अब फैक्ट इन इशू क्या है? फैक्ट इन इशू ये है कि ए ने बी को मारा, ठीक है, ए ने बी की जान ले ली, मर्डर मर्डर कर दिया ए ने बी का, राइट, ये फैक्ट इन इशू है आपका। या फिर ए ने बी को धमकी दी, this is fact in issue, right. या फिर आपका ए ने बी के घर चोरी करी, this is fact in issue. Now what is relevant fact then? तो रेलेवेंट फैक्ट वो फैक्ट है जो सपोर्ट कर रहे हैं आपके फैक्ट इन इशू को। जैसे कि उसने जो धमकी दी ए ने बी को, वो फोन करके दी, that is what, that is relevant fact. या फिर उसने चोरी करी उसके घर जाके, तो वो उसके घर गया, उसने चोरी करी, उस फैक्ट इन इशू को जो भी कोई फैक्ट सपोर्ट कर रहे हैं, that is your relevant fact, ठीक है, वो है आपका रेलेवेंट फैक्ट। और यहाँ पे बहुत क्लियरली दे रखा है डेफिनेशन में, आप पढ़ लेना खुद से एक बार, देख लेना क्या डेफिनेशन दे रखी है, बट बेसिक कंसेप्ट यही है कि फैक्ट इन इशू क्या है। फैक्ट इन इशू आपका मेन फैक्ट जिस जिस पे आप एजर्ट कर रहे हो, राइट, एक पार्टी एजर्ट कर रही है, दूसरी पार्टी डिनाई कर रही है। Now this fact in issue जो जो मैंने एग्जांपल बताया कि ए ने बी का मर्डर किया, अब किस तरीके से किया, क्या किया, वो सारी चीजें भी आपकी रेलेवेंट होती हैं Indian Evidence Act में, and that will be seeing आगे section six, section seven, section eight and so on, right. Now अब देखो आपका ये तो पार्ट हो गया डेफिनेशन क्लॉज का, और डेफिनेशन क्लॉज में आई गेस और कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसा कुछ पूछते नहीं है, बट आपको कंसेप्ट क्लैरिटी होनी चाहिए that what is fact in issue, what is fact and what is evidence, right. Now moving ahead आपका प्रिजम्पशन। अब देखो प्रिजम्पशन एक इंपॉर्टेंट चीज है, प्रिजम्पशन एक इंपॉर्टेंट चीज है। प्रिजम्पशन में क्या क्या आता है, इसकी क्लासिफिकेशन करी है, दो क्लासिफिकेशन करी है प्रिजम्पशन की, that is of fact and one of law. Fact और लॉ।
अब यहां पे लॉ में आता है शैल प्रिज्यूम और कंक्लूसिव प्रूफ, ठीक है, और यहां आता है आपका फैक्ट में मे। अब ये जो मे होता है that is revertible, I tell you everything now. Revertible presumption होता है ये आपका, और ये होता है आपका रिवर्टेबल, ये भी रिवर्टेबल प्रिजम्पशन होता है, and this is irrevertible presumption, right. Now यहां पे देखो कभी कभी क्या होता है, in respect of fact I am telling first, ठीक है, मे प्रिजम्पशन, मे प्रिज्यूम, ठीक है, क्या है मे, मे प्रिजम्पशन या मे प्रिज्यूम आप कह लो। तो देखो मे प्रिजम्पशन में बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पे कोर्ट जो है किसी फैक्ट को लेके प्रिज्यूम कर लेती है, कोई पर्टिकुलर फैक्ट कोर्ट प्रिज्यूम कर रही है, अगर कोई दूसरी पार्टी उसको डिस्प्रूव नहीं करती तो यहाँ पे मे प्रिजम्पशन है, कोर्ट मे प्रिज्यूम कर सकती है, उसकी डिस्क्रिशनरी पावर है कि कोर्ट कोई फैक्ट को जो है प्रिज्यूम कर ले, right. Now in respect of shall presumption, अब ये देखो रिवर्टेबल नेचर का मतलब क्यों है, रिवर्टेबल प्रिजम्पशन है, द रीजन बीइंग कि अपोजिट पार्टी अगर एविडेंस दे सकती है तो ये जो प्रिजम्पशन है कोर्ट का वो आप रिवर्ट कर सकते हो, वो आप पलट सकते हो, उसके अलावा आप जो है एविडेंस देके उसको बदल सकते हो, right. In case of shall presumption, यहां पे in respect of law court जो है प्रिज्यूम करती है कोई चीज, and that is a shall presumption unless it is disproved by the other party. This is also revertible. ये भी आपका रिवर्टेबल नेचर का होता है कि अगर सामने वाली पार्टी ने कुछ एविडेंस दे दिए तो आप इस बात को रिवर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे शैल प्रिजम्पशन है, क्लियर। यहाँ पे एक देखो थोड़ा बाउंडिंग फैक्टर आप देखो, यहाँ पे तो डिस्क्रिशन है कोर्ट की, कोर्ट की डिस्क्रिशन है। मे और शैल वर्ड ही बहुत अलग अलग हो जाता है, राइट। यहाँ पे शैल प्रिजम्पशन है कि कोर्ट जो है प्रिज्यूम करेगी किसी लॉ के रिस्पेक्ट में, राइट। अब आता है आपका कंक्लूसिव प्रूफ, ये है आपका इररिवर्टेबल प्रिजम्पशन। यहाँ पे पार्टी से एविडेंसेस नहीं लिए जाते हैं, प्रिज्यूम कर लिया तो कर लिया, दैट इज कंक्लूसिवली प्रिज्यूम्ड, वो कंक्लूसिवली प्रिज्यूम्ड हो गया है। यहाँ पे कोर्ट जो है किसी भी पार्टी को एविडेंस देने को नहीं कहती है। अब इसके भी कुछ एक्सेप्शंस हैं, आपका सेक्शन 41 हो गया, उसमें सेक्शन 41 में कुछ ग्राउंड्स है उसका एक्सेप्शन हो गया। सेक्शन 112 जो बात करता है पेटर्निटी की, लेजिटिमेसी की चाइल्ड के, उसमें अगर आप डीएनए टेस्ट दे देते हो तो वो भी एक एक्सेप्शन हो गया, वो भी कंक्लूसिव प्रूफ है बट वो रिवर्ट हो रहा है, राइट। तो over a period of time, over a span of time we get to know कि हाँ आप कंक्लूसिव प्रूफ वाला सेक्शन 112 में आप उसको रिवर्ट कर सकते हो। बट देन अगेन प्रिजम्पशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रिजम्पशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जनरल रूल क्या है कि कंक्लूसिव प्रूफ जो होता है वो रिवर्टेबल नहीं होता है, वो रिवर्टेबल नहीं होता है, right. I hope it is clear, I hope यहां तक क्लियर हुआ हो, प्रीलिमिनरी पार्ट इसका क्लियर हुआ हो तो give me a thumbs up please, एक बार प्लीज क्लियर लिख दो, ऑल क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं सेक्शन 5 से आपका 55 में कि जहां पे रेलेवेंसी ऑफ फैक्ट की बात करी गई है। तो रेलेवेंसी ऑफ फैक्ट में सबसे पहले आता है आपका सेक्शन 6। सेक्शन 6 जो बात करता है रेजिस्टाई की, रेजिस्टाई की बात करता है। अब देखो सेक्शन 6 में क्या कह रहा है कि कोई फैक्ट जो है इशू नहीं है। Thank you, thank you Swati, thank you, okay okay. हाँ चलो देखो सेक्शन 6 क्या कह रहा है, सेक्शन 6 कह रहा है कि रेजिस्टाई की बात कर रहा है। देखो अब ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये मैं तो बता रही हूँ Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट है आपका, राइट। Prelims के लिए क्या चीज इंपॉर्टेंट है इसमें, सेक्शन नंबर के ये कंसेप्ट कहाँ पे दे रखा है रेजिस्टाई का, ये आपको पता होना चाहिए कि सेक्शन 6 बताता है रेजिस्टाई का। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि कोई भी ऑफेंस हुआ मान लो, उसकी ट्रांजेक्शन में कोई भी चीज हुई है तो वो आपका रेलिवेंट है। कैसे? फॉर एग्जाम्पल देखो रेजिस्टाई का कंसेप्ट ये कह रहा है कि कोई फैक्ट आपका दो में नॉट इन इशू, वो फैक्ट इन इशू नहीं है, बट वो फैक्ट इन इशू से इस तरीके से कनेक्टेड है कि वो फॉर्म कर रहा है पार्ट ऑफ सेम ट्रांजेक्शन, वो क्या है? रेजिस्टाई है, एज सिंपल एज दैट। कैसे? देखो अब अगर एक एक्सीडेंट हुआ, ठीक है, अब एक्सीडेंट हुआ तो उस एक्सीडेंट से पहले या उस एक्सीडेंट के जस्ट बाद क्या क्या चीजें हुई। देखो एक ट्रक आया, उसने एक आदमी को कुचल दिया, ठीक है, एक ट्रक आया बहुत जोर से आया और ये देखा लोगों ने कि वो बहुत ओवर स्पीड में आया वो ट्रक और उस एक आदमी को कुचल दिया। अब ए ने देखा ट्रक आते हुए बहुत स्पीड से, बी ने देखा उसने कुचल दिया, और सी ने उस बंदे से जाके पूछा क्या हुआ, तो उसने बताया कि भाई मेरे को मेरे ऊपर से ट्रक निकल गया, या उसको बाईस्टैंडर्स ने बताया कि ऐसा ऐसा ये हुआ। तो this is what, this is res gestae, this is res gestae. Yes Ronit, correct correct, हाँ ये केस लॉस में इंपॉर्टेंट है, राइट right? तो देखो ये हुआ आपका रेजिस्टाई। ये सारी चीजें क्योंकि फॉर्म कर रही हैं पार्ट ऑफ सेम ट्रांजेक्शन, एक ही सीरीज में हो रहा है, एक ही सारी चीजें एक साथ हो रही हैं, ये क्या है आपका रेजिस्टाई का कंसेप्ट है, राइट right? ये कहता है कि कोई भी चीज अगर आपकी एक ट्रांजेक्शन में हुई है, चाहे डिफरेंट प्लेस पे हुई हो चाहे डिफरेंट टाइम पे हुई हो, उससे कोई फर्क नहीं है, बट एक ही सेम ट्रांजेक्शन में हो रही है, सेम ट्रांजेक्शन को डिस्क्राइब कर रही हैं, तो दैट इज योर रेजिस्टाई। स्पॉन्टेनिटी होनी चाहिए। देखो एक चीज इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, स्पॉन्टेनिटी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने मनगढ़ंत कहानी बनाई और फिर आप बता रहे हो, दैट इज नॉट रेजिस्टाई, वो आपका नहीं माना जाएगा। स्पॉन्टेनिटी होनी चाहिए, जैसे ही हुआ वैसे ही आपने बताया, right, that is what, that is res gestae. जैसे आप जो है घर में चोरी हुई, घर में चोरी होने के बाद मैं गई पुलिस स्टेशन और मैंने एफआईआर लिखवाई, दैट इज व्हाट, मैंने जैसे ही आपका जो है घर में चोरी हुई वैसे उसके बाद मैंने क्या किया, एफआईआर दर्ज कराई, तो ये एक ही सीरीज में हो रहा है ना। या मैं घर से निकली, पड़ोसी खड़ा था, मैं बाहर निकली, उसने कहा क्यों परेशान हो, मैंने कहा मेरे घर में चोरी हो गई, तो वो बाई वो साइड में खड़ा है, बाई स्टैंडर मान लो उसको, तो वो क्या है, एक ही सीरीज में हो रहा है, that is what res gestae, that is the concept of res gestae. Clear? Now now what, now moving ahead, section 7 में देखते हैं। सेक्शन 7 में क्या है, सेक्शन 7 बात करता है ओकेजन, कॉज एंड इफेक्ट की। ओकेजन, कॉज इफेक्ट की। अब देखो ओकेजन कॉज इफेक्ट, वो जो मैंने बताया कि सेम ट्रांजैक्शन है वो रेलेवेंट होगा, जो भी सीरीज सेम ट्रांजैक्शन में कोई चीज हो रही है तो उसमें कोई भी एविडेंस देगा तो वो क्या होगा, आपका रेलेवेंट माना जाएगा। नाउ दूसरा क्या है आपका occasion cause and effect, section 7 जिसकी बात करता है, उसमें देखो यहाँ पे कह रहा है कि कोई ओकेजन या उसका क्या इफेक्ट रहा या उसका क्या वजह थी, वो फैक्ट भी आपके रेलेवेंट होते हैं। जैसे कि मान लो मैंने इसका इलस्ट्रेशन ही उठा लेते हैं सेक्शन 7 का। सेक्शन 7 का इलस्ट्रेशन क्या कहता है कि उसने एक अपॉर्चुनिटी दी कि उसने जो है मार्केट में ऐसा करके पैसे दिखाए और फिर वो बाजार में गया और बाजार से उसके पैसे चोरी हो गए। तो यहाँ पे उसने जो पैसे ऐसे करके दिखाए, देखो मेरे पास पूरी गड्डी है नोटों की, ये जो उसने दिखाया इससे अपॉर्चुनिटी मिली और उसके बाद चोरी हो गए उसके पैसे, राइट। तो that was an opportunity given कि देखो मेरे पास पैसे हैं, लोगों को पता लग गया उसके पास पैसे हैं और फिर उसकी चो, पैसे चोरी हो गए, तो वो एक अपॉर्चुनिटी है, राइट। अब जैसे मार्क ऑफ स्ट्रगल, अब मार्क ऑफ स्ट्रगल क्या है, मार्क ऑफ स्ट्रगल आपका हो गया इफेक्ट में आएगा वो, राइट, वो आपका इफेक्ट में आएगा कि आप जो है एक ग्राउंड है उसमें आपने लोग लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, आपस में लड़ रहे हैं, तो वो जो मार्क है that is what, that is the effect, that is the effect, जो लड़ाई हुई है उसका इफेक्ट है वो, तो वो भी आपका क्या होता है, रेलेवेंट होता है। Now moving ahead with section 8, देखो सेक्शन 7 में आपका ये सिर्फ ये नहीं होता कि आपका आ, सिर्फ ओकेजन कॉज इफेक्ट नहीं है, there are many things, occasion cause effect, immediate हो, स्टेट ऑफ थिंग हो, अपॉर्चुनिटी हो, ये सारी चीजें क्या हैं आपकी रेलिवेंट मानी जाएंगी। कोई भी फैक्ट जो ये शो करेगा वो रेलिवेंट होगा। Clear, in respect of any offence, in respect of anything. Now बिल्कुल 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 करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट रोनित जी, हाँ जी। चलो आगे देखते हैं, आगे है आपका सेक्शन 8, अगेन इंपॉर्टेंट सेक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। द रीजन बीइंग कि इसमें बात कर रहा है मोटिव कॉज, मोटिव कंडक्ट और प्रिपरेशन की। देखो कोई भी कर, चीज करने का आपका एक मोटिव होता है। अभी आई टेल यू इसका उल्टा कैसे अभी आपको समझ में आएगा। देखो मोटिव प्रिपरेशन और कंडक्ट की बात कर रहा है सेक्शन 8, तो मोटिव प्रिपरेशन कंडक्ट में कि आपका कोई मोटिव है, आपका मोटिव ये है कि आपको जो है जायदाद में हिस्सा चाहिए, ठीक है। आपका मोटिव क्या है कि आपको किसी प्रॉपर्टी में एक हिस्सा चाहिए, ठीक है। अब आपका मोटिव है आपको आ, पैसे, वो प्रॉपर्टी अपने नाम करानी है। अब उसके लिए आपने प्रिपरेशन की, ठीक है, आपने उसके लिए प्रिपरेशन करी कि कैसे मुझे उस बंदे से अपने अपने नाम में प्रॉपर्टी करा लेनी है। अब उसके बाद आपने प्रिपरेशन करी, उसके पास आके जाके रहने लगे, उसे बहलाने फुसलाने लगे, उसके साथ साथ टाइम स्पेंड करने लगे। नाउ अब देखो आपने ये तो हो गया आपका आप मोटिव कि आपको एक प्रॉपर्टी में अपना नाम चाहिए। अब उसका ओकेजन, आप उसके पास जाने लगे, उसके साथ रहने लगे, राइट। आप आपको मौका मिला, आप उसके पास गए और आप उसके साथ रहने लगे, उसे बहलाने फुसलाने लगे कि भाई मेरे नाम पे प्रॉपर्टी कर दे। अब उसने नहीं किया तो आपने क्या किया, उसका मर्डर कर दिया। अब उसने नहीं दिया आपको प्रॉपर्टी तो आपने उसका मर्डर कर दिया। That is what, that is the, this is this is the thing, this is the thing.
This is section 6, this is section 7 and this is section 8। कैसे? This is the main offence, ठीक है, इसके आसपास कुछ भी हुआ सेम ट्रांजैक्शन में, that is what, that is relevant under section 6। Section 7 में क्या है? ओकेजन कॉज इफेक्ट, कि आपको ओकेजन हुआ, उसका क्या कॉज था, क्या वजह थी उसके पीछे। और ये है आपका सेक्शन 8 जो बात करता है मोटिव की, क्या मोटिव था। तो अब आप उल्टा देखो तो पहले मोटिव था, फिर आपको एक ओकेजन मिला और आपने फिर वो ऑफेंस कर दिया, मेन ऑफेंस कर दिया, राइट। तो ऐसे आपका सेक्शन 6, 7 और 8 जो है एक साथ कनेक्टेड है, राइट। इस तरीके से आपका एक साथ ये जो है कनेक्टेड है। नाउ अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है इसमें, जो आपका मोटिव प्रिपरेशन कंडक्ट की बात कर रहा है कि चाहे वो कंडक्ट आपका प्रीवियस हो चाहे वो सब्सिक्वेंट हो। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, जैसे आप ये कहते हो कि आपका मोटिव देखना है, मोटिव हो गया, या कंडक्ट आप क्या कर रहे हो, कैसे बिहेव कर रहे हो, ठीक है। आपका कंडक्ट एज इन कि आपने उस ऑफेंस होने के बाद उस पूरी बॉडी को लेके एक नदी में फेंक दिया, कोई भी बॉडी है आपने मर्डर किया उसको नदी में फेंक दिया, तो this is your subsequent conduct. या फिर आपने जो है मर्डर किया और आके आप जो है एकदम भाग गए, जैसे आपको बताया गया कि पुलिस आ रही है और आप भाग गए, this is your subsequent conduct, right. तो ये सारे कंडक्ट आपके मोटिव, आपका प्रिपरेशन जो भी आप करते हो वो सब रेलिवेंट होता है सेक्शन 8 में, वो सब रेलिवेंट होता है आपका सेक्शन 8 में। Now moving ahead with section 9, section 9 जो है सिर्फ और सिर्फ आपकी टीआईपी की बात नहीं करता है। सेक्शन 9 में ये मत समझो कि सिर्फ टीआईपी की बात हो रही है, यहां पे कोई भी फैक्ट जो एक्सप्लेन कर रहा है, जो एक्सप्लेन कर रहा है या इंट्रोड्यूस कर रहा है किसी फैक्ट को, वो भी आपका रेलिवेंट है। अब एक्सप्लेन और इंट्रोड्यूस का मतलब, जैसे हम समझते, जैसे ट्रायल में देखते हैं कि आपका पब्लिक प्रोसिक्यूटर आता है, ओपन अप करता है पूरा केस, तो यहाँ पे वो इंट्रोडक्टरी फैक्ट दे रहा है पार्टीज के बारे में, बता रहा है कि क्या है पार्टी, उसके घर में कौन है, उसके परिवार में कौन है, राइट। तो सिर्फ और सिर्फ सेक्शन 9 आपका टीआईपी की बात नहीं कर रहा है। अगर आप सेक्शन 9 की लैंग्वेज देखो तो सेक्शन 9 में बहुत क्लियरली बता रखा है कि फैक्ट्स नेसेसरी टू एक्सप्लेन और इंट्रोड्यूस रेलेवेंट फैक्ट। अगर कोई भी फैक्ट आपका एक्सप्लेन कर रहा है या इंट्रोड्यूस कर रहा है कोई भी relevant fact, that is relevant. अब यहाँ पे देखो मैंने जैसे पीपी का एग्जाम्पल दिया कि पीपी जो है ट्रायल में ओपन अप करता है केस। अब जब उसने यहाँ पे ओपन अप किया केस तो इस टाइम पे वो बता रहा है, एक इंट्रोडक्टरी फैक्ट दे रहा है कोर्ट में कि भाई उसके खानदान में इतने लोग हैं, उसके परिवार में इतने लोग हैं, ये, ये करते हैं, ये सारी चीजें क्या है, रेलिवेंट है। तो ये आपका क्या हो गया, ये इंट्रोडक्टरी फैक्ट हो गया। वो कहाँ रेलिवेंट होगा, सेक्शन 9 में रेलिवेंट होगा। नॉट ओनली दिस, यहाँ पे आप स्टैब्लिश कर रहे हो किसी पर्सन की आइडेंटिटी, ठीक है, स्टैब्लिश कर रहे हो आइडेंटिटी, और वो आइडेंटिटी किसी पर्सन की है, किसी पर्सन की है या फिर आपके किसी थिंग की है। आइडेंटिटी किसी पर्सन की है या किसी थिंग की है। सिर्फ ऐसा नहीं है कि पर्सन्स की होगी आइडेंटिटी, किसी चीजों की भी आइडेंटिटी होती है, राइट। कि भाई चोरी का माल है वो यहाँ पे रखा है, आके आइडेंटिफाई कर लो कि कौन सा कौन सा किसका है। This is what, this is identity, establishing the identity, right. तो यहाँ पे सेक्शन 9 में TIP is one of the aspect, I would say एक एक्सपेक्ट है। सिर्फ ये मत समझो कि सेक्शन 9 है तो टीआईपी की बात कर रहा है, टीआईपी उसका एक एक्सेप्ट है। अब नाउ टीआईपी क्या होता है? टीआईपी में बेसिकली लाइन से खड़ा कर देते हैं और किसी पर्सन से कहते हैं कि तुम आके आइडेंटिफाई करो किसी पर्सन को कि क्या ये इस उस ऑफेंस में शामिल था या नहीं था, right. This is basically your test identification parade, right. तो सेक्शन 9 सिर्फ और सिर्फ आपका कंफाइन नहीं है टीआईपी से, रादर ये बहुत सारी चीजों की बात करता है, आपके बात करता है आइडेंटिटी के किसी पर्सन के या किसी चीज के रिस्पेक्ट में, फिक्स करता है कोई टाइम और प्लेस की कौन से टाइम और कौन सी जगह पे वो ऑफेंस हुआ था, राइट। यहाँ पे बताता है आपका रिलेशन क्या है पार्टीज में। तो कोई भी फैक्ट अगर कोई रिलेशन बता रहा है पार्टीज के रिस्पेक्ट में तो वो क्या है आपका रेलिवेंट uh, है, वो आपका सेक्शन 9 में आके रेलिवेंट माना जाएगा Indian Evidence Act में, जहां पे relationship of the party establish कर रहे हो, आइडेंटिटी स्टैब्लिश कर रहे हो in respect of a person, in respect of a thing. तो सेक्शन 9 जो है सिर्फ और सिर्फ कंफाइन नहीं है आपका टीआईपी से। I hope इसमें और भी चीजें हैं, जैसे आइडेंटिटी हो गया पर्सन की, प्लेस की, ये इंट्रोड्यूस कर रहा है, एक्सप्लेन कर रहा है कोई फैक्ट जो रेलिवेंट है, वो आपका रेलिवेंट माना जाता है सेक्शन 9 में। Clear? Now moving ahead, next देखो, नेक्स्ट है सेक्शन 10। सेक्शन 10 जो है बेसिकली आपका बात करता है कॉन्स्पिरेसी के रिस्पेक्ट में, और ये आपका लिंक्ड है सेक्शन 120A और 120B से आईपीसी के, आईपीसी के। अब यहां पे सेक्शन 10 में क्या कह रहा है कि कोई भी बातचीत आपने जो है कॉन्स्पिरेसी के दौरान करी, तो जो भी आपने कॉन्स्पिरेसी के दौरान करी, जब आपका कॉन्स्पिरेसी एग्जीक्यूट हो गया, उस बीच तक जब आपने जब तक एग्जीक्यूट कर रहे हो आप, उससे पहले आपने कोई भी चीज बातचीत करी है आपस में, तो वो यहाँ पे रेलिवेंट होगा। एग्जीक्यूशन के बाद कुछ कहा आपने या कुछ आपस में डिस्कस किया, वो रेलिवेंट नहीं होगा। तो जब तक आप एग्जीक्यूट कर रहे हो अपनी कॉन्स्पिरेसी को, उससे पहले जो भी कोई बातचीत हुई है लोगों में, वो फैक्ट आपके रेलिवेंट होंगे सेक्शन 10 में। Now moving ahead section 11, देखो सेक्शन 11 आपका अगेन सेक्शन 11 में कोई बता सकता है कौन सी प्ली की बात हुई है? सेक्शन 11 में एनीवन कैन आंसर कौन सी प्ली की बात हुई है? सेक्शन 11 किस प्ली की बात करता है और कौन सा इंपॉर्टेंट केस है सेक्शन 11 से? राइट right, uh, रोनित बहुत बढ़िया, सेक्शन 10 डील करता है कॉन्स्पिरेसी से and it has to be read with section 120A and 120B of IPC, very correct. ठीक है, ओके, ग्रेट ग्रेट ग्रेट। हाँ अच्छा, daily daily stock earner, very good, alibi alibi, very nice very nice very nice. ठीक है चलो, प्ली ऑफ एलिबी की बात करता है, तो क्या ये पूरा सेक्शन प्ली ऑफ एलिबी की ही बात करता है?
ऐसा नहीं है। सेक्शन 11 का सब क्लॉज 1 जो है वो बात करता है, उसका एक एक्सपेक्ट है आपका प्ली ऑफ एलिबाई। ऐसा नहीं सेक्शन 11 है तो बस प्ली ऑफ एलिबाई हो गया, सेक्शन 9 है तो टीआईपी हो गया, ऐसा नहीं है। याद करने के लिए, अपने आप को रिकॉल करने के लिए एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ठीक है, but then this is not the पूरा कंसेप्ट की सिर्फ और सिर्फ टीआईपी की बात कर रहा है, सेक्शन 9 है सिर्फ 11 जो है आपका प्ली ऑफ एलिबाई की बात कर रहा है, ऐसा नहीं होता, राइट। देखो प्ली ऑफ एलिबाई क्या होता है, हाँ very nice, Dudhnath Pandey is the important case. Exam के पर्सपेक्टिव के लिए दूधनाथ पांडे जो है इसका एक लैंडमार्क केस है, Dudhnath Pandey versus state of UP, right. Dudhnath Pandey वाला इसमें इंपॉर्टेंट केस है प्ली ऑफ एलिबी का। सबसे पहले समझते हैं कि सेक्शन 11 क्या है। एक तो उसको रेजिडरी प्रोविजन भी कहते हैं, रेजिडरी प्रोविजन भी कहते हैं, रेजिडरी प्रोविजन भी कहते हैं सेक्शन 11 को। तो ये कह रहा है कि अगर कोई फैक्ट जो है इनकंसिस्टेंट है, ठीक है, रेलेवेंट फैक्ट से या फैक्ट इन इशू से, वो आपका रेलेवेंट है। और दूसरा कहता है कि कोई ऐसा फैक्ट जो हाईली प्रोबेबल और हाईली इंप्रोबेबल कर देता है चीज को, वो क्या है आपका रेलेवेंट है। तो देखो इसमें जो है बहुत सारी चीजें आती हैं। देखो सेक्शन 11 क्लॉज 1 में आएगा आपका पेटर्निटी का कंसेप्ट कि ये मैं मेरा बच्चा नहीं है, this is child is not my child. अब यहाँ पे इनकंसिस्टेंट हो गया, राइट। या दूसरी बात आपका प्ली ऑफ एलिबी जिसको हम कहते हैं कि मैं उस जगह ही नहीं था जहां पे ऑफेंस हुआ, राइट। तो ये इनकंसिस्टेंट हो गया, ये फैक्ट इनकंसिस्टेंट हो गया उस चीज से, राइट। तो ये क्या है आपका रेलेवेंट होगा सेक्शन 11 में, ये चीज आपकी सेक्शन 11 में रेलेवेंट होगी। या कोई ऐसा फैक्ट, हाँ, या फिर कोई ऐसा फैक्ट जो आपका किसी चीज को हाईली प्रोबेबल कर देता है या हाईली इम्प्रोबेबल कर देता है, वो चीज आपकी रेलेवेंट होती है सेक्शन 11 में। नाउ मूविंग अहेड, देखो इसमें एग्जाम के पर्सपेक्टिव से मैंने बताया ये केस इंपॉर्टेंट है, प्ली ऑफ एलिबाई का कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है Prelims के एग्जाम से, और सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है सेक्शन 11 में जो है क्या दे रखा है। Clear. Now moving ahead section 12 में, सेक्शन 12 देखो तो सेक्शन 12 जो है बात करता है डैमेजेस के रिस्पेक्ट में, नॉट सो इंपॉर्टेंट, आप खुद से एक बार पढ़ सकते हो, सूट फॉर डैमेजेस होता है इसमें, ठीक है, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। रही बात सेक्शन 13 की, 13, सेक्शन 13, सेक्शन 13 जो है बात करता है in respect of right of custom, ठीक है, राइट ऑफ कस्टम या सूट फॉर डैमेजेस, ठीक है, आप पढ़ लो, एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Prelims में मैंने तो कभी सेक्शन 12 से कोई क्वेश्चन देखा नहीं, हार्डली एक दो क्वेश्चन बहुत रेयरली पूछे जाते हैं, तो Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से सेक्शन 12 इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब मूविंग अहेड टू सेक्शन 13, तो सेक्शन 13 देखो क्या बात कर रहा है, बात करता है कस्टम के रिस्पेक्ट में, जहां पे भी कोई क्वेश्चन आता है कि that particular custom exist exist और नॉट, इसके साथ आप पढ़ते हो रेड विद है ये सेक्शन 48 के साथ और thirty, thirty two clause 4 and 7, Section 32 clause 4 and 32 clause 7, right. ऐसे पढ़ते हैं सेक्शन 13 को। ये बात कर रहा है आपकी in respect of customs, in respect of customs, ठीक है। तो कस्टम के रिस्पेक्ट में कि अगर कोई फैक्ट है आपको पता लगाना है कि वो फैक्ट, अ, अ, कस्टम के रिस्पेक्ट में है या नहीं। और ये एक, एक, एक और इंपॉर्टेंट बात, ये लगता है आपके पब्लिक और प्राइवेट राइट दोनों पे, पब्लिक राइट और प्राइवेट राइट दोनों पे लगता है, टेंजिबल इंटेंजिबल दोनों राइट्स पे लगता है, पब्लिक प्लस प्राइवेट राइट पे Prelims में क्वेश्चन आ जाता है, राइट। पब्लिक राइट और Prelims, पब्लिक राइट और प्राइवेट राइट पे लगता है, इंटेंजिबल और टेंजिबल राइट्स पे भी लगता है, ये Prelims में कभी-कभी पूछ लेता है, दोनों पे लगता है। क्लियर। सेक्शन 13 आपका दोनों पे एप्लीकेबल होता है। तो बेसिकली सेक्शन 13 में क्या बात कर रहा है कि कोई ट्रांजेक्शन है by which the right or the custom in question was created, claimed, modified या फिर आपका recognized, asserted, denied या फिर extinguished, ये सारी चीजें हैं of which was inconsistent with the existence, existence से inconsistent है तो वो आपका रेलेवेंट uh, माना जाएगा। और सिमिलरली आपका सेक्शन 14, सेक्शन 14 में देखो Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 13 में देखो बस ध्यान रखना कि कस्टम से रिलेटेड है और ये इंटेंजिबल टेंजिबल दोनों पे एप्लीकेबल होता है, पब्लिक और प्राइवेट राइट दोनों पे एप्लीकेबल होता है, नथिंग मोर देन दैट, इससे ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना है आपको Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लियर। नाउ रही बात सेक्शन 14 की, तो सेक्शन 14 जो बात करता है वो बात करता है state of body, bodily feeling और माइंड की, राइट। अब इसमें Prelims के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, that is the words use in it, जिसमें ये वर्ड्स यूज कर रखे हैं, इंटेंशन, गुडविल, नेग्लिजेंस, ये सारी चीजें। तो इसमें एग्जाम में क्या पूछ लेता है कि इनमें से एलिमिनेट करो कि कौन सी चीज सेक्शन 14 में नहीं दे रखी है। तो आप अपने नोट्स में ना वहां पे लाइन से लिख लेना कि क्या क्या चीजें हैं ये, राइट। तो कोई भी फैक्ट जो शो करेगा existence of any mind, state of mind, body और बॉडीली फीलिंग, और वो क्या क्या चीजें हैं आपकी, intention, knowledge, good faith, negligence, rashness, ill willness, goodwill towards any particular person or showing the existence of state of mind or bodily feeling are the relevant fact when the existence of any such uh, state of mind, body, bodily feeling is an issue or relevant. जब भी कोई bodily feeling और bodily uh, uh, आपका body, state of mind, body, bodily feeling अगर uh, question में होता है कि वो relevant है या नहीं है, तो उस केस में ये सारी चीजें आपकी अगर शो कर रही हैं तो that means the fact is relevant, right. हाँ, very correct Ronit, very correct, ठीक है। तो सेक्शन 14 से बेसिकली जो ये लिस्ट दे रखी है ना आपको, वो ध्यान में रखना कि वो उस लिस्ट में क्या क्या चीजें आ रही हैं आपकी और कौन सी कौन सी चीजें आप उसको रिकॉल करके रखना एग्जाम में कि जब वहां पे एलिमिनेट करने को आ जाए तो आप आराम से एलिमिनेट कर सको कि भाई क्या चीज इसमें नहीं है। नाउ इसके इलस्ट्रेशंस जो है वो इंपॉर्टेंट है, just because we are running a rapid revision of Indian Evidence Act section 1 से लेके 55 तक, तो I will not be discussing all the illustrations here. तो go through with illustrations, exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सेक्शन 14 की इलस्ट्रेशंस, सेक्शन 8 की इलस्ट्रेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो this is the area where you need to work. आप इसकी इलस्ट्रेशंस को अच्छे से पढ़ के जाओ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। Clear. Now moving ahead, section 15 जो है बेसिकली बात करता है फैक्ट्स बेरिंग जो एक्सीडेंटल है या इंटेंशनल है, तो वो आपके रेलिवेंट होते हैं। सेक्शन 16 जो है बात करता है कि existence of course of business when relevant, कब आपका कोर्स ऑफ बिजनेस का एग्जिस्टेंस जो है रेलिवेंट माना जाएगा नहीं माना जाएगा। This is not very important for your prelims point of view, right. Now now moving ahead to the very important part जो है आपका एडमिशन। भाई देखो एडमिशन ना कोई नहीं पढ़ना चाहता, बहुत बोरिंग पार्ट हो जाता है। सेक्शन 17 से लेके 23 तक no one wants to read it, no one wants to study it, और बहुत कंफ्यूजन भी है कि कैसे कैसे एडमिशंस के रिस्पेक्ट में बात होती है। हाँ Ronit very correct, section 15 case law emperor versus Panchdas, हाँ ठीक है बढ़िया, गुड वेरी गुड नाइस, ठीक है अच्छी प्रिपरेशन चल रही है, समझ में आ रहा है, very nice very nice, I am so happy, good. ठीक है, तो सेक्शन सेवनटीन की बात करें, 17 से लेके 23 तक जो बात कर रहा है आपके एडमिशंस की, तो एडमिशंस के रिस्पेक्ट में देखो कि एडमिशन यार थोड़ा बोरिंग तो है no doubt, but it is important also. चाहे आपका मेंस का एग्जामिनेशन हो चाहे Prelims का, क्वेश्चंस आते हैं इस एरिया से, राइट, इस एरिया से क्वेश्चंस आते हैं। नाउ देखो एडमिशन क्या होता है, जहां पे भी आप कोई फैक्ट मान लेते हो that is what admission, right. तो सेक्शन 17 जो बात करता है आपके एडमिशंस की, यहां पे क्या कह रहा है कि कोई फैक्ट आप एडमिट कर रहे हो, एक्सेप्ट कर रहे हो, एडमिट कर रहे हो या एक्सेप्ट कर रहे हो कोई fact, that is what, that is admission. कोई भी फैक्ट आप एडमिट कर रहे हो या एक्सेप्ट कर रहे हो वो क्या है आपका एडमिशन है, राइट। और कन्फेशन क्या है, जहां पे भी कोई फैक्ट एडमिट कर रहे हो या एक्सेप्ट, किसी फैक्ट से आप जो है कोई भी गिल्ट अपना एडमिट कर रहे हो या एक्सेप्ट कर रहे हो, ठीक है। कोई भी आप जो है कन्फेशन क्या है, कोई भी फैक्ट से आप एडमिट कर रहे हो गिल्ट, ठीक है, फैक्ट जिससे आप एडमिट कर रहे हो, फैक्ट जिससे आप एडमिट कर रहे हो क्या अपना गिल्ट एडमिट कर रहे हो या एक्सेप्ट कर रहे हो guilt, that is confession. Accept कर रहे हो या एडमिट कर रहे हो guilt, that is what, that is your confession, वो कन्फेशन है। तो ये बेसिक डिफरेंस है आपका एडमिशन और कन्फेशन में। एडमिशन और कन्फेशन में ये बेसिक डिफरेंस है आपका कि जहां पे आप एडमिट कर रहे हो या एक्सेप्ट कर रहे हो किसी फैक्ट को, तो वो क्या है आपका एडमिशन है। लेकिन जहां पे आप किसी फैक्ट से एडमिट कर रहे हो गिल्ट अपना, that is what confession, right, वो आपका कन्फेशन है। नाउ इसको पढ़ने का एक तरीका है, क्या तरीका है यहाँ पे, एक तरीका है that what who, ठीक है, व्हाट यहाँ पे आपका सेक्शन 17 आ जाता है, that is यहाँ पे आपका एडमिशन डिफाइंड है, राइट। हु कौन कौन कर सकता है, सेक्शन 18 बताता है कि कौन कौन कर सकता है, एजेंट एंड ऑल, वो सारी चीजें बता रखी है कि भाई कौन कौन कर सकता है आपका। यहाँ पे सेक्शन 19 में कह रहा है any other person, admission by any other person, और सेक्शन 20 में आता है आपका कि आप जब किसी को रेफर करते हो, रेफरेंस में कह लो चाहे वाइकेरियस लाइबिलिटी में कह लो, रेफर करते हो कि भाई जाके उससे पूछो, तो उसमें भी आपकी अकाउंटेबिलिटी रहती है। मैं कहती हूँ कि गो एंड आस्क सी, ठीक है, मुझसे मत पूछो इसके बारे में, सी से जाके पूछो। तो यहाँ पे मैंने रेफर किया है सी को, मैंने रेफरेंस दी है उसको, तो यहाँ पे मेरी लाइबिलिटी रहेगी, यहाँ पे मेरी लाइबिलिटी अराइज होगी, ठीक है। तो that is what reference, और you can say vicarious liability, vicarious liability, that is section 20, that is section 20। अब देखो यहाँ पे कैसे पढ़ना है एडमिशन वाले पार्ट को, बिल्कुल बोरिंग नहीं समझना है इसको। सबसे पहले एडमिशन जो है आपका डिफाइन कहाँ पे है, व्हाट इज एडमिशन दे रखा है सेक्शन 17 में। सेक्शन 18 में क्या दे रखा है कि कौन कौन एडमिशन कर सकता है। सेक्शन 19 में कह रहा है एनी अदर पर्सन के रिस्पेक्ट में कि जहां पे उस पर्सन के राइट्स एंड लाइबिलिटीज पहले डिसाइड करना है एडमिशन से पहले, राइट, जहां पे उस पर्सन की पोजीशन को पहले आपको क्लियर करना है। जैसे इसका इलस्ट्रेशन है वो रेंट वाला कि आ, आ, मुझे आपने कहा कि आप मैं जाके किसी पर्सन से जो है रेंट कलेक्ट कर लूं, वो पर्सन कह रहा है मैं तो उसको ओ ही नहीं करता रेंट, तो यहाँ पे पहले राइट्स एंड लाइबिलिटी डिसाइड करनी है, उसके बाद की एडमिशंस की बात आती है, राइट। तो दैट इज सेक्शन 19। और सेक्शन 20 जहां पे आप रेफर करते हो कि भाई आ, उसको रेफर कर दिया कि उससे जाके पूछो, तो वहां पे वाइकेरियस लाइबिलिटी रहती है, वहां पे भी मैं लाइबल रहती हूँ। तो दिस इज सेक्शन 20। नाउ इस तरीके से आप जो है कवर अप कर सकते हो सेक्शन 17, 18 और uh, 19, 20, sorry 17, 18, 19, 20, right. Now what is section 21? Section 21 क्या है? सेक्शन 21 जो है बात कर रहा है आपके एडमिशंस जो है हमेशा, ये बेसिकली बात करता है सेल्फ हार्मिंग और सेल्फ सर्विंग स्टेटमेंट्स की, राइट। सेल्फ हार्मिंग और सेल्फ सर्विंग स्टेटमेंट्स की, सेल्फ हार्मिंग और सेल्फ सर्विंग स्टेटमेंट्स की बात करता है आपका सेक्शन 21। Now this is important, देखो इंपॉर्टेंट है, ये आपका Prelims में ही पूछ लेता है, इंपॉर्टेंट सेक्शन है। इनफैक्ट Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से बेसिकली बात होती है आपके इन रिस्पेक्ट ऑफ कि कहाँ पे एडमिशन डिफाइंड है, राइट। Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रही हूँ कौन कौन एडमिशन कर सकता है। 18 is important and 20 is also important, जहां पे रेफरेंस होती है इसका इलस्ट्रेशन पूछ लिया जाता है कुछ स्टेट्स में, राइट। तो ये तो आपके इंपॉर्टेंट सेक्शन हो गए। नाउ सेक्शन 21 क्या कह रहा है? सेक्शन 21 बात करता है सेल्फ हार्मिंग और सेल्फ सर्विंग स्टेटमेंट की। एडमिशन हमेशा जो है मेकर के अगेंस्ट रहता है, ये ध्यान रखना, एडमिशन जो है हमेशा आपका मेकर्स के अगेंस्ट रहता है, राइट। जो भी एडमिशन कर रहा है उसके अगेंस्ट रहता है, उसके अगेंस्ट ही वर्क करेगा वो, राइट। तो ये आपका हो गया कि अगर मान लो वो सेल्फ सर्विंग स्टेटमेंट दे रहा है तो वो यूज हो सकता है, सेल्फ हार्मिंग दे रहा है तो सेल्फ हार्मिंग ही बेसिकली ज्यादा दिया जाता है, राइट।
राइट। Now moving ahead, आगे देखो आप इसके कि सेक्शन 22, देखो section 22 again it's not very important. Section 22, 22 A जो है बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस सेक्शन 22 ए का ईयर देख लेना, अमेंडमेंट कौन से ईयर से उसको लाया गया है, ठीक है। सेक्शन 22 एंड सेक्शन 22 ए जो है आपका एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ओरल अकाउंट्स बताए हैं इसमें, ठीक है, तो वो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस सेक्शन 22 ए का ईयर अभी ही बेर एक्ट में मार्क कर लेना, क्योंकि now in states like Chhattisgarh वहां पे कभी कभी जो है पूछ लिया जाता है कि कौन से ईयर से ये आपने लाया गया है। इनफैक्ट अभी हमने देखा है यूपी एपीओ के पेपर में द क्वेश्चंस वर आस्क्ड लॉ में कि कौन से ईयर से वो प्रोविजन जोड़े गए हैं, राइट। तो बहुत सारे क्वेश्चन थे जहां पे आपके अमेंडमेंट से भी पूछा गया था, तो अभी इनफैक्ट ध्यान रखना कि सेक्शन जो है आपका ट्वेंटी टू ए जो है कौन से ईयर से ऐड किया गया है। सो सेक्शन 22 वो इतना इंपॉर्टेंट, 20 और 22 और 22 ए जो है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपका, राइट। तो ये आपका ऐड हुआ है 2000 में, इन द ईयर 2000, ठीक है। तो ध्यान रखना, इसको ध्यान रखना, 22 ए जो है 2000 में ऐड किया गया था अमेंडमेंट से, ठीक है। ये एग्जाम Prelims के लिए आप अब क्योंकि ट्रेंड चेंज हो रहा है यार, पूछ लेते हैं कभी कभी कि कौन से ईयर से इसको एक्ट, ऐड किया गया है। Now moving ahead to section 23, section 23 that is, मैंने जैसा याद किया है अपने लिए, that is without prejudice, that is no prejudice you can say, और you can say without prejudice, prejudice. अब यहां पे क्या है इंपॉर्टेंट कि मान लो पार्टीज ने आपस में कंसेंट कर लिया कि हम इसको एज एन एविडेंस यूज नहीं करेंगे, that is what, that is why we are calling it without prejudice और नो प्रेजुडाइज। तो सेक्शन 23 में क्या कहता है एक बार देखो, admission in civil cases when relevant, कि कब आपका सिविल केसेस में एडमिशन रेलेवेंट माना जाएगा, उस केस में बात हो रही है यहाँ पे। तो कह रहा है कि in civil cases no admission is relevant, civil cases में जनरली कोई एडमिशन आपका रेलेवेंट नहीं होता if it is made upon an express condition कि हम उसको एज एन एविडेंस आपस में यूज नहीं करेंगे, राइट। तो ये है आपका इन रिस्पेक्ट ऑफ सेक्शन 23। अब आता है एक interesting part that is confession, आता है interesting part that is confession, जो आपका है सेक्शन 24 से। कन्फेशन, कन्फेशन मैंने बताया कि कन्फेशन क्या है, जब कोई आप फैक्ट एक्सेप्ट कर रहे हो या एडमिट कर रहे हो किसी गिल्ट के रिस्पेक्ट में, that is what, that is confession, right. अब कन्फेशन जो है सेक्शन 24 से आपका 29 तक दे रखा है, इसके सारे पार्ट्स दे रखे हैं, राइट। नाउ सबसे अच्छा एडमिशन में एक बात और, एडमिशन जो है एक्ट करता है एज ईस्टॉपल, वो कंक्लूसिव प्रूफ नहीं होता, ये दे रखा है आपका सेक्शन 30 में, 31 में, 31 में, राइट, ये दे रखा है आपका सेक्शन 31 में, क्लियर। तो ये आप ध्यान रखना, यहाँ पे वो ईस्टॉपल की तरह आप, आपने एक बार कोई रिप्रेजेंटेशन कर दी तो आप रिवर्ट बैक नहीं कर सकते, आपने अगर कोई रिप्रेजेंटेशन कर दी, थर्ड पार्टी ने अपनी पोजीशन चेंज कर ली, फिर आप रिवर्ट बैक नहीं कर सकते। तो ये एडमिशन जो है आपके वर्क करते हैं as east on the principle of estoppel and they are not the conclusive proof. Prelims में कभी कभी पूछ लेता है कौन सा सेक्शन नंबर है, तो it is section 31। Clear. Now coming back to confession, confession पे आओ, देखो कन्फेशन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कन्फेशन का।
अब कन्फेशन जो है दो तरीके के होते हैं, एक होता है आपका जुडिशियल कन्फेशन, एक होता है आपका एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन। तो जुडिशियल कन्फेशन मुझे कोई बताए कि कहाँ पे डेल्ट हुआ है जुडिशियल कन्फेशन आपका? Anyone out of you can tell me कि कहाँ पे आपका जुडिशियल कन्फेशन आता है, कहाँ पे आपका जुडिशियल कन्फेशन आता है? एनीवन कैन टेल मी कहाँ पे आता है जुडिशियल कन्फेशन, किस एक्ट में हम डील करते हैं आपका जुडिशियल कन्फेशन के रिस्पेक्ट में? चलो तो देखो जुडिशियल कन्फेशन जो है आपका वो आता है, एक तो हो गया जुडिशियल कन्फेशन, एक हो गया extra judicial confession. Extra judicial confession. Now judicial confession जो है आपका आता है सीआरपीसी में। Very good Ayush, very good, very good, very good, very good. हाँ ठीक है, एक सौ चौसठ सीआरपीसी, वेरी नाइस। ठीक है, 164 सीआरपीसी में आता है आपका जुडिशियल कन्फेशन, ये तो वहां चला गया सीआरपीसी में। अब आपको आप बात करते हैं आपकी जो Indian Evidence Act में बात हुई है एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन की। अब ये जो एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन है ना आपके, ये हो सकते हैं तीन तरीके से। पहला पुलिस ऑफिसर को, पुलिस ऑफिसर को, दूसरा पुलिस कस्टडी में, पुलिस कस्टडी में, और तीसरा किसी भी पर्सन को, any person to any person. Clear? तो एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन की तीन ऐसी कैटेगरीज हैं आपकी। तो पुलिस को अगर आपने कन्फेशन किया तो वो रेलेवेंट नहीं होता, पुलिस कस्टडी में अगर आपने कन्फेशन किया तो वो आपका रेलेवेंट नहीं होता, बट अगर आपने किसी और पर्सन को कन्फेशन किया है, ना तो पुलिस कस्टडी में हो आप, ना पुलिस के इन्फ्लुएंस में हो, ना पुलिस ऑफिसर के सामने है वो बंदा, तो वो आपका रेलेवेंट माना जाता है। Clear? I hope it is clear. यहां तक सब कुछ समझ में आ रहा हो आ रहा होगा। यस, एनी अदर पर्सन में आपके डॉक्टर्स आ जाते हैं, बट वो पुलिस कस्टडी में नहीं होना चाहिए, वो पुलिस कस्टडी में नहीं होना चाहिए, राइट? अलग से पुलिस कस्टडी या पुलिस ऑफिसर के सामने नहीं होना चाहिए वो चीज। क्लियर? तो ये दोनों आपके रेलेवेंट नहीं होते। और ये कहां पे दे रखा है पुलिस ऑफिसर और पुलिस कस्टडी के रिस्पेक्ट में? ये दे रखा है आपका सेक्शन 25 में। पुलिस ऑफिसर के सामने अगर आपने कोई कन्फेशन किया तो वो आपका रेलेवेंट नहीं है। अब police custody that is section 26, ठीक है, पुलिस कस्टडी में दिया तो वो सेक्शन 26 है आपका, और किसी भी पर्सन को आप दे सकते हो, राइट। अब देखो इंपॉर्टेंट सेक्शन जो है आपका सेक्शन 24, सेक्शन 24। अब यहां पे कह रहा है person in authority, person in authority, यहां पे person in authority in respect of charge, in respect of charge क्या कर रहा है, इंड्यूस कर रहा है, inducement, threat, promise, ऐसे करा के इन सब चीजों से कन्फेशन रिकॉर्ड करा रहा है किसी पर्सन से, तो वो आपका रेलेवेंट नहीं होता है, वो आपका रेलेवेंट नहीं होता है। ये ध्यान रखना कि पर्सन इन अथॉरिटी जनरली कौन होता है, पुलिस ही होती है, राइट। तो दैट पर्सन इन अथॉरिटी वो अगर in respect of any charge, in respect of any charge अगर वो आपसे कन्फेशन करा रहा है, आपको इंड्यूस करके आपको प्रॉमिस कर रहा है कि मैं तुम्हें बचा लूंगा या मैं तुम्हें कम सेंटेंस दिला दूंगा, ऐसा कोई प्रॉमिस कर रहा है, या फिर आपको धमका रहा है कि अगर तुम नहीं कन्फेस करोगे तो मैं तुम्हारे बीवी बच्चों को मार दूंगा, इस तरीके से अगर आपसे कन्फेशन करवाया गया है तो वो कन्फेशन आपका सेक्शन 24 के हिसाब से रेलिवेंट नहीं होता है, वो सेक्शन 24 के हिसाब से रेलिवेंट नहीं होता है। Now here we have seen कि दो कैटेगरी में डिवाइड किया, जुडिशियल कन्फेशन और एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन। तो यहाँ पे ये तो सीआरपीसी में चला गया 164 में, राइट। एक्स्ट्रा जुडिशियल में सेक्शन 25 पुलिस ऑफिसर के सामने रेलिवेंट नहीं होता, 26 पुलिस कस्टडी में रेलिवेंट नहीं होता। 24 में हमने देखा कि पर्सन इन अथॉरिटी है, अगर वो आपसे in respect of charge, inducement, threat या प्रॉमिस से कोई आपको जो है कन्फेशन कराती है तो वो आपका रेलिवेंट नहीं माना जाता। क्लियर? 24, 25, 26 done. Now moving ahead section 28। अब 28 जो है आपका पढ़ा जाता है in respect of section 24 only, ठीक है। सेक्शन 24 को 28 के साथ कैसे पढ़ते हैं कि मान लो अगर ये सारे फैक्टर आपके रिमूव हो गए, ये अगर सारे फैक्टर जिसमें आपका इंड्यूसमेंट, थ्रेट और प्रॉमिस से कन्फेशन कराया गया है, ये आपका रिमूव हो जाता है, तो उस केस में वो क्या होता है, रेलेवेंट होता है। Yes, I will be completing till 55 right now, I will be completing it right now, right. तो फिर आपका जो है रेलेवेंट नहीं, ये आपका रेलेवेंट हो जाता है अगर आपके ये सारी चीजें रिमूव हो गई। The moment inducement, threat, promise जो है रिमूव हो गया, द मोमेंट आपका वो कन्फेशन जो है रेलेवेंट हो जाता है सेक्शन 28 में। सेक्शन 28 में वो चीज रेलेवेंट हो जाती है। क्लियर? द मोमेंट आपका ये सारी चीजें रिमूव हो गई, आपका जो है वो रेलेवेंट हो जाता है। सेक्शन 29 में क्या कह रहा है? सेक्शन 29 बात करता है प्रॉमिस ऑफ सीक्रेसी की। सेक्शन 29 बात करता है प्रॉमिस ऑफ सीक्रेसी की, कि जैसे हम कहते हैं ना अपने फ्रेंड से, जैसे हम अपने फ्रेंड से कह देते हैं कि मुझे बता दे, मैं किसी को नहीं बताऊंगा, गॉड प्रॉमिस मैं किसी को नहीं बताऊंगा, तो मुझे बता दे क्यों परेशान है। इन दैट वे ओनली, उसी वे में यहाँ पे सेक्शन 29 कह रहा है कि प्रॉमिस ऑफ सीक्रेसी में अगर कन्फेशन किया है तो वो कन्फेशन आपका रेलिवेंट होता है, और कुछ अदर फैक्टर्स भी हैं उसमें, राइट। उसमें yes I will come to section 27 also, don't worry, I will come to section 27 also, ठीक है। तो 24 के साथ आपने 28 पढ़ा कि कब रेलेवेंट हो जाएगा, द मोमेंट ये सारे फैक्टर्स रिमूव हो जाएंगे आपका वो रेलेवेंट हो जाएगा। सेक्शन 29 में क्या देखा हमने कि प्रॉमिस ऑफ सीक्रेसी, कि भाई मैं नहीं बताऊंगा किसी को, पक्का प्रॉमिस मैं किसी को नहीं बताऊंगा, ठीक है। वो सारी चीजें अगर उसमें आपने कन्फेशन किया है तो वो क्या हो गया आपका रेलेवेंट हो गया। नाउ कमिंग टू सेक्शन 27। अब 27 जो है आपका वो इंपॉर्टेंट सेक्शन है, a very important section I would say. उसको बेसिकली आप कहते हो डिस्कवरी स्टेटमेंट के नाम से, आप उसको याद करते हो डिस्कवरी स्टेटमेंट के नाम से, राइट।
वैसे तो पुलिस ऑफिसर के सामने अगर आपने कोई स्टेटमेंट दिया तो वो वैलिड नहीं है, वो रेलेवेंट नहीं है, वो एडमिसिबल आपका before the court of law बिल्कुल नहीं है। लेकिन अगर आपने ऐसा कोई फैक्ट बताया, अगर आपने ऐसा कोई फैक्ट बताया जिससे कोई डिस्कवरी हुई है, डिस्कवरी हुई है किसी प्लेस की, किसी थिंग की, किसी बॉडी की, किसी चीज की, ठीक है, चीज में सब कुछ आ गया, तो यहाँ पे किसी प्लेस की, किसी थिंग की डिस्कवरी हुई है उस फैक्ट से, तो वो आपका रेलेवेंट हो जाता है, वो डिस्कवरी स्टेटमेंट होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि मैंने जो है किसी का मर्डर किया और मैंने वो चाकू जो है ला के अपने घर के गार्डन एरिया में गाड़ दिया, ठीक है। अगर मैं पुलिस कस्टडी में हूं, पुलिस ऑफिसर की कस्टडी में होना चाहिए जब वो डिस्कवरी स्टेटमेंट कर रहा हो, this is one of the important thing कि वो पुलिस कस्टडी में होना चाहिए उस टाइम, राइट, पुलिस ऑफिसर के सामने वो स्टेटमेंट कर रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं उसको बता देता हूँ ये फैक्ट कि मैंने वो जो चाकू जिससे मारा है वो मैंने वहां अपने घर के लॉन में, गार्डन एरिया में गाड़ दिया है, तो this is what I am leading to discovery, discovery of a fact, ठीक है, डिस्कवरी ऑफ अ वेपन जो मैंने यूज किया था ऑफेंस करने के लिए, तो ये आपका रेलेवेंट होता है एज पर सेक्शन 27 जो बात करता है आपके डिस्कवरी स्टेटमेंट के। अब इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं आपके, इनायतुल्ला वाला केस है इसमें, दियोमन उपाध्याय वाला केस है, आपका कठी कालू वाला केस है, ये सारे इंपॉर्टेंट है, मैच ऑफ द फॉलोइंग्स में कभी कभी पूछ लेते हैं, तो ध्यान रखना, जिसमें आपकी बात करी गई है कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी की इनायतुल्ला वाले केस में, राइट, तो उसके उस रिस्पेक्ट में आपका ये केस लॉज इंपॉर्टेंट है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। सेक्शन 27 डिस्कवरी स्टेटमेंट की बात रखता है, ध्यान रखना जो स्टेटमेंट, जो फैक्ट वो जो है डिस्कवरी करा रहा है, ठीक है, वो आपका रेलेवेंट होता है, वरना कोई भी स्टेटमेंट जो डिस्कवरी नहीं करा रहा है दैट इज नॉट रेलेवेंट, वो पुलिस ऑफिसर के सामने किया है तो वो आपका रेलेवेंट नहीं होगा, वो आपका आ, किससे भिड़ जाएगा, वो जाके भिड़ जाएगा सेक्शन 24 और 25 और 26 से। Clear, I hope it is clear. और जो है आपका सेक्शन 27 जो है ना वो एक्सेप्शन माना जाता है, this is an exception to section 25 and 26, exception of section 25 and 26, ठीक है, ये आपका एक्सेप्शन माना जाता है 25 और 26 तक। क्लियर, तो ये हो गया आपके सेक्शन 24 से लेके 29 तक वी हैव स्टडीड, ठीक है। 30 जो है को एक्यूज की बात कर रहा है, को एक्यूज ने अगर कोई कन्फेशन किया है तो वो जो है अदर एक्यूज के खिलाफ जो है अगर वो सेम ज्वाइंट ट्रायल में हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे वर्ड ज्वाइंट ट्रायल इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, यहाँ पे ज्वाइंट ट्रायल आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वो अगर ज्वाइंट ट्रायल, ज्वाइंट ट्रायल चल रहा है सारे को एक्यूज का, तो यहाँ पे को एक्यूज ने कोई कन्फेशन किया है और अगर सर्कमस्टांसेस को देखकर, दूसरे एविडेंसेस को देख के लगता है, तो यहाँ पे उसको एक्यूज का कन्फेशन जो है रेलेवेंट माना जाता है। क्लियर, तो ये हो गया आपका section 30 31। I have told you कि एडमिशंस जो है आपके कंक्लूसिव प्रूफ नहीं होते हैं, they act as an estoppel, ठीक है, ईस्टॉपल में होते हैं। यहां तक is everything clear? Give me a thumbs up please. यहां तक अगर सब कुछ क्लियर है तो मेरे को एक बार बताओ, एक बार बताओ अगर यहां तक सब कुछ क्लियर है तो।
Give me a thumbs up अगर यहां तक सब कुछ क्लियर है तो। चलो देन मूविंग अहेड, हाँ ओके ओके थैंक यू। चलो मूविंग अहेड, जल्दी जल्दी करते हैं कैसे क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है अब इसमें से। तो अब ओके ओके दीप्ति, ठीक है। तो अब देखो आपका सेक्शन थर्टी तक हमने कवर अप कर लिया, थर्टी वन तक कवर अप कर लिया। अब डाइंग डिक्लेरेशन वाले केस में ना आपका सेक्शन थर्टी टू जो है वो बात करता है बेसिकली डाइंग डिक्लेरेशन की, और यहाँ पे Prelims के लिए डाइंग डिक्लेरेशन, डाइंग डिक्लेरेशन के नहीं और भी एस्पेक्ट्स की बात करता है। इसमें एट क्लॉजेज हैं आपके, लेकिन आपके Prelims के लिए डाइंग डिक्लेरेशन वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो कोई पर्सन है जो अपने कॉज ऑफ डेथ का के ऊपर कोई स्टेटमेंट दे रहा है तो वो आपका रेलिवेंट माना जाता है, राइट, वो आपका रेलिवेंट माना जाता है। यहाँ पे इंडियन लॉ में एक्सपेक्टेशन ऑफ डेथ की जरूरत नहीं है, बट इंग्लिश लॉ में वहां पे एक्सपेक्टेशन ऑफ डेथ होना जरूरी है। यहाँ पे इंडियन लॉ में एक्सपेक्टेशन ऑफ डेथ की जरूरत नहीं है। अगर आप अपने कॉज ऑफ डेथ के लेकर अगर कोई स्टेटमेंट दे रहे हो तो वो वो डाइंग डिक्लेरेशन हो गया आपका और वो रेलिवेंट होता है। नाउ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो ध्यान में रखनी है, सेक्शन थर्टी टू का क्लॉज वन जो है डाइंग डिक्लेरेशन की बात करता है। सबसे पहले इसमें क्वीन वर्सेस अब्दुल्ला वाला इंपॉर्टेंट केस है, राइट, और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट केस हैं इसमें डाइंग डिक्लेरेशन में। आ, लेकिन यहाँ पे देखो क्या चीज इंपॉर्टेंट है, एक्सपेक्टेशन ऑफ डेथ की जरूरत नहीं होती डाइंग डिक्लेरेशन के केस में इंडिया में, राइट। और एक और इंपॉर्टेंट चीज कि अगर मान लो वो नहीं मरा, मान लो उसने स्टेटमेंट दिया और वो बच गया, उसको डॉक्टर ने बचा लिया, अब वो नहीं मरा और वो स्टेटमेंट दे चुका है, तो वो स्टेटमेंट उसका कहाँ रेलिवेंट होगा? वो स्टेटमेंट आपका रेलिवेंट होगा या तो सेक्शन एट में, सेक्शन एट में या फिर आपका सेक्शन 157 में जो बात करता है कॉरोबरेशन की, राइट। अगर वो नहीं मरा तो जिसने स्टेटमेंट दिया है वो आपका रेलिवेंट हो जाएगा सेक्शन एट में या फिर सेक्शन 157 में कॉरोबरेट करने के लिए। मर गया अगर तो डाइंग डिक्लेरेशन तो रेलिवेंट है ही है। अब यहाँ पे वो कौन से लोग हैं, वो कौन से लोग हैं जो जिसकी बात, जिनकी स्टेटमेंट की बात हो रही है? कोई पर्सन जो मर गया है या जिसको आप कोर्ट में ला नहीं सकते या जो कोई इनकेपेबल हो गया है या वो बहुत दूर रहता है, उसको अगर लाओगे तो कोर्ट का बहुत समय वक्त खराब होगा, ठीक है, बहुत समय जाहिर होगा कोर्ट का। तो ये सारी चीजें, ये सारे जो ग्राउंड्स दे रखे हैं, इनके स्टेटमेंट की बात हुई है सेक्शन थर्टी टू में। Prelims के लिए क्या इंपॉर्टेंट है? डाइंग डिक्लेरेशन कौन से क्लॉज में दे रखा है ये इंपॉर्टेंट है। एक्सपेक्टेशन ऑफ डेथ की इंडियन लॉ में जरूरत नहीं होती है, राइट। और तीसरी बात, अगर उसने स्टेटमेंट दिया और वो जिंदा हो गया, वो जिंदा रह गया, वो मरा नहीं, इंजरीज उसकी उसको भगवान ने बचा लिया या फिर आपके डॉक्टर्स ने बचा लिया, डॉक्टर्स भी एक तरीके से भगवान ही होते हैं, राइट, तो डॉक्टर्स ने बचा लिया, तो उस केस में उसका जो स्टेटमेंट होगा वो कहाँ रेलिवेंट हो जाएगा? सेक्शन एट में या सेक्शन वन फिफ्टी सेवन में। Clear? Now now moving ahead, ये तो हो गया आपका डाइंग डिक्लेरेशन के रिस्पेक्ट में, और यही सेम बात कही गई है आपके सेक्शन थर्टी थ्री में विटनेस के रिस्पेक्ट में।
विटनेस के रिस्पेक्ट में यही सेम बात कही गई है आपके सेक्शन 33 में कि कोई विटनेस ने अगर स्टेटमेंट दे दिया है पहले और वो सेम उसमें है और पार्टीज ने उसके पास राइट था कि वो क्रॉस एग्जामिन कर ले, तो वो है आपका in respect of section 33 जो बात करता है विटनेसेस के रिस्पेक्ट में, राइट। अब इंपॉर्टेंट देखो सेक्शन 34, आप एक बेयर रीडिंग ले सकते हो, 35, 36, 37, ये सारे आप जो है बेयर रीडिंग ले सकते हो, कुछ उसमें खास इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट। कभी एग्जाम में मैंने तो पूछा नहीं, सेक्शन 34 से जरूर पूछ लेता है कि कभी कभी जो है आपका ये entries alone it is not sufficient, underline that line, जो लास्ट लाइन है, such statement shall not alone be sufficient evidence, वो अकेले सफिशिएंट एविडेंस नहीं होती इन रिस्पेक्ट ऑफ एंट्रीज जो बात करता है आपके बुक ऑफ अकाउंट्स की। Clear. Now moving ahead, next is आपका सेक्शन 40। सेक्शन 40 जो है उसको हम कहते हैं रेस जुडिकाटा। रेस जुडिकाटा, अब ये रेस जुडिकाटा जो प्रिंसिपल है ना आपका, ये कहां कहां पे दे रखा है? सीपीसी में सेक्शन 11, कॉन्स्टिट्यूशन में section article article 300, I am sorry I am sorry I am sorry, CrPC में, सीआरपीसी में आपका, सीआरपीसी में आपका दे रखा है सेक्शन 300, ठीक है। तो ध्यान रखना सीपीसी, सीआरपीसी और आपका Evidence Act. तो Evidence Act में सेक्शन 40 जो है रेस जुडिकाटा की बात करता है और यहाँ पे सीपीसी जो है बात करता है सेक्शन 11 में बात कर रखी है रेस जुडिकाटा की, और ये सीआरपीसी का सेक्शन 30। देखो रेस जुडिकाटा कहो, डबल जिपार्डी कहो, आर्टिकल 20 में जो दे रखा है, राइट। यहाँ पे बस मेन मोटिव क्या है, मेन पर्पस क्या है? मेन पर्पस ये है कि आप जो है एक पर्सन को दोबारा बार बार परेशान नहीं कर सकते, आप एक पर्सन को बार बार परेशान नहीं कर सकते। बेसिकली ये दे रखा है आपका, ध्यान रखना सेक्शन 40 में कि रेस जुडिकाटा की बात करा है। Now moving ahead to section 41, तो सेक्शन 41 जो है वो बात करता है आपके कि मान लो कोई जजमेंट आया आपका मैट्रिमोनियल के केस में, इंसॉल्वेंसी के केस में, या आपका प्रोबेट कोर्ट हो गया या एडमिरल्टी कोर्ट हो गया, इन्होंने अगर कोई जजमेंट दिया है तो वो जजमेंट जहां पे आपका लीगल कैरेक्टर डिसाइन हो रहा है तो वो आपका कंक्लूसिव प्रूफ माना जाता है। ये दे रखा है आपका सेक्शन 41 में। क्लियर, ये आपका कंक्लूसिव प्रूफ माना जाता है। Again one more important thing, section 40 जो है आपका ये है जज, this is judgement, judgement in personam, this is judgment in personam, in personam. और ये जो सेक्शन 41 है that is against the world, against the world, that is against the judgment in rem, Clear? Please bear with my handwriting यार, थोड़ी गंदी है, I know, but I hope you all people are getting it what I am writing. ठीक है, ये है judgment in rem that is against the whole world, पूरे वर्ल्ड के अगेंस्ट है ये, राइट। और ये होता है section 40 that is in person between the two person only. ठीक है, क्योंकि भाई अगर प्रोबेट, अगर विल डिसाइड हो गई कि किसके फेवर में है तो this is against the whole world, उसके नाम की प्रॉपर्टी हो गई against the whole world, admiralty हो गया, आपका मैट्रिमोनियल केस है, डाइवोर्स हुआ है, शादी हुई है, कोई भी ऐसा इशू है जो मैट्रिमोनियल से रिलेटेड है, that is against the entire world, right. तो इसलिए हम कहते हैं that is judgment in rem. Now moving ahead, आगे देखो, आगे है आपका सेक्शन 42, 43, you can read it out. 43 के इलस्ट्रेशंस इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछ ले जाते हैं, Bihar Judiciary में कई बार आए हुए हैं, राइट। तो you can just go through it कि कैसा है। नेक्स्ट इज आपका सेक्शन 52, let's on 49 50, just have a bare reading, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें, ओपिनियंस की बात करी गई है, राइट। सेक्शन 45 और जो uh, 45 which I have skipped, I think 45 I have skipped it, right. हाँ, सेक्शन 45 जो है बात करता है एक्सपर्ट ओपिनियन की। जनरली हम जो है Indian Evidence Act में आपका किसी थर्ड पर्सन की बात नहीं सुनते, बट अगर वो थर्ड पर्सन आपका एक्सपर्ट है तो वो आपका रेलेवेंट हो जाता है। और किन किन चीजों में, साइंस में, आर्ट में, आइडेंटिटी कर रहा है वो किसी हैंडराइटिंग की, किसी फिंगर इंप्रेशन की, तो वो पर्सन स्पेशली स्किल्ड है अगर, और स्पेशली स्किल्ड चाहे अपने क्वालिफिकेशन से है या फिर अपने uh, क्या कहते हैं एक्सपीरियंस से है, वो एक्सपर्ट माना जाता है, राइट। और ये दे रखा है आपका सेक्शन 45 में। नाउ मूविंग अहेड, नेक्स्ट देखते हैं आपका सेक्शन 46 किस uh, किस ओपिनियन पे उसका जो है एक्सपर्ट का ओपिनियन बेस्ड है वो बात करता है, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, आप जो है ऐसे ही रेफर कर सकते हो, Prelims में कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट। हैंड राइटिंग के रिस्पेक्ट में जिस बंदे ने खुद से वो देखा है उसका ओपिनियन होता है हैंड राइटिंग के रिस्पेक्ट में सेक्शन 47 एंड 48। कस्टम के रिस्पेक्ट में as I have already told you, उसमें उस रिस्पेक्ट में ओपिनियन क्या है, आपका रेलिवेंट माना जाता है। These all things you can have a bare reading, illustrations पढ़ लेना और कुछ खास इतना डिटेल में नहीं जाना है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। नाउ कमिंग टू आपका कैरेक्टर वाला पार्ट, ठीक है। नाउ कमिंग टू कैरेक्टर वाला सेक्शंस, uh, जो कैरेक्टर की बात कर रहे हैं दैट इज इंपॉर्टेंट, आपका Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि पूछ लिया जाता है। I remember in the year 2019 when I have appeared for RJS mains, तो ये क्वेश्चन आया था आपका कैरेक्टर पे, और एमपी में भी, एमपी सीजे में लास्ट से लास्ट ईयर में भी कैरेक्टर पे क्वेश्चन आया हुआ है, राइट। तो चलो देखते हैं सेक्शन 52 किसकी बात कर रहा है। सेक्शन 52 से 55 जो है कैरेक्टर की बात करी गई है कि कब आपका कैरेक्टर रेलिवेंट माना जाएगा। तो सबसे पहले सबसे पहले सिविल केसेस में बात करी गई है। तो वैसे जनरली अगर आपका सिविल केसेस में कैरेक्टर रेलिवेंट नहीं है, बट अगर वो कैरेक्टर आपका फैक्ट इन इशू है, वो प्योर जो कैरेक्टर है, कैरेक्टर की बात जो है वो फैक्ट इन इशू है खुद में, तो आपका उसमें कैरेक्टर रेलिवेंट होता है।
नाउ 53 में क्या कह रहा है कि क्रिमिनल केसेस में आपका character, previous good character relevant होता है, ठीक है। क्रिमिनल केसेस में अगर आपका पिछला अच्छा कैरेक्टर है तो वो रेलिवेंट माना जाता है। 53A again it is important, यहाँ पे 53A है ना, कौन से अमेंडमेंट कौन से ईयर से ऐड किया गया है ये देखना जरूरी है। तो it is added in the year 2013, prelims का क्वेश्चन है, पूछ लिया जाता है, कई बार पूछा भी गया है, राइट। तो यहाँ पे अभी बेयर एक्ट में इंसर्कल कर लेना कौन से ईयर में ये पूछा गया है, क्लियर। नाउ यहाँ पे 53A क्या कह रहा है कि अगर आपका कुछ प्रीवियस सेक्सुअल एक्सपीरियंस है, ठीक है, वो आपका रेलिवेंट नहीं माना जाता है, वो आपका रेलिवेंट नहीं माना जाता है इन द केसेस जहां पे भी रेप केसेस हो गए आपके, सेक्सुअल असॉल्ट का केस हो गया, हरासमेंट का केस हो गया, उसका ए बी सी डी, उसमें जो है आपका प्रीवियस सेक्सुअल एक्सपीरियंस रेलिवेंट नहीं होता, राइट। सेक्शन 54, सेक्शन 54 क्या कह रहा है कि आपका previous character, previous bad character not relevant except in reply. तो क्रिमिनल केसेस की बात हो रही है यहाँ पे। क्रिमिनल केसेस में the fact that the accused have a, has a bad character, fact कि एक्यूज का बैड कैरेक्टर है is irrelevant unless that evidence has been given that he has a good character and then it becomes relevant. ये कह रहा है कि जब तक ये बात नहीं कही जा रही है कोर्ट में कि नहीं इस एक्यूज का अच्छा कैरेक्टर है, तब तक बैड कैरेक्टर का जिक्र नहीं होता। बट द मोमेंट आपने कहा इसका अच्छा कैरेक्टर है तो आप एविडेंस दे सकते हो नहीं एक्यूज का जो है बैड कैरेक्टर है। क्लियर। लास्ट इज सेक्शन 55 जो बात करता है character in cases of damages civil cases में। तो ये कह रहा है in civil cases the fact that the character of any person is such as to affect the amount of damages ought to be received is relevant. अगर आपका डैमेजेस का अमाउंट डिसाइड होना है तो उस केस में कैरेक्टर आपका रेलिवेंट होता है, right. I hope these sections are clear. कोई चीज, uh, कोई doubt? I have I think already taken साथ में। Are you going to complete all the 55 sections? Yes, I have completed 55 sections. Hi, Rohit Kumar. Ayush, it's all okay, okay, okay. ठीक है, तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आई गेस मैंने सारी चीजें बता दी हैं आपको। आप जो भी मैंने बताया आज के सेशन में वो सारी चीजें आप अपने बेयर एक्ट में मार्क कर लेना, ठीक है। साथ ही साथ आज का काम आपका होमवर्क ये होगा कि आप जो है इंपॉर्टेंट केस लॉज ऑफ सेक्शन में या इंडेक्स में आप उसमें जॉट डाउन कर लो कि कौन से कौन से इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। थोड़ा इंडेक्स बेस प्रिपेयर करो। Then again Chhattisgarh is going to come, Chhattisgarh judiciary का एग्जाम आने वाला है, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ अपनी बेयर एक्ट को ही रटना है। रटना भी नहीं कहूंगी मैं, देखो रटना is a different thing, but then again जो ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं तो वहां पे आपको सेक्शन नंबर रटना ही पड़ता है। You have to memorize it, you have to learn it by heart. और छत्तीसगढ़ में हमेशा जो है 90 प्लस कट ऑफ जाती है, तो इस केस में तो आपके पास कोई चांस नहीं है लूज करने का, आपको इंडेक्स को अच्छे से कवर अप करना है। So let's begin with the session now. सबसे पहले आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे सेक्शन 56 से लेके 100 तक, और अब हम मूव ऑन कर चुके हैं अपने पार्ट 2 पे।
पार्ट टू पे, राइट। अभी तक हमने बात की थी आपके रेलेवेंसी के रिस्पेक्ट में कि रेलेवेंसी क्या होती है और कौन से कौन से फैक्ट आपके माने जाएंगे रेलेवेंट, कि कौन से फैक्ट रेलेवेंट माने जाएंगे। सेक्शन सिक्स में सेम ट्रांजैक्शन में हो रहा है तो ओकेजन कॉज इफेक्ट हो गया आपका, टाइम डिक्लेरेशन हो गया, फिर आपके कैरेक्टर वाले एविडेंसेस हो गए। तो फाइव से फिफ्टी फाइव में हमने रेलेवेंसी पढ़ा, राइट। आई होप वहां तक बहुत क्लियर होगा आप सबको। और आज के सेशन में हम जो है डिस्कस करेंगे फिफ्टी सिक्स से लेके हंड्रेड तक। तो रेलेवेंसी वाला पार्ट तो हमने कर लिया, अब हम मूव करेंगे उन फैक्ट्स पे, पर्टिकुलरली उन चीजों पे जहां पे आप स्पेसिफिक एविडेंसेस देते हो। नाउ अब हम ना बहुत स्पेसिफिक चीजों पे शिफ्ट कर जाएंगे। जनरली हमने रेलेवेंसी देख ली अपनी। तो सेक्शन फिफ्टी सिक्स में क्या बात हुई है? सेक्शन फिफ्टी सिक्स में आपका बताता है कि अगर कोर्ट ने Judiciary नोटिस लिया है किसी फैक्ट का, अगर कोर्ट ने नोटिस ले लिया है तो वो आपको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। तो सेक्शन फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स और सेक्शन फिफ्टी सेवन किसकी बात करता है, जहां पे कोर्ट ने Judiciary नोटिस लिया है किसी फैक्ट का, वो बताया सेक्शन फिफ्टी सिक्स में। और I request you all of you to have your bare act right away, ठीक है। बेयर एक्ट होनी चाहिए सबके सामने, तभी आप जल्दी जल्दी पढ़ पाओगे उसको, राइट, तभी आप जल्दी जल्दी पढ़ पाओगे। और आई होप, और मुझे बताओ किस किस के पास बेयर एक्ट है, एक बार थम्स अप। वही बेयर एक्ट होनी जरूरी है। बेयर एक्ट के साथ एक पेन पेंसिल, उसके साथ जो भी इंपॉर्टेंट है हाथों हाथ लिखते जाना है आज ही, राइट, ताकि Indian evidence act कंप्लीट हो जाए और जब भी दोबारा रिवाइज करो तो आपको हेल्प हो। तो सबसे पहले देखो सेक्शन फिफ्टी सिक्स में क्या बताया, facts judiciary noticeable need not to be proved. अगर किसी चीज पे Judiciary ने नोटिस ले लिया है तो वो आपको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। Okay Neeraj ji, okay, very nice, ठीक है। तो उसको आपको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। अब वो कौन से फैक्ट्स हैं वो बता रखा है आपका फिफ्टी सेवन में, एक लिस्ट दे रखी है जिसमें बता रखा है कि ये फैक्ट्स जो हैं इन इन फैक्ट्स पे Judiciary नोटिस लेती है। अब वो जो लिस्ट है ना आपकी, वो आपके लिए Prelims पॉइंट से इंपॉर्टेंट कभी-कभी किसी किसी स्टेट्स में पूछ ली जाती है। द रीजन बीइंग कि वो जो लिस्ट है आपकी, उसमें से कभी आपको एलिमिनेट करने को कह दिया जाता है कि इसमें से कौन सी चीज पे, कौन से फैक्ट पे Judiciary नोटिस नहीं लेती है। तो एक बार गो थ्रू कर लेना उस लिस्ट से कि कौन सी कौन सी चीजें हैं वो, राइट, कौन सी कौन से वो फैक्ट्स हैं जो आपके, जिसके ऊपर कोर्ट जो है आपका Judiciary लेती है, Judiciary नोटिस लेती है उस चीज पे। तो देयर आर थर्टीन इन टोटल, और उसमें से लास्ट थर्टीन वाला है ना वो Prelims के लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है, specially thirteen clause I am talking about, जहां पे rule of the road on land और सी दे रखा है, राइट। तो वो आपका थोड़ा सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी एक बार देख लेना all the laws in force in India, ठीक है, टेरिटरी में जो भी लॉज इन फोर्स हैं आपके। बाकी हो गया कोई article of war for Indian army और नेवी और आर्म फोर्स, तो वो एक लिस्ट है, एक बार गो थ्रू जरूर कर लेना। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हमें उड़ा देनी है, Mains के लिए नहीं, Prelims के लिए मैं बता रही हूँ यहाँ पे ये लिस्ट आपकी इंपॉर्टेंट है। Now moving ahead to section fifty eight। अब सेक्शन फिफ्टी एट क्या कह रहा है?
सेक्शन 58 आपका क्या कह रहा है? तो सेक्शन 58 कह रहा है कि अगर मान लो पार्टीज ने कोई फैक्ट आपका एडमिट कर लिया है, अगर पार्टीज ने कोई फैक्ट आपस में एडमिट कर लिया है तो फिर आपसे कोर्ट नहीं कहेगी कि आप उसको प्रूव करो, ठीक है। ये एक मेन जनरल बात कही सेक्शन 58 में कि पार्टीज ने अगर कोई फैक्ट अपने आप एडमिट कर लिया है, एडमिट कर लिया है कि हाँ हम ये फैक्ट आपस में मानते हैं, तो उसको कोर्ट नहीं कहेगी प्रूव करने को। बट उसके प्रोवाइजो में क्या कहा है, उसके प्रोवाइजो में ये लिखा हुआ है कि अगर कोर्ट चाहे तो वो एडमिटेड फैक्ट्स को प्रूव करने के लिए कह सकती है आपसे, ठीक है। उसके प्रोवाइजो में लिखा हुआ है कि अगर कोर्ट चाहे तो वो आपसे पूछ सकती है, कह सकती है कि भाई एडमिटेड फैक्ट्स को प्रूव करो, एडमिटेड फैक्ट्स को प्रूव करो, राइट। तो ये है बेसिकली आपका 56, 57, 58। बहुत इजी है, बहुत छोटा चैप्टर है ये, जिसमें बताया है कि भाई जिसपे Judiciary नोटिस ले रही है उसको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। वो कौन सी चीजें हैं जिसपे Judiciary नोटिस दे रखी है, लेती है, वो है आपका सेक्शन 57। और 58 में बताया कि अगर फैक्ट्स पार्टीज द्वारा ही आपस में एडमिट कर लेती हैं तो उसको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। I hope यहां तक क्लियर है। I hope uh, आप सबको यहाँ तक समझ में आए छोटा सा चैप्टर 56, 57, 58। Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है, लिस्ट एक बार देख लेना, एक दो स्टेट में जो है uh, कभी कभी पूछ लेता है। और 58 आपका जो है बेसिकली सेक्शन नंबर ही पूछा जाता है और ऐसा उसमें कुछ डिटेल नहीं पूछी जाती, राइट। तो ये है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Okay Shivam ji, okay okay Shivam, that's so great. चलो मूविंग अहेड आगे की देखते हैं आगे कौन सा सेक्शन है। आगे जो ये पार्ट आया आपका एविडेंस के रिस्पेक्ट में, देखो मैंने डेफिनेशन क्लॉज में बताया था आपको, इंटरप्रिटेशन क्लॉज सेक्शन 3 में दे रखा है आपके Indian Evidence Act में, वहां पे एविडेंस के टर्म को डिफाइन किया गया है और वहां ब्रॉडली दो कैटेगरीज बताई हैं, एविडेंस की दो कैटेगरीज बताई हैं। क्या बताया है, एक ओरल एविडेंस होता है और एक होता है आपका डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, राइट। दो तरीके के एविडेंसेस बताए हैं। ओरल एविडेंस में बताया कि भाई जो भी कोई जाके बोल के कोर्ट में एविडेंस देगा, साक्ष्य देगा कोर्ट में, वो ओरल एविडेंस है। डॉक्यूमेंट, जो डॉक्यूमेंट से कोई प्रूफ करेगा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, तो वो that is documentary evidence, as simple as that. Ma'am ये वीडियोस आप पर क्यों नहीं आते, ऐप पे क्यों नहीं आते? अच्छा ओके ठीक है, चलो आ, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे कि ये ऐप पे क्यों नहीं आते हैं। अभी हम यहाँ पे फोकस करते हैं कि यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है। देखो नाउ मूविंग अहेड 59 60 जो बात करता है आपकी ओरल एविडेंसेस की, तो ये दो क्लासिफिकेशन हमें सेक्शन 3 से मिली। सेक्शन 3 में बता रखा है इंटरप्रिटेशन क्लॉज में, जहां पे एविडेंस डिफाइन किया गया है कि ओरल एविडेंस होता है और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होता है, राइट। अब अगर आप सेक्शन 59 पे आओ तो वहां पे एक डिक्लेरेशन करी है ओरल एविडेंस के रिस्पेक्ट में कि अगर आपको ओरल एविडेंस देना है, आप सारे फैक्ट्स का ओरल एविडेंस दे सकते हो except the content of document और इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड। बस इतनी सी बात बताई यहाँ पे सेक्शन 59 में।
कि गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, इतनी सी बात बताई यहाँ पे 59 में कि आप जो है सारे एविडेंसेस का ओरल एविडेंस दे सकते हो, ठीक है, सारी चीजों का, सारे फैक्ट्स का आप ओरल एविडेंस दे सकते हो except the content of the document और इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड, ठीक है। कंटेंट ऑफ द डॉक्यूमेंट का डॉक्यूमेंट्री एविडेंस ही चलेगा, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड का इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस ही चलेगा। उस केस में आप जो है ओरल एविडेंस नहीं दे सकते, अदरवाइज आप सारी चीजों में ओरल एविडेंस दे सकते हो। ये क्लियरली मेंशन हुआ आपका सेक्शन 59 में, ये डिक्लेरेशन हुई सेक्शन 59 में, ये डिक्लेरेशन कर दी गई, राइट। अब सेक्शन 60 में क्या कहा कि ये जो ओरल एविडेंस होता है ना आपका, वो डायरेक्ट होता है। और यहीं से आपका जो मैंने तीन best evidence rule last session में बताए थे कि हम जो है, पहला उसमें से क्या था कि हम जो है हेयरसे एविडेंस को नहीं मानते, हम सुनी सुनाई बात को नहीं मानते। भाई कोर्ट ऑफ लॉ आपकी सुनी सुनाई बात पे नहीं जाती है, वो जो है उसको पूरा प्रॉपर प्रूफ चाहिए होता है, राइट। तो यहां पे आप ये देखो कि जो आपका ये सेक्शन 59 है ना, जो बात करता है, एक डिक्लेरेशन कर दी कि आप सारे फैक्ट्स को प्रूव कर सकते हो ओरल एविडेंस से except the content of the document और आपका इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड। उसके बाद सेक्शन 60 में क्या बताया कि वो जो ओरल एविडेंस आप दे रहे हो ना, वो डायरेक्ट होना चाहिए, वो एविडेंस आपका डायरेक्ट होना चाहिए। और डायरेक्ट का यहाँ पे क्या मतलब है, अगर सेक्शन 60 खोलो आप तो, तो देखो डायरेक्ट का यहाँ पे बेसिकली ये मतलब है कि आपका, आपने खुद से देखा हो, वो कोई चीज आपने खुद से देखी है, या आपने वो कोई चीज आ, कोई फैक्ट आपने सुना है, मतलब हर्ड सुना है, राइट, या फिर आपने परसीव किया है खुद से, आप खुद ही जाके कोर्ट में बता रहे हो क्योंकि आपने वो खुद से देखा है, किसी से सुन के वो एडमिसिबल नहीं है, सुनी सुनाई बात कोर्ट नहीं मान रही है। यहाँ पे कोर्ट क्या देख रही है कि आप अगर ओरल एविडेंस दे रहे हो दैट मस्ट बी डायरेक्ट, आपने ही देखा हो, आपने ही सुना हो, आपने ही परसीव किया हो, राइट। तो ये सारी चीजें इस तरीके से कहा जाएगा कि आपका ओरल एविडेंस जो है वो डायरेक्ट है। जी बिल्कुल, मेंस का पेपर, मेंस में आंसर कैसे लिखते हैं, definitely take a session over it, ठीक है। अभी हम यहाँ पे रैपिड रिवीजन कर रहे हैं महेश्वरी जी, हम जरूर बताएंगे आपको कि आंसर राइटिंग कैसे करते हैं, राइट। तो अभी देखो यहाँ पे, यहाँ पे कंसंट्रेट करो इस चीज पे कि आपका सेक्शन 59 और 60 देखो Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इंपॉर्टेंट है। एक तो यहाँ पे पूछ लेता है सेक्शन नंबर, सेक्शन नंबर तो आपका कोई भी छत्तीसगढ़ स्टेट का एग्जाम आने वाला है, डोंट आस्क की नोटिफिकेशन कब आएगी यूपी की, छत्तीसगढ़ की। देखो नोटिफिकेशन तो एक ना एक दिन आनी ही है, उसके लिए आपको प्रिपेयर रहना है। आपको युद्ध में जाने से पहले अपनी तैयारी तो पूरी रखनी है ना, अपने वेपन्स तो पूरे तैयार करने हैं। तो अभी आपका ये टाइम है कि आप अपने वेपन्स इकट्ठा करो, अभी आप अपनी तैयारी रखो एकदम बिल्कुल फुल फ्लेज वे में, ताकि जिस दिन भी नोटिफिकेशन आ जाए या जिस दिन भी आपका एग्जाम हो जाए आपका पेपर क्लियर हो जाए।
क्लियर? तो ये मत ये मत कंफ्यूज रहो कि यार अभी तो छत्तीसगढ़ की नोटिफिकेशन आएगी, फॉर्म फिल किया जाएगा, फिर तैयारी करेंगे, फिर तो नहीं हो पाएगा, फिर तो will be a panic situation, एकदम पैनिक सिचुएशन आ जाएगी नोटिफिकेशन आउट होने के बाद। Prelims का पढ़े, मेंस का पढ़े, कैसे कंप्लीट करें, पंद्रह सब्जेक्ट आते हैं छत्तीसगढ़ में, राइट। तो उसकी तैयारी आपको अभी से कर देनी है, क्योंकि हाई कोर्ट ने आपको इतना कर दिया है कि भाई हम आ रहे हैं अड़तालीस वैकेंसीज के साथ, राइट। तो आपको तैयारी अभी से शुरू कर देनी है। अब यहां देखो, यहां पे सेक्शन 59 में मैंने बताया कि ओरल एविडेंस आपका जो है डिक्लेरेशन कर दी कि आप ओरल एविडेंस दे सकते हो except the content of the documents और इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड। सेक्शन 60 में क्या बताया कि आपका वो ओरल एविडेंस जो है वो डायरेक्ट होना चाहिए। डायरेक्ट मतलब आपने खुद से देखा है, खुद से परसीव किया है, या फिर खुद से आपने सुना है। नाउ देखो, ओरल एविडेंस सेक्शन 60 है आपका, इसकी कुछ कैटेगरीज बना ली है हमने। जो पॉइंट्स इसमें दे रखे हैं सेक्शन 60 में, वो या तो आपने खुद से देखा हो सीन, या आपने खुद से सुना हो हर्ड, या आपने खुद से परसीव किया हो उसको, या फिर कोई आपकी ट्रीटाइज हो, या फिर आपका कोई ओपिनियन हो। अब देखो ये सारी चीजें आपकी दे रखी हैं सेक्शन 60 में। तो जो भी कोई ओरल एविडेंस कोर्ट में देने जाएगा, जो भी कोई साक्ष्य कोर्ट में देने जाएगा, उसको उस बंदे ने खुद से देखा हो वो इंसिडेंट, खुद से सुना हो, खुद से परसीव किया हो। ट्रीटाइज का वो केस होता है जहां पे कोई पर्सन जो है, कुछ ने बुक लिखी है, वो मर गया है, वो 32 वाली सारी चीजें, वो आ नहीं सकता, इनकेपेबल हो गया है, या वो मर गया है, या फिर अगर वो आएगा तो कोर्ट का बहुत टाइम जाहिर होगा, बहुत बर्बाद होगा कोर्ट का टाइम। तो वो सारी सिचुएशन के केस में अगर कोई ट्रीटाइज है, कोई बुक है उसकी, तो वो आप ला सकते हो, वो दे सकते हो कोर्ट में। और ओपिनियन इन रिस्पेक्ट ऑफ कि उस एक्सपर्ट का कोई ओपिनियन है, इन that case यहाँ पे ओरल एविडेंस दे सकता है, उसको हम क्या कहते हैं कि that oral evidence is direct, right. तो यहाँ पे ये समझ में आया सेक्शन 60 में। सेक्शन 60 Prelims के लिए आपका सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है और दैट्स इट, और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है उसमें। बाकी ये सारी चीजें दे रखी हैं आपके सेक्शन 60 में। नाउ मूविंग अहेड, आगे देखो, अगर आप आगे सेक्शन 60 के आगे देखोगे, ये तो हो गया आपका ओरल एविडेंस के रिस्पेक्ट में। अब आपकी बात आती है डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के रिस्पेक्ट में, राइट। तो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के केस में, क्योंकि सेक्शन 59 में क्लियरली कह दिया कि सारी चीजें तो आप ओरल एविडेंस से प्रूव कर सकते हो, बट कंटेंट नहीं प्रूव कर सकते डॉक्यूमेंट का। तो कंटेंट डॉक्यूमेंट का कैसे प्रूव करोगे? डॉक्यूमेंट से ही प्रूव करोगे। वो चीज आप सिर्फ और सिर्फ डॉक्यूमेंट से प्रूव कर सकते हो। अब उसके रिस्पेक्ट में चैप्टर 5 जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की बात करता है, तो सेक्शन 61 सबसे पहले क्या कह रहा है, देखो बहुत छोटे छोटे सेक्शन है ये, बहुत छोटे छोटे सेक्शंस हैं, एग्जाम में बस ऐसे ही देख लेने हैं आपको कि क्या क्या कहां पे दे रखा है। तो सेक्शन 51 में क्या बताया कि कंटेंट ऑफ द डॉक्यूमेंट आप प्रूव कर सकते हो दो तरीके से, या तो प्राइमरी या सेकेंडरी, प्राइमरी या सेकेंडरी, राइट। तो प्राइमरी क्या है? प्राइमरी मतलब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, ओरिजिनल इटसेल्फ। जैसे मान लो कि मैं आपसे कहूं कि आपको जो है अपना डेट ऑफ बर्थ प्रूफ करना है, तो आप डेट ऑफ बर्थ कैसे प्रूफ करोगे? कैसे प्रूफ कर सकते हो आप डेट ऑफ बर्थ? आप ये तो बस बोलोगे नहीं कि आपने बस बोल दिया कि हाँ मैं जो है, अ, 23 साल का हो गया हूँ या 24 साल का हो गया हूँ, ऐसा तो नहीं होगा, आपको उसमें प्रूफ देना पड़ेगा। तो वो आप कैसे करोगे? हेलो हेलो हेलो, वो आप कैसे प्रूफ करोगे? आप उसको प्रूफ कर सकते हो टेंथ की मार्कशीट से, टेंथ की मार्कशीट से प्रूफ कर सकते हो। टेंथ की मार्कशीट हो गई आपकी, राइट, उससे आप प्रूफ कर सकते हो कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, इस तरीके से आप प्रूफ कर सकते हो। तो वो जो मार्कशीट है ना आपकी, that is the original itself, that is the original itself. उसको आप क्या बोलोगे? उसको आप बोलोगे आपका प्राइमरी एविडेंस। उसको आप क्या बोलोगे? प्राइमरी एविडेंस बोलोगे। और जिस केस में आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं होता है तो फिर आप कंटेंट कैसे प्रूव कर सकते हो डॉक्यूमेंट का? सेकेंडरी एविडेंस से प्रूफ कर सकते हो। Clear? I hope it is clear. यहां तक समझ में आया? हाँ राइट, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कहा सरकार जी आपने। आप जो है बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हैं, हाँ, क्योंकि वो ओरिजिनल है। देखो ओरिजिनल इटसेल्फ, आपको प्राइमरी, आपको सबसे पहले ही रूल समझ लो आप कि डॉक्यूमेंट को डॉक्यूमेंट्री एविडेंस से ही देना होता है। This is one of the best evidence rule. और उस, उस केस में आपको पहले प्राइमरी एविडेंस, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट कोर्ट में देना होता है। अगर ओरिजिनल नहीं होता तो फिर आप सेकेंडरी एविडेंस देते हो, तो फिर आप सेकेंडरी एविडेंस देते हो, राइट। नाउ अब देखो 61 में बता दिया कि प्रूफ कैसे करोगे डॉक्यूमेंट को, प्राइमरी से करोगे और सेकेंडरी से करोगे। मूविंग अहेड 62, 62 में क्या बताया कि प्राइमरी एविडेंस क्या होता है, द डॉक्यूमेंट इटसेल्फ। अब इसमें देखो एक्सप्लेनेशन दे रखा है, एक्सप्लेनेशन 1 और एक्सप्लेनेशन 2 दे रखा है। देखो प्राइमरी एविडेंस और आपका सेकेंडरी एविडेंस की जो सेक्शन है 62 63 जो बता रखा है कि प्राइमरी एविडेंस क्या होता है और सेकेंडरी एविडेंस क्या होता है। तो अब इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ो। एक्सप्लेनेशन 1 और 2 में बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है। अब यहां पे ध्यान से पढ़ो क्या कह रहा है, when a document is executed in several part, जहां पे आपका डॉक्यूमेंट एग्जीक्यूट हो रहा है सेवरल पार्ट में, ठीक है, 1 2 3, ये सब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, उसके पार्ट हैं, अलग अलग पार्ट हैं, ठीक है, अलग अलग पेजेस में है, पेज नंबर 1, पेज नंबर 2, पेज नंबर 3, पेज नंबर 4, इस तरीके से दे रखा है। तो ये सारा क्या है, ये सारा आपका ओरिजिनल है, ये सारा आपका प्राइमरी एविडेंस माना जाता है। ये दे रखा है आपके एक्सप्लेनेशन नंबर 1 में कि जहां पे कोई भी डॉक्यूमेंट एग्जीक्यूट किया है आपने सेवरल पार्ट्स में, बहुत सारे पार्ट्स में, तो हर एक एक पार्ट उसका क्या है, चाहे पेज नंबर 1 हो, 2 हो, 3 हो, 4 हो, क्या है ये सारे आपके, ये सारे आपके प्राइमरी एविडेंस हैं। I hope it is clear explanation number 1। Give me a thumbs up अगर एक्सप्लेनेशन नंबर 1 क्लियर है तो।
राइट। तो एक्सप्लेनेशन नंबर वन में बता दिया कि अगर आपने बहुत सारे पार्ट में डॉक्यूमेंट को एग्जीक्यूट किया है, part one, part two, part page number one, page number two, page number three, तो ये सारे डॉक्यूमेंट क्या है आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट माने जाते हैं, ठीक है। नाउ मूविंग अहेड, आगे देखो इसमें जो है एक्सप्लेनेशन नंबर टू क्या कह रहा है, उस पर एक्सप्लेनेशन नंबर वन का दूसरा पार्ट क्या कह रहा है, काउंटर पार्ट के बारे में। अब कोई डॉक्यूमेंट जो है, ओके सरकार जी, अब ये काउंटर पार्ट क्या होता है, काउंटर पार्ट क्या है ये? अब काउंटर पार्ट में जो कंफ्यूजन है, आई टेल यू कि जैसे हम अपने घर में सिलेंडर बुक करते हैं, तो सिलेंडर जब बुक करते हैं तो उसकी एक कॉपी जो है हम रखते हैं और इसकी जो स्लिप काट के देता है वो जो है सामने वाला सिलेंडर वाले भैया ले जाते हैं, राइट। तो इस तरीके से एक बुक होती है, ठीक है, उसका एक ऐसे लंबा सा पार्ट होता है, यहाँ से एक टायरिंग टेयर कर सकते हो आप उस पेज को, राइट। तो यहाँ पे इस पे जो है उसके साइन होते हैं, इस पे हमारे साइन होते हैं, ठीक है। तो जिस पे हमारे साइन होंगे वो उसके अगेंस्ट आएगा, जिसके जिस पे इसके साइन होंगे वो हमारे अगेंस्ट होगा, राइट, क्योंकि यहाँ पे इसने हमारे लिए एग्जीक्यूट किया है, ये हमने उसके लिए एग्जीक्यूट किया है। तो ये क्या है, काउंटर पार्ट है। तो हर काउंटर पार्ट आपका क्या होगा, प्राइमरी एविडेंस होगा। यही बात लिखी है एक्सप्लेनेशन वन के पैरा टू में कि where a document is executed in counterpart, each counterpart being executed by one or more of some of the parties only, each counterpart is a primary evidence as against the other one. ठीक है, तो उसका हर एक एक पार्ट जो है, bank deposit slip, very nice, very nice Ranjeet ji, बहुत अच्छी बात है। बैंक डिपॉजिट स्लिप भी इसका एक एग्जाम्पल है, जहां पे आप uh, जैसे चेक जाते हो ना, कोई डिपॉजिट करते हो तो उसमें भी हम जैसे चेक भरने वाला फॉर्म लेते हैं तो वो भी ऐसा ही होता है। यहाँ से यहाँ पे बैंक साइन कर देता है, यहाँ पे आप साइन कर देते हो, ये फाड़ के आप उसको दे देते हो, ये आपको बैंक दे देती है, राइट। तो ये भी इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है। बैंक डिपॉजिट स्लिप हो गया, सिलेंडर जब लेते हैं, गैस लेते हैं तो उस टाइम पे जो हमें मिलता है, तो that each counterpart is a primary evidence. I hope it is clear. Now moving ahead, आपका जो एक्सप्लेनेशन नंबर टू है, बहुत बेसिक सी बात बताई एक्सप्लेनेशन नंबर टू में। अगर बुक्स हैं, बहुत सारी बुक्स हैं, तो वो सारी बुक्स क्या है आपकी, ओरिजिनल है, ओरिजिनल है तो वो प्राइमरी एविडेंस है। और द मोमेंट आप उस बुक का जेरोक्स करा लेते हो तो वो क्या है आपका, सेकेंडरी एविडेंस है। बहुत सिंपल सी बात कि अगर बुक है, ओरिजिनल बुक्स हैं आपकी, जैसे कोई सीरीज हो गई, जैसे आ, कोई सीरीज आप उठा लो, गूज़बम्प की सीरीज हो गई आपकी, राइट, या फिर आपकी जो है ये गेम ऑफ थ्रोन्स की सीरीज हो गई, बुक की बात कर रही हूं मैं, बुक्स की बात कर रही हूँ, राइट। तो बुक्स की सीरीज जो है तो वो क्या है आपकी, ओरिजिनल है, वो ओरिजिनल मानी जाएंगी, प्राइमरी एविडेंस हो गया। द मोमेंट आपने उसका जेरोक्स कराया कि मेरे पास तो ओरिजिनल बुक है, मैंने तो नई नॉवल खरीदी है, उसका part one, part two, part three वो तो ओरिजिनल है, मेरे फ्रेंड ने नहीं खरीदी तो उसने जेरोक्स करा ली, तो वो क्या हो गया, सेकेंडरी एविडेंस हो गया। क्लियर। नाउ मूविंग अहेड, आपका सेक्शन 63, सेक्शन 63 किसकी बात करता है, ये एक डेफिनेशन है जो आपका सेकेंडरी एविडेंस की बात करता है। और सेकेंडरी एविडेंस के केस में यहाँ पे एक मैंने एक आ, अपने याद करने के लिए बनाया है C M C C O.
ये क्लॉजेस इसके, ठीक है, सेकेंडरी एविडेंस के क्लॉजेस आपका सेक्शन 63, ठीक है, it has to be read with section 65, clear. तो यहाँ पे सेक्शन 63 में एक मैंने ये बना लिया है सी एम सी सी ओ। अब ये क्या है कि बताया है कि सेकेंडरी एविडेंस क्या होता है। तो यहाँ बताया सबसे पहले सर्टिफाइड कॉपी, सी से सर्टिफाइड कॉपी, आपने कोई कॉपी मैकेनिकल प्रोसेस से ली है एम से, ठीक है, तो वो एम से क्या हो गया आपका मैकेनिकल प्रोसेस हो गया, आपने कोई कॉपी मैकेनिकल प्रोसेस से ली है, original by mechanical process. Third हो गया आपका कॉपीज फ्रॉम और कंपेयर्ड, कॉपीज फ्रॉम और कंपेयर्ड, कंपेयर करी है आपने तो वो आपका सेकेंडरी एविडेंस हो गया, right. Counterpart of the documents as against the party who who did not execute them, जिसने एग्जीक्यूट नहीं करा है उस रिस्पेक्ट में ये काउंटर पार्ट हो गया। और यहाँ पे ओरल अकाउंट्स की बात कर रहा है, ओरल अकाउंट्स जिसने खुद से देखा है, सुना है, ठीक है, तो ये सी एम सी सी ओ हो गया आपका एक याद करने का तरीका, सारे क्लॉजेस, ठीक है। अब देखो Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से, देखो मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो नो डाउट ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। Prelims में आपसे सेक्शन नंबर पूछ सकता है, कभी-कभी ये क्लॉजेस पूछ सकता है कि कौन से कौन सी चीजें आपकी सेकेंडरी एविडेंस में आती हैं नहीं आती हैं। ये मैंने अपने लिए सी एम सी सी ओ बनाया है, आप कोई और भी बना सकते हो, राइट, जो भी आपको कन्वीनियंट लगे, जो भी आपको याद रह जाए, करेक्ट। Now देखो सी एम सी सी ओ तरीका याद करने का सही है एकदम। सबसे पहला है आपका सर्टिफाइड कॉपी, दूसरा है आपका मैकेनिकल प्रोसेस, सी से है आपका जहां पे आपने कंपेयर किया है कॉपी को, दूसरे वाले सी से काउंटर पार्ट्स, और ये है आपका ओरल अकाउंट्स। तो ये है आपका डेफिनेशन में दे रखा है कि भाई सेकेंडरी एविडेंस क्या होता है। नाउ सेक्शन 64 क्या बताता है कि proof of document by primary evidence, document must be proved by primary evidence except in the cases hereinafter mentioned. वही डॉक्यूमेंट है अगर आपके पास ओरिजिनल है तो आपको उसको पहले प्राइमरी एविडेंस से ही देना है, अगर आपके पास प्राइमरी नहीं है तो आप जो है सेकेंडरी एविडेंस दे सकते हो। अब आता है एक इंपॉर्टेंट सेक्शन, वो है आपका सेक्शन 65। सेक्शन 65 कि कब आप सेकेंडरी एविडेंस दोगे, कौन से कौन से ग्राउंड्स पे आप सेकेंडरी एविडेंसेस दोगे। तो यहाँ पे कह रहा है कि जहां पे मान लो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है आपका वो किसी दूसरे पर्सन के पोजीशन में है, ठीक है, किसी एडवर्स पार्टी के पोजीशन में है, पहला क्लॉज कहता है एडवर्स पार्टी के पास है। सेक्शन 61 एंड 64 में क्या डिफरेंस है? सी अगर आप हेड नोट देखो प्रफुल्ल जी, अगर आप हेड नोट देखो सेक्शन 61 का, तो वो ये कह रहा है कि proof of content of document, कि आप क्या प्रूफ दोगे डॉक्यूमेंट के कंटेंट को प्रूफ करने के लिए। और अगर आप हेड नोट देखो सेक्शन 64 का, तो 64 का क्या कह रहा है कि proof of document by secondary by primary evidence, कि आप प्रूफ कर रहे हो डॉक्यूमेंट किसके थ्रू, प्राइमरी एविडेंस के थ्रू। और सेक्शन 64 ही हमें बताता है कि आपको पहले जो है प्रूफ करना है डॉक्यूमेंट किसके जरिए से, प्राइमरी एविडेंस के जरिए से ही। आप सेकेंडरी पे जंप नहीं कर जाओगे, आप देखोगे पहले आपके पास ओरिजिनल है, आप पहले उसको ओरिजिनल से ही प्रूफ करोगे before the court of law. उसके बाद अगर प्राइमरी नहीं है और सेक्शन 65 की रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो रही हैं तो आप सेकेंडरी एविडेंस दे सकते हो। Clear? In that case you can give secondary evidence. I hope it is clear Praful. चलो आगे देखते हैं सेक्शन 65 में क्या कह रहा है, cases in which secondary evidence may be given. कौन से कौन से केसेस में आप सेकेंडरी एविडेंस दोगे दोगे? तो क्लॉज ए जो है इसका सबसे पहले कह रहा है कि एडवर्स पार्टी के पास है आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, एडवर्स पार्टी के पास है, उसके पोजेशन में है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, तो आप जो है सेकेंडरी एविडेंस दे सकते हो ए में, when the original is shown or appears to be in the possession or power of the person against whom the document is sought to be proved. Adverse party के खिलाफ ही तो आप प्रूव करोगे डॉक्यूमेंट को, और any person out of reach or not subject to the process of the court or any person legally bound to produce it, और उसको सेक्शन 66 में नोटिस दिया गया फिर भी वो प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, तो उस केस में आप कोर्ट को बता सकते हो भाई मेरे पावर में नहीं है, मेरे पोजीशन में नहीं है वो document, original document adverse party के पास है, इसलिए मैं जो है इसका सेकेंडरी एविडेंस कोर्ट में दे रहा हूं। क्लियर? नाउ बी देखो, बी में क्या कह रहा है, जहां पे पार्टीज जो है एडमिट कर लेती हैं, पार्टीज ने एडमिट कर लिया, एडमिशन कर लिया कि हाँ भाई इसका ओरिजिनल कॉपी है, इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट का ओरिजिनल कॉपी एग्जिस्ट करता है, उस केस में जहां पे पार्टीज ने एडमिट कर लिया तो वहां पे आप secondary evidence court of law में दे सकते हो। सी कह रहा है जहां पे मान लो ओरिजिनल कॉपी डिस्ट्रॉय हो गई या मान लो खो गई या बहुत साल पुरानी थी वो एकदम बेकार हो गया, कागज ही खत्म हो गया, उसका एग्जिस्टेंस ही नहीं रहा, राइट, तो उस केस में आप सेकेंडरी एविडेंस दे सकते हो। नाउ नेक्स्ट इज आपका डी, जहां पे कह रहा है कि ओरिजिनल जो है इजीली मूवेबल नहीं है, जहां पे आप इसको इजीली मूवेबल नहीं कर सकते ओरिजिनल को। जैसे कोई इंस्क्रिप्शंस हैं किसी वॉल पे हैं, अब वो वॉल तो लेके नहीं आओगे ना राइट कोर्ट में, तो वो इजीली मूवेबल नहीं है, तो उस केस में आप सेकेंडरी एविडेंस उस चीज का दे सकते हो। ई में कह रहा है जहां पे original is a public document, तो उस केस में आप सर्टिफाइड कॉपी दे सकते हो, पब्लिक डॉक्यूमेंट है वो, तो उसकी सर्टिफाइड कॉपी लेके आप कोर्ट में दे सकते हो। एफ में कह रहा है where the original of the document is of which a certified copy is permitted by the act, अगर उसके लिए उस कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसके लिए सर्टिफाइड कॉपी परमिटेड है एक्ट द्वारा, तो उस केस में आप जो है सर्टिफाइड कॉपी कोर्ट में दे सकते हो। और लास्टली कह रहा है जहां पे न्यूमरस अकाउंट है, ठीक है, जहां पे original consist of numerous account, बहुत सारे वॉल्यूमियस बुक है, कोई बहुत मोटी बुक है, राइट, उसमें पे किसी एक पेज पे किसी ने सिग्नेचर कर रखा है, तो जितना पार्ट आपका रिलेवेंट है आप उतना ही कोर्ट में प्रोड्यूस करोगे, वो वॉल्यूमियस बुक आप लाके नहीं दे सकते, नहीं दोगे कोर्ट में, जितना जरूरी है उतना आप लाके दे दोगे, राइट। तो ये सारी चीजें आप इन सारे केसेस में आप जो है सेकेंडरी एविडेंसेस दे सकते हो। अब देखो एक इंपॉर्टेंट चीज, उसके लास्ट पैराग्राफ सेक्शन 65 का last paragraph if you will see, yes, for primary evidence that means the original itself, ठीक है सरकार जी, प्राइमरी एविडेंस का मतलब होता है द ओरिजिनल कॉपी इटसेल्फ, ठीक है। अब देखो, अब इसका जो लास्ट पैराग्राफ है सेक्शन 65 का, अगर आप बेयर एक्ट में ध्यान से देखो तो ये कह रहा है ए, सी और डी के लिए। सी क्या है आपका? सी है जहां पे डिस्ट्रॉय हो गया है, ये तो हो गया रिटन एडमिशन, बी हो गया आपका रिटन एडमिशन, सी हो गया लॉस्ट और डिस्ट्रॉय, लॉस्ट और डिस्ट्रॉय, डी हो गया आपका, डी क्लॉज में है आपका जहां पे वो इजीली मूवेबल नहीं है, डी ई हो गया आपका जहां पे वो जो है आपका क्या कहते हैं पब्लिक डॉक्यूमेंट है, सर्टिफाइड कॉपी दे सकते हो। तो यहाँ पे देखो ए, सी और डी में, ए, ए में जहां पे एडवर्स के पास है, ठीक है, एडवर्स के, एडवर्स पार्टी के पास है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, उस केस में सी में जहां पे आपका डिस्ट्रॉय हो गया है, लॉस्ट हो गया है वो डॉक्यूमेंट, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, या फिर आपका डी जो बात करता है इजीली मूवेबल नहीं है, इन सारे केसेस में कोर्ट जो है किसी भी तरीके का सेकेंडरी एविडेंस अलाउ करता है। रही बात बी की, जो बात करता है रिटन एडमिशन की, कि पार्टीज ने एडमिट कर लिया है कि हाँ इसका ओरिजिनल एग्जिस्ट करता है, तो उस केस में दैट रिटन एडमिशन जहां पे वो रिटन में एडमिट कर रहा है कि हाँ इसका ओरिजिनल एग्जिस्ट करता है, that is admissible. In the case of E and F जहां पे सर्टिफाइड कॉपी है, तो उस केस में आपको कोर्ट के सामने सर्टिफाइड कॉपी ही रखनी होती है, उस केस में आपको सर्टिफाइड कॉपी ही रखनी होती है। लास्टली जो न्यूमरस अकाउंट है उसमें कह रहा है कि जनरल रिजल्ट उसका एग्जामिनेशन के बाद आपने जो है आ, किसी पर्सन ने उसको एग्जामिन कर लिया तो उसका जनरल रिजल्ट जो है सफिशिएंट है एज अ सेकेंडरी एविडेंस। तो ये है आपका सेक्शन 65 और ये इंपॉर्टेंट है। देखो मेंस के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है I would say, prelims के लिए सेक्शन नंबर ध्यान रखना और ये इसके क्लॉजेस ध्यान रखना कि इसमें क्या है। कभी कभी पूछ लेते हैं क्लॉजेस में कि कौन सा क्लॉज नहीं है, ठीक है, कौन से कौन से क्लॉजेस में आपका जो है अलाउड नहीं होगा। क्लियर? नाउ मूविंग अहेड, आगे देखो सेक्शन 65 हो गया। अब यहां से अपनी बेयर एक्ट में मार्क करते चलो कि कौन सा जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओनली एडमिशन होगा, एविडेंस की जरूरत नहीं है। प्रफुल्ल जी दोबारा पूछे, आप क्या पूछना चाहते हैं?
मैम 8 में एडमिशन एडमिसिबल है, इसका मीनिंग क्या हुआ? बी में जहां पे पार्टीज ने रिटन एडमिशन कर लिया, पार्टीज ने खुद से आपस में दूसरी पार्टी ने कह दिया कि हाँ भाई इसका ओरिजिनल एग्जिस्ट करता है, और उसको राइट, उसको एडमिट करके उसने कहीं लिख दिया कि हाँ भाई इस कागज पे लिख दिया कि हाँ भाई एग्जिस्ट करता है, मैं मान रहा हूँ कि एग्जिस्ट करता है दोनों पार्टी ने, ठीक है, तो वो रिटन एडमिशन आप कोर्ट में दिखा सकते हो, that can be used as secondary evidence. इसका ये मतलब हुआ, राइट। उसका ये मतलब वो जो जो रिटन एडमिशन होगा ना, जहाँ पे आप एडमिट करो, जिस कागज पे आप ये लिख रहे हो कि हाँ इसका ओरिजिनल एग्जिस्ट करता है, वो as an secondary evidence admissible होता है, राइट। तो वही सिर्फ वही जो रिटन एडमिशन है वो आपका एडमिसिबल माना जाएगा। Okay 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 Praful ji. Now moving ahead, अब देखो आगे के जो सेक्शंस हैं आपके जो Prelims के लिए इंपॉर्टेंट हैं, वो देखो आपका है एक, एक सेक्शन 67A, क्योंकि अब एग्जाम का ट्रेंड थोड़ा चेंज हो रहा है, तो मार्क कर लो इसको बेयर एक्ट में, प्रूफ ऑफ इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर, और ये कौन से ईयर से अमेंड हुआ था, 2009 में जो है ये ऐड किया गया था, इसको ध्यान में रखना, ठीक है। तो सेक्शन नंबर इसका बस इंपॉर्टेंट है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से, you can mark in your bare act कि कौन सा इंपॉर्टेंट है। तो इसका कौन सा ईयर है और ये क्या बात कर रहा है, proof as to electronic signature की बात करता है, तो उसको इसका जो हेड नोट है ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। नाउ 73A जो बात करता है proof of proof as to verification of digital signature, ठीक है। तो उस केस में आपका कौन वेरीफाई करता है, इसका जो क्लॉज ए और बी है जल्दी जल्दी देख लो एक बार कि क्या कह रहा है। In order to ascertain whether a digital signature is that of a person by whom it propose to have been affixed, the court में डायरेक्ट, किसको डायरेक्ट करेगा कोर्ट, दो लोगों को, that the person और द कंट्रोलर और certifying authority to produce the digital signature certificate, वो सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करे, और दूसरा any other person to apply the public key listed in the digital signature certificate and verify the digital signature purported to have been affixed by that person. तो यहाँ पे एक बार ये वर्ड जो है ना आपका डिजिटल, ये सर्टिफाइंग अथॉरिटी, ये पूछ लिया जाता है, और ये कौन से ईयर में अमेंड हुआ था और सेक्शन नंबर, और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें, क्लियर, और कुछ भी इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है। Give me a thumbs up अगर यहां तक सब कुछ क्लियर होगा तो। इलेक्ट्रॉनिक एंड डिजिटल सिग्नेचर में, सी इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल सिग्नेचर में देखो, डिजिटल सिग्नेचर इज, जैसे हम अपलोड करते हैं ना कोई डॉक्यूमेंट, तो उसमें हम डिजिटल सिग्नेचर एक सर्टिफाइड अथॉरिटी आपको सर्टिफाई करके देती है कि हाँ भाई ये आपका डिजिटल सिग्नेचर हो गया, right. Okay Aanchal Bajpai, okay okay जी अनुराग, उस पर भी आएंगे, उस पर भी आएंगे, ठीक है। हाँ section 65 A and B, I am sorry I just missed it out. Section 65 A and B आपका जो है Prelims पॉइंट की पॉइंट ऑफ व्यू के लिए क्या चीज इसमें इंपॉर्टेंट है कि एक गलती जो हम सब करते हैं कि एडमिसिबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स जो दे रखा है सेक्शन 65 ए और बी में, तो यहां पे देखो सेक्शन 65 बात कर रहा है special provision as to the evidence of electronic record, special provision की बात कर रहा है 65 ए, और 65 बी किसकी बात कर रहा है? सेक्शन 65 बात कर रहा है, बी बात कर रहा है आपकी एडमिसिबिलिटी की। तो हम क्या करते हैं, हमेशा ए को आंसर मार्क कराते हैं और हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है एग्जाम में। Majority of people, I am not talking about all, but then majority of people जो है ये गलती कर देते हैं। एडमिसिबिलिटी इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड की दे रखी है सेक्शन 65 बी में। Prelims के लिए आपको क्या जरूरी है आपको जानना, सेक्शन नंबर, एडमिसिबिलिटी और कौन से ईयर में आया था। Mains के पॉइंट ऑफ व्यू से I am not discussing here. तो Prelims के लिए आपको ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। सेक्शन नंबर, बस ये ध्यान रखना, ये एडमिसिबिलिटी सेक्शन 65 बी में दे रखी है, इतना ध्यान रखना, राइट। नाउ मूविंग अहेड, आगे देखो आप सेक्शन 74 जो बात करता है पब्लिक डॉक्यूमेंट्स और सेक्शन 75 जो बात करता है आपका प्राइवेट डॉक्यूमेंट्स। पब्लिक डॉक्यूमेंट्स में लिस्ट दे रखी है। एग्जाम Prelims में आपसे सिर्फ और सिर्फ सेक्शन नंबर पूछा जाएगा, अगर पूछा गया तो कि प्राइवेट डॉक्यूमेंट और पब्लिक डॉक्यूमेंट कहाँ पे दे रखा है, कौन से सेक्शन नंबर में दे रखा है। तो 74 एंड 75 रिस्पेक्टिवली आपको बात करता है पब्लिक डॉक्यूमेंट्स और प्राइवेट डॉक्यूमेंट्स की। और पब्लिक डॉक्यूमेंट्स के रिस्पेक्ट में बता रखा है कि certified copies of public document आप दे सकते हो प्रूफ करने के लिए कोर्ट में, वो पब्लिक डॉक्यूमेंट सेक्शन 76 में, राइट। तो यहाँ पे जो चीजें हैं, जो सेक्शन है, देखो ड्राई एरिया है ये Indian Evidence Act का, ये ड्राई एरिया है, इतना कुछ खास नहीं है। बट then आप एक बार जो मैं सेक्शंस बता रही हूँ, जो सेक्शन नंबर बता रही हूँ वो इंपॉर्टेंट है। रेस्ट ऐसा नहीं है कि आपको बहुत सारे ही सेक्शन देखने हैं, सारे ही सेक्शन पढ़ने हैं, एक बेयर रीडिंग ले लोगे, that is sufficient Prelims के लिए, राइट। Prelims के लिए सेक्शन 65, 65 ए और बी का ध्यान रखना कि बी में बात करी गई है आपकी एडमिसिबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड की। नाउ आगे देखो, अभी जो प्रिजम्पशन वाला एरिया है ना, देखो नो डाउट ड्राई है थोड़ा, ठीक है, ड्राई है। अब प्रिजम्पशन वाले एरिया के लिए एक नोट बना लो, एंड that note is आपका कि जो सेक्शन 79 से 79 से आपका 85 सी तक और साथ में 89, ये क्या है आपके शैल प्रिजम्पशन। क्लियर? सेक्शन 79 से 85 तक और साथ में सेक्शन 89 जो बात करता है एग्जीक्यूशन की, यहां पे कोर्ट प्रिज्यूम करती है शैल, ठीक है, शैल प्रिजम्पशन है। और आपका सेक्शन 86, सेक्शन 86 से आपका सेक्शन 88 ए तक और साथ में 90 और 90 ए, ये क्या है आपके मे प्रिजम्पशन है। ये ध्यान रखना, बस इस एरिया से ये चीज ध्यान रखना कि सेक्शन आपका 79 से 85 सी तक जो आपका शैल प्रिज्यूम माना जाता है, साथ में आपका 89 बी, और इधर सेक्शन 86 से 88 ए तक और साथ में 90 और 90 ए जो है आपका मे प्रिजम्पशन होता है। Now anyone can tell me Now anyone can tell me कि भाई यहाँ पे आपका शैल प्रिजम्पशन कौन सा है, रिवर्टेबल है, इरिवर्टेबल है, कौन सा प्रिजम्पशन है, प्रिजम्पशन ऑफ फैक्ट है, प्रिजम्पशन ऑफ लॉ है, कौन सी चीज है? एनीवन प्लीज आंसर कि कौन सा है ये presumption. Shall presumption presumption of fact है या लॉ है, और may presumption presumption of fact है या लॉ है, रिवर्टेबल है, इरिवर्टेबल है, क्या है? ठीक है, फटाफट बताओ कमेंट बॉक्स में कि क्या है ये, rebuttable presumption, irrebuttable presumption, presumption of law है या प्रिजम्पशन ऑफ फैक्ट है। पिछले सेशन में मैंने ये बताया है, पिछले सेशन में मैंने बताया है ये। Praveen ji hello. Anurag Ankur, why postmortem not a public document? देखो पोस्टमार्टम किसी पर्सन का है, वो पब्लिक डॉक्यूमेंट कैसे हो सकता है? प्रिजम्पशन ऑफ लॉ क्या चीज अनुराग, प्रिजम्पशन ऑफ लॉ क्या है, कौन सा प्रिजम्पशन ऑफ लॉ है आपका, शैल या may? Write it completely, shall या मे? देखो ये जो है आपका शैल, ये मैंने पिछले सेशन में बताया है आपको प्रिजम्पशन जब मैं पढ़ा रही थी तो उसमें मैंने बताया है presumption of law, presumption of fact क्या होता है, रिवर्टेबल और इरिवर्टेबल कौन सा प्रिजम्पशन होता है, right. Go and check out in the last session की that is presumption of law. Very nice, very nice Anurag, बहुत अच्छा। हाँ वो जो है ये है प्रिजम्पशन ऑफ लॉ और मे वाला जो है वो प्रिजम्पशन ऑफ फैक्ट है। This is rebuttable presumption and this is also rebuttable presumption. यहाँ पे कोर्ट बाउंड होती है, यहाँ पे कोर्ट का जो है डिस्क्रिशन होता है, राइट right? और एक होता है आपका irrebuttable presumption of law, that is also presumption of law, उसमें एक इरिवर्टेबल कैटेगरी आती है, that is conclusive proof. Right right, very nice Anurag, very nice. चलो आगे देखते हैं। अब आगे आपका जो है ये प्रिजम्पशन वाले एरिया से मैंने बताया शैल प्रिजम्पशन और मे प्रिजम्पशन ध्यान रखना। और एक इंपॉर्टेंट चीज जो आपसे एग्जाम में पूछी जाती है इस इस एरिया से, वो है आपका सेक्शन 90 और 90 ए। यहाँ पे सेक्शन 90 कुछ पुराने डॉक्यूमेंट के लिए 30 साल माना गया है और इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड की 30 साल अगर हो गए उस डॉक्यूमेंट को तो उसको आपका जो है वैलिड माना जाता है, ठीक है, उसका एग्जीक्यूशन वैलिड माना जाता है। यहाँ पे 90 ए में क्या रखा है, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड अगर 5 साल पुराना है तो वो जो है आपका ऑथेंटिक माना जाता है। मे प्रिजम्पशन है बट ये, ठीक है, it can be reverted, right. तो ये मे प्रिजम्पशन है आपका इन रिस्पेक्ट ऑफ 90 और 90 ए, Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है, जॉट इट डाउन, Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है ये area. Now now coming to section 91। अब देखो सेक्शन 91 और 92 नो डाउट आपका Mains के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है भाई, इसी को हम कहते हैं बेस्ट एविडेंस रूल। बट आपके Prelims के लिए इसमें क्या चीज इंपॉर्टेंट है वो देखने वाली बात है। Thank you Anurag, thank you. अब जो सेक्शन 90 है आपका, 91 और 92, 91 से लेके 100 तक इनफैक्ट जो पूरा एरिया है ये आपका, ये Mains के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, there is no denying fact in this. But हमें Prelims का भी देखना है क्योंकि Prelims भाई सबसे बड़ा हर्डल है, उसको पहले निकालना है, उसकी नैया पार करानी है पहले, उसके बाद ही हम Mains लिखेंगे। तो उसके लिए सेक्शन 91 में से क्या इंपॉर्टेंट है कि बेस्ट एविडेंस रूल माना जाता है, इसको बिल्कुल माना जाता है।
उसके अलावा सेक्शन 91 में क्या बात बताई कि मान लो कोई एविडेंस है in respect of contract, grant या डिस्पोजिशन, इसके रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पे कह रहा है जब भी एविडेंस की बात होगी इन तीनों की तो आपको डॉक्यूमेंट ही देना होगा, वही कॉन्ट्रैक्ट देना पड़ेगा, वही ग्रांट, वही डिस्पोजिशन के डॉक्यूमेंट जो हैं वही देने होंगे, डॉक्यूमेंट इटसेल्फ, और इस पे आप ओरल एविडेंस नहीं दे सकते। 91 में एक ही बात कही। अब 91 को एक बार पढ़ो ध्यान से, इसमें दो जो फर्स्ट पैरा है उसको दो में डिवाइड किया है हमने। देखो, when the terms of the contract, grant or disposition of, of the property have to be reduced in a document, अगर वो रिड्यूस्ड है आपके डॉक्यूमेंट के फॉर्म में, अगर वो ऑलरेडी आपने डॉक्यूमेंट के फॉर्म में रिड्यूस कर रखा है, and in all cases in which the matter is required by law to be reduced। अब यहाँ पे required by law to be reduced मतलब जहां पे कोई भी प्रॉपर्टी होती है आपकी, हमें पता है टीपीए में भी बता रखा है, रजिस्ट्रेशन एक्ट में भी बता रखा है कि अगर सौ रुपए से ऊपर की प्रॉपर्टी है तो उसमें क्या होना है, रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है। सौ रुपए से ऊपर की प्रॉपर्टी है, सेक्शन 17 में आपका डिस्पोजिशन मतलब किसी other kind of property, will हो गया आपका, वो है डिस्पोजिशन, राइट। अगर मान लो टीपीए और रजिस्ट्रेशन एक्ट में बता रखा है हमें कि सौ रुपए से की ऊपर प्रॉपर्टी है तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, तो यहाँ पे यही दो बाइफिकेशन कर रखी है कि जहां पे आपने रिड्यूस कर रखा है कोई डॉक्यूमेंट राइटिंग में, या जहां पे लॉ द्वारा आपसे कहा जा रहा है कि आप उसको रिड्यूस करो। लॉ द्वारा कैसे कहा जा रहा है कि मान लो सौ रुपए से ऊपर की प्रॉपर्टी है तो आपको उसको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, वरना फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस दे रखे हैं रजिस्ट्रेशन एक्ट में। Any one of you if you know कि कहाँ दे रखा है रजिस्ट्रेशन एक्ट में, प्लीज कमेंट करके बताओ कि कहाँ पे दे रखा है रजिस्ट्रेशन एक्ट में सौ रुपए से प्रॉपर्टी के ऊपर रजिस्ट्रेशन करानी है और अगर नहीं कराया तो क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, कोई आप कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बताया कि कोई आपको एविडेंस है इन रिस्पेक्ट ऑफ कोई कॉन्ट्रैक्ट, ग्रांट या डिस्पोजिशन, अगर आपने उसको रिड्यूस कर रखा है राइटिंग में या फिर आपसे लॉ द्वारा कहा जा रहा है कि आप उसको रिड्यूस करो राइटिंग में, तो वो डॉक्यूमेंट ही आपको एज एन एविडेंस प्रोड्यूस करना पड़ेगा before the court of law, before the court of law. तो अब यहाँ पे देखो, required by law, required by law to be reduced in the form of document, no evidence shall be given in proof of the terms of the contract, grant और disposition except the document itself, except the document itself. Very nice Anurag. Section 17 registration act की बात कर, जो बात करता है आपके कि आपको प्रॉपर्टी सौ रुपए से ऊपर की है तो उसको रजिस्टर कराना पड़ेगा, और उसके कॉन्सिक्वेंसेस कौन से सेक्शन में दे रखे हैं, अगर नहीं कराया रजिस्ट्रेशन वो भी बताएं, राइट। तो यहाँ पे section nine, come coming back to the section, यहाँ पे क्या कह रहा है कि डॉक्यूमेंट इटसेल्फ ही आपको प्रूव करना पड़ेगा और द सेकेंडरी एविडेंस, अगर सेकेंडरी एविडेंस अलाउड है, अगर आपके पास प्राइमरी एविडेंस नहीं है तो, राइट। अब इसके एक्सेप्शन है दो, दैट इज एक्सेप्शन वन जो बात करता है पब्लिक ऑफिसर की एक्सेप्शन वन जो बात करता है पब्लिक ऑफिसर की। अब इस रिस्पेक्ट में क्या कह रहा है, मान लो कोई पोस्ट है, ठीक है, उसकी अपॉइंटमेंट के लिए एक, आप उसका एक अपॉइंटमेंट लेटर है, अब उस पर ऑलरेडी कोई पर्सन अगर होल्ड कर रहा है ऑफिस, वो बैठ चुका है कुर्सी पे, तो उस केस में कोर्ट आपसे ये नहीं कहेगी क्योंकि वो ऑलरेडी होल्ड कर रहा है ऑफिस कि उसका रिटन अपॉइंटमेंट लाके दो, उसको प्रूफ करने की जरूरत नहीं है उस रिटन अपॉइंटमेंट से, राइट। नेक्स्ट एक्सेप्शन है विल के बारे में। अगर आपकी विल प्रोबेट कोर्ट से प्रूव हो चुकी है तो फिर आपको विल प्रूव करने की, अगर आपको डिक्लेयर हो गया है कि वो विल आपकी ऑथेंटिक है। अच्छा, प्रोबेट कोर्ट में कैसे होता है विल आपकी, जब जैसे विल आई, किसी ने आ, मेरे नाम पे एक कोठी कर दी, राइट, मेरे नाम पे एक कोठी कर दी, मजा ही आ जाए अगर कर दी तो, राइट। तो अगर मेरे नाम पे किसी ने विल में एक कोठी कर दी, एक पूरा घर कर दिया बड़ा सा, अब यहाँ पे वो बंदा मर गया तो उस विल की ऑथेंटिसिटी चेक होगी, तो प्रोबेट के कोर्ट में केस जाएगा, वहां पे कोर्ट जो है पार्टी से ऑब्जेक्शन लेगी, ऑब्जेक्शन हो गया, अगर ऑब्जेक्शन सेटल हो गया, अगर कोई रेज नहीं हुआ ऑब्जेक्शन तो मेरा ही हो गया घर, अगर ऑब्जेक्शन रेज हुआ है किसी पार्टी ने, किसी दूसरी पार्टी ने ऑब्जेक्शन रेज किया है, तो उस केस में ऑब्जेक्शन सेटल होने के बाद उस विल की ऑथेंटिसिटी डिसाइड हो जाती है और एक सर्टिफिकेट मिल जाता है प्रोबेट कोर्ट से। तो यहाँ पे यही बात कही है एक्सेप्शन टू में, will admitted to probate in India may be proof by probate. अगर विल एडमिट हो गया है प्रोबेट कोर्ट में तो जो प्रोबेट सर्टिफिकेट है उसी से प्रूफ हो सकता है वो will. Clear? Now moving ahead, आगे देखते हैं और इसके देखो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसके जो भी इलस्ट्रेशंस हैं वो एक बार गो थ्रू कर लेना, इंपॉर्टेंट है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब 92 में क्या बात कही, 92 में कहा एक छह प्रोविजोस दे दिए आपको, छह जो है एक्सेप्शन बना दिए जहां पे आप ओरल एविडेंस दे सकते हो, राइट। छह प्रोविजन बता दिए जहां पे आप कॉन्ट्रडिक्ट, ऐड, सब्ट्रैक्ट करने के लिए आप जो है एविडेंस दे सकते हो, सेक्शन 92 में बता दिया। अब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इलस्ट्रेशन इंपॉर्टेंट है, पहली चीज सारे इलस्ट्रेशंस को आपको गो थ्रू करना है, और दूसरा जो है इसके जो छह प्रोविजन जो प्रोवाइजो दे रखे हैं वो डिस्कस करते हैं। चलो, तो ये कह रहा है जहां पे भी कोई टर्म कॉन्ट्रैक्ट का, ग्रांट का या डिस्पोजिशन का जो ऑलरेडी मेंशन हो गया है सेक्शन 91 में, उसके आगे की बात हो रही है, जहां पे उसको पर्पस है आपको कॉन्ट्रडिक्ट करने का, वैरी करने का, ऐड करने का, सब्सट्रैक्ट करने का, और अगर ये प्रोविजंस हैं, ये कंडीशंस जो एक्सेप्शन में फॉल कर रहा है तो उस केस में आप ओरल एविडेंस दे सकते हो। पहला क्या कहता है, पहला सिंपल से कह रहा है कि any fact may be proved which would invalidate any document. अगर आपने कोई ओरल एग्रीमेंट कर रखा है, ठीक है, कोई ओरल कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है आपने, कोई ओरल कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है, उससे जो है कॉन्ट्रैक्ट की वैलिडिटी चैलेंज हो रही है, ठीक है। जैसे मान लो कि आपने कोई ओरल कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है जिसमें आप लीगैलिटी की बात कर रहे हो, ठीक है, आपने फ्रॉड करा है या फिर आपने क्या कहते हैं इंटिमिडेशन हुआ है, इलीगैलिटी है, वांट ऑफ ड्यू एग्जीक्यूशन है, इसके बेसिस पे आप ओरल एविडेंस देके उसको कॉन्ट्रडिक्ट कर सकते हो, ठीक है। दूसरा है आपका प्रोवाइजो टू जहां पे एग्जिस्टेंस है किसी सेपरेट ओरल एग्रीमेंट की as to any matter on which the document is silent. अगर वो पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट जो है उस मैटर पे साइलेंट है तो उस केस में आप ओरल एग्रीमेंट दे सकते हो। तीसरा कहता है कोई कंडीशन प्रेसिडेंट है, ठीक है। अब इसके लिए ना आप अपनी कोई भी, जैसे मैंने सीएमसीसीओ बताया सेकेंडरी एविडेंस के लिए, तो आप कोई भी अपना अपने अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए बना सकते हो कोई भी ऐसी सीरीज टाइप की कि भाई ये सीरीज हम इसको याद करने के लिए फॉलो करेंगे, राइट। अब देखो प्रोवाइजो थ्री कह रहा है कि there is existence of any separate oral agreement constituting a condition precedent. ये कोई ओरल एग्रीमेंट है जिसमें आपने कहा है कि इस एक कंडीशन प्रेसिडेंट उसमें रखी है आपने, to the attaching of any obligation under any such contract grant और डिस्पोजिशन, जो अटैच है आपके उस कॉन्ट्रैक्ट ग्रांट और डिस्पोजिशन से, उस केस में आप ओरल एविडेंस दे सकते हो। नेक्स्ट इज जहां पे आपका कोई अलग सा different distinct subsequent oral agreement है to rescind और modified any such contract grant और डिस्पोजिशन, जहां पे आपने कोई डिफरेंट कोई अलग से जो है एक डिस्टिंक्ट आपने अलग distinct distinct subsequent oral agreement कर रखा है जो आपका आ, क्या करता है, मॉडिफाई करता है, रिसाइंड करता है उस ग्रांट ग्रांट उस ग्रांट कॉन्ट्रैक्ट और डिस्पोजिशन को, तो उसमें आप ओरल एविडेंस दे सकते हो। प्रोवाइजो फाइव कहता है कोई यूसेज और कस्टम है तो आप ओरल एविडेंस दे सकते हो। और लास्ट कहता है any fact may be proved which shows in what manner the language of the document is related to the existing facts, तो उस केस में आप जो है ओरल एविडेंस दे सकते हो, राइट। देखो it is supplementary. Anurag, uh, what is the difference between section 91 and 92? 91 and 92 are supplementary in nature. 91 and 92 are supplementary in nature, ठीक है। ये जो है आपका uh, 91 और 92 जो है ना आपका वो ये इसमें कोई डिफरेंस क्या है, it is a continuation, it is a continuation. Bilateral documents और यूनिलैटरल डॉक्यूमेंट्स की बेसिकली एप्लीकेबिलिटी होती है। 92 जो है आपका दोनों पे लगता है, क्लियर। नाउ मूविंग अहेड, आगे देखो सेक्शन 93 से, अब देखो बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट, सेक्शन 93 देखो तो सेक्शन 93 से लेके आपका 100 तक बात करता है लेटेंट और पेटेंट एम्बिग्यूटीज की, ठीक है, लेटेंट और पेटेंट एम्बिग्यूटीज की बात करता है। अब सेक्शन 93 जो है यहाँ पे 93 से लेके 93, 94 और 95 बात करता है आपकी लेटेंट डिफेक्ट की, लेटेंट डिफेक्ट की, सॉरी पेटेंट डिफेक्ट की। 95 से लेके 100 तक, uh, 99 तक, 98 तक in fact that is latent defect.
डिफेक्ट और you can say ambiguities, ambiguities, right. तो देखो 93 में क्या कह रहा है कि अगर कोई भी डॉक्यूमेंट एम्बिगुअस है, मतलब क्लियर नहीं है, एम्बिगुअस मतलब क्लियर नहीं है, राइट, तो exclusion of evidence to explain और अमेंड एम्बिगुअस डॉक्यूमेंट, यहां पे आप एविडेंस नहीं दे सकते एक्सप्लेन करने के लिए या अमेंड करने के लिए कोई एम्बिगुअस डॉक्यूमेंट। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो पेटेंट डिफेक्ट क्या होता है, देखो लर्निंग के लिए कि कंफ्यूजन ना हो एग्जाम में लेटेंट और पेटेंट में, तो पेटेंट मतलब जो पहले से ही डिफेक्ट पता है, पहले से ही एम्बिग्यूटी पता है, तो that is what patent defect, patent ambiguity. Latent मतलब लेट से पता चल रहा है, बाद में पता चल रहा है, हिडन है वो डिफेक्ट, वो एम्बिग्यूटी हिडन है, दैट इज लेटेंट एम्बिग्यूटी। तो वो उस केस में आप एविडेंस दे सकते हो, बट इस केस में पेटेंट डिफेक्ट में आप एविडेंसेस नहीं दे सकते। हाँ, I have written 93 and 94 are the patent defect, right. अब देखो यहां पे 93 और 94 जहां पे आपको डिफेक्ट पहले से दिख रहा है, पेटेंट है वो, पी से देखो पहला और पी से पेटेंट, ये ऐसे रिकॉल कर सकते हो आप। पेटेंट मतलब जो पहले से ही पता चल रहा है डिफेक्ट है उस केस में, तो आप एविडेंस अप्लाई नहीं कर सकते। लेटेंट में बाद में वो जो एम्बिग्यूटी है वो बाद में पता चल रही है, later on you are getting get to know, you are able to identify कि यहाँ पे ये डिफेक्ट है, ये एम्बिग्यूटी है उस डॉक्यूमेंट में, तो उस केस में आप जो है एविडेंस दे सकते हो उस एम्बिग्यूटी को हटाने के लिए। क्लियर? उस केस में आप एविडेंस दे सकते हो उस एम्बिग्यूटी को हटाने के लिए। नाउ सेक्शन आपका जो 93 और 94 है उसका इलस्ट्रेशन देख लो। A agrees in writing to sell a horse to B in B for rupees 1000 और 1500। अब यहाँ पे आप एविडेंस नहीं दे सकते कि which अमाउंट ही इंटेंडेड, क्योंकि यहाँ पे on the face of it पहले से ही हमें डिफेक्ट दिख रहा है, एम्बिग्यूटी दिख रही है। सिमिलरली जहां पे ये बात होती है A sells to B by deed my estate at Rampur consisting 100 bighas, A has an estate containing 100 bighas, वो यहाँ पे कुछ और मतलब नहीं निकाल सकता, उसका ई स्टेट है तो वहां पे उसको एविडेंस नहीं देगा एम्बिग्यूटी को रिमूव करने के लिए। अब 95 में देखो जहां पे लेटेंट डिफेक्ट की बात होती है वहां पे आप सप्लाई कर सकते हो एविडेंस एम्बिग्यूटी को रिमूव करने के लिए। That is what A sells to B by deed my house in Calcutta. उसका कोई कैलकाटा में घर नहीं है, उसका घर जो है हावड़ा में है, तो यहाँ पे आप एविडेंस अप्लाई कर सकते हो कि भाई कौन सा, the facts may be prove to show that the deed related to the house of Howrah, वो हावड़ा वाले घर की बात कर रहा था। Clear? Similarly A agrees to sell B for rupees thousand my white horse, उसका उसने एग्री किया कि मैं जो है तुम्हें अपना सफेद घोड़ा हजार रुपए में दूंगा। अब यहाँ पे उसके पास दो सफेद घोड़े हैं, तो यहाँ पे एविडेंस दिया जा सकता, दिया जा सकता है कि कौन से सफेद घोड़े की बात हो रही थी। Clear? I hope it is clear. तो सिमिलरली आपका जो है सेक्शन 70, 97, 98 Prelims के लिए देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस और बस आपके इलस्ट्रेशंस आ सकते हैं। तो ये ध्यान रखना कि जो आपकी लेटेंट एम्बिग्यूटीज हैं, लेटेंट एम्बिग्यूटीज में आप एविडेंस दे सकते हो एम्बिग्यूटीज को रिमूव करने के लिए, but in the case of patent ambiguity आप जो है एविडेंस नहीं दे सकते क्योंकि पहले से ही एम्बिग्यूटी है। I hope it is clear. तो ये है आपका जो है टोटल सेक्शन, अ, 100 तक। यहाँ पे 100 में, अ, सेविंग क्लॉज है, ठीक है, और ये आपका इंपॉर्टेंट है, जो जो पार्ट आपका इंपॉर्टेंट है we have discussed it. So any doubt, uh, you can ask me. सारे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस जो मार्क कराए हैं वो Prelims के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, उनको ध्यान रखना। जो भी अमेंडेड सेक्शंस हैं आपके, जो ए क्लॉज ए है, 67 ए है, 73 ए है, कौन से ईयर से आया है ये ध्यान रखना। यूपी एपीओ का अभी रिसेंट एग्जाम हुआ था, उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आपके आए थे कि कौन से ईयर में उसको इंसर्ट किया गया है, राइट। तो ईयर आपका इंपॉर्टेंट है। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे जो हम अपना रैपिड रिविजन कर रहे हैं एक फॉर्म का, Indian Evidence Act का, उसमें सेक्शन आपका 101 से 136 तक आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। See this session gonna be very important, the reason being कि जो ये चैप्टर 7, 8, 9, 10, 11, 11 तो चलो मिसलेनियस है, but till 10 it is super most important topic, super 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 mega whatever you can say, mega ultra कुछ भी कह लो, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई ये सेक्शंस। इसमें से कुछ भी छोड़ के नहीं जा सकते, क्योंकि कोई भी एग्जाम हो ना आपका, कोई भी एग्जाम हो तो इन चैप्टरों से आप एक आध क्वेश्चन तो देखते ही देखते हो। तो हम जो है चैप्टर 7, चैप्टर 8, चैप्टर 9, इसमें से आपका कोई ड्राई एरिया नहीं है। द रीजन बीइंग कि जैसे अभी हमने देखा कि प्रिजम्पशन वाला ड्राई एरिया था तो उसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट था मैंने बता दिया, right. Thank you, thank you Deepti, thank you so much, stay blessed and always shine. चलो ठीक है, तो जो ये प्रिजम्पशन वाला एरिया था कि बहुत ड्राई है भाई, उसमें तो समझ में भी नहीं आता क्या पढ़े, जो इंपॉर्टेंट था Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको बताया। नाउ यहाँ पे कोई भी ड्राई एरिया नहीं है, I would say एक आध छोड़ के सेक्शन, अदरवाइज सारे सेक्शन इन चैप्टर्स के बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे आपका, अ, बर्डन ऑफ प्रूफ से, बीओपी से, I am writing it, uh, BOP here, ठीक है। बर्डन ऑफ प्रूफ से जो स्टार्ट होता है सेक्शन 101 से, राइट। लास्ट सेशन में हमने सेक्शन 100 तक कवर अप किया था, तो आज सेक्शन 101 से 136 तक will be covering it, right. तो भाई बर्डन ऑफ प्रूफ क्या होता है, समवन प्लीज टेल मी कि क्या आपके दिमाग में आता है जब ये बात आती है बर्डन ऑफ प्रूफ की। Uh, Deepti you can say, Asha you can say कि भाई बर्डन ऑफ प्रूफ से क्या समझ आता है, और, uh, कोई आप मुझे बता सकता है कि what is the difference between burden and proof, burden of proof में क्या डिफरेंस है? देखो भाई बर्डन ऑफ प्रूफ जो है आपका, इसका अगर आप चैप्टर का नाम देखोगे ना तो पार्ट 3 में आता है ये चीज, ठीक है, पार्ट 3 में कवर अप होता है ये, और चैप्टर 7, चैप्टर 7, राइट। तो पार्ट 3 का जो हेड नोट है वही कहता है production and effect of evidence, कि भाई क्या, क्या, क्या एविडेंस आप प्रोड्यूस कर रहे हो before the court of law और उसका क्या इफेक्ट है, राइट। तो चैप्टर 3 बात करता है आपके, अ, production and effect of evidence. Now burden of burden of proof क्या होता है? तो बर्डन एक ऐसी चीज हुई कि, अ, बर्डन ऑफ प्रूफ में आपका बर्डन किस पार्टी पे है उस पर्टिकुलर प्रूफ को, उस पर्टिकुलर एविडेंस को प्रूफ करने के लिए, राइट। तो ये बात करता है बर्डन ऑफ प्रूफ का क्या मतलब समझ में आया कि भाई कौन से बर्डन, कौन सी पार्टी के ऊपर बर्डन है जो ये प्रूफ करेगा कि whether this evidence, uh, exist और not before the court of law, whether this, uh, evidence is relevant और not before the court of law. Thank you, uh, thank you so much for the wish, thank you Steve, Steve highlighter, thank you so much, right. तो बर्डन ऑफ प्रूफ हमने पढ़ना है। उससे पहले देखो एक बार कि क्या डिफरेंस है आपका एविडेंस और प्रूफ में। एविडेंस और प्रूफ में क्या डिफरेंस है? एविडेंस मतलब कोई फैक्ट या कोई सब्सटेंस, राइट। उस फैक्ट या उस सब्सटेंस को आप जब उसका फाइनल रिजल्ट आता है तो वो क्या होता है? वो प्रूफ होता है। Evidence is what? Evidence is a fact, you can say a substance और substance that is fact, right. उस फैक्ट, उस एविडेंस को जब आप पूरी तरीके से प्रूफ कर देते हो, जब पूरी तरीके से प्रूफ कर देते हो, फाइनल रिजल्ट उस, उस फैक्ट और उस सब्सटेंस का क्या आता है? That is your proof. तो एंड यू कैन से और you can say the result is proof. Clear? तो एविडेंस और प्रूफ में ये बेसिक डिफरेंस होता है आपका। एविडेंस क्या चीज है? कोई भी सब्सटेंस या कोई फैक्ट, ठीक है, जिससे आप कोई चीज प्रूफ करते हो कोर्ट में, एंड द मोमेंट आप उसे before the court of law proof कर देते हो, that is your proof. Now उस चीज को, उस सब्सटेंस को, उस फैक्ट को प्रूफ करने का बर्डन किस पे है, ये बात होती है आपके सेक्शन 101 से स्टार्ट, कि भाई बर्डन ऑफ प्रूफ क्या होता है। Now if you will see the language which has been used in the your Bare Act, I would request everyone to have the Bare Act with you. I hope you might be carrying it right away. और आपके साथ एक पेंसिल और पेन भी होगा, राइट। तो 101 में क्या बताया, बर्डन ऑफ प्रूफ यहाँ कह रहा है कि whoever desire any court to give judgment as to any legal right or liability depend on the existence of fact which he assert must prove those facts exist. भाई यहाँ पे अगर मैं कोर्ट गई और मैंने कोई बात कही कि भाई मुझे ये, आ, मैं कोई बात कह रही हूँ जाके कोर्ट में, तो वो बात कहने के लिए मुझे ही प्रूफ देना पड़ेगा, ठीक है। तो बर्डन मेरे ऊपर ही आएगा। अगर मैं कोई भी बात कोर्ट में जाके कह रही हूँ और मैं चाहती हूँ कि कोर्ट मेरी इस बात पे यकीन करे या उस बात को माने, तो उस बात को प्रूफ करने का बर्डन किस पे आएगा? जिस पर्सन, जो पर्सन एजर्ट कर रहा है कोर्ट में जाके। That is what, that is, uh, your burden of proof. यहाँ पे जो बात करी, सिंपल सिंपल भाषा में समझो कि मैं गई कोर्ट का दरवाजा मैंने खटखटाया और मैंने कोर्ट से कहा भाई ऐसी ऐसी बात है, अब जो ये बात मैं कह रही हूं कोर्ट में, अगर मैंने अगर मैं ये चाहती हूं कि कोर्ट मेरी इस बात को सुन के मेरे फेवर में डिसीजन दे, तो बर्डन किस पे आएगा उस पर्टिकुलर फैक्ट को प्रूव करने का? जो बात ये बंदा एजर्ट कर रहा है उस पे आएगा बर्डन। क्लियर? तो this is burden of proof which is given under section 101 of Indian Evidence Act. Now important क्या है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से? सबसे पहले सेक्शन नंबर की बर्डन ऑफ प्रूफ ये कहां पे दे रखा है, और दूसरे इसके इलस्ट्रेशंस। इलस्ट्रेशंस एग्जाम में आपके Prelims एग्जाम में एज इट इज पूछ लिए जाते हैं, तो इसके इलस्ट्रेशंस आपके इंपॉर्टेंट है। नाउ बर्डन ऑफ प्रूफ आपका कभी भी शिफ्ट नहीं होता। It is always the onus of proof which shift. Burden of proof never shifts, ये बात ध्यान रखना। बर्डन ऑफ प्रूफ आपका कभी भी शिफ्ट नहीं होता, it is always the onus of proof जो आपका शिफ्ट होता है। So burden of proof never shifts, it's always the onus of proof जो आपका शिफ्ट होता है। जैसे कि मान लो मैं कोर्ट में गई, मैंने कोर्ट में एक फैक्ट के ऊपर एविडेंस दिया, मेरे ऊपर बर्डन था उस पर्टिकुलर फैक्ट को प्रूव करने का, मैंने उस पर एविडेंसेस दिए। नाउ मैंने एविडेंस दे दिए, अब प्लेंटिफ से बर्डन शिफ्ट हो जाएगा आपका डिफेंडेंट पे। This is what, this is onus of proof. यहाँ पे बर्डन जो है शिफ्ट हो गया डिफेंडेंट पे कि डिफेंडेंट जो है उसके डिफेंस में क्या एविडेंस दे रहा है, या उस बात को रिवर्ट करने के लिए क्या बात क्या कह रहा है, कि प्लेंटिफ ने कुछ एजर्ट किया उसको डिनाई करने के लिए क्या एविडेंस दे रहा है। तो अब उसको डिनाई करने के लिए जो एविडेंस दे रहा है, तो यहाँ पे बर्डन किस पे शिफ्ट हो गया, प्लेंटिफ से शिफ्ट हो गया आपके डिफेंडेंट को। And that is what, that is section 102। और कि अगर पार्टी ने एविडेंस नहीं दिए तो वो पार्टी क्या होगी, वो लूज कर जाएगी। मान लो प्रोसिक्यूशन साइड ने अपनी तरफ से एविडेंसेस दिए, अब यहाँ पे डिफेंस ने एविडेंस नहीं दिए तो प्रोसिक्यूशन तो ऐसे ही जीत गई, राइट। तो यहाँ पे जब प्रोसिक्यूशन ने अपने एविडेंसेस दे दिए तो अब बर्डन शिफ्ट हो जाता है डिफेंस साइड पे कि भाई डिफेंस आप अपनी अपनी तरफ से भी कुछ कहें, अपनी बात कहें अपनी कोर्ट के सामने, राइट। तो अगर यहाँ पे डिफेंस ने डिस्चार्ज नहीं किया बर्डन, तो यहाँ पे वो पार्टी लूज कर जाती है और वो पार्टी जिसने प्रोसिक्यूशन साइड जिसने आपके प्रॉपर एविडेंसेस दिए हैं वो जीत जाती है। तो this is what, this is your onus of proof कि अगर पार्टी ने डिस्चार्ज नहीं किया ओनस ऑफ प्रूफ तो वो लूज कर जाती है, और जिसने प्रॉपर प्रोसिक्यूशन ने जहां पे उसने बियॉन्ड रीजनेबल डाउट अगर प्रूफ किया है अपना केस तो वो पार्टी जीत जाती है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज ये है इसमें कि देखो सिविल आपका जो ये प्रूफ के रिस्पेक्ट में मैटर है ना, तो सिविल और क्रिमिनल लॉ में देखो प्रूफ के रिस्पेक्ट में मैग्नीट्यूड की अगर मैं बात करूं तो प्रूफ के रिस्पेक्ट में सिविल लॉ में किस चीज पे काम करता है, ये बात करता है preponderance of probability, preponderance of probability.
राइट। और ये प्रीपॉन्डरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी क्या होता है? प्रीपॉन्डरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी वो चीज होती है जैसे कि भाई जिसका पल्ला भारी वो जीत गया। तो सिविल सूट में जिसका भी पल्ला भारी होता है, जिसके पास ज्यादा पॉइंट्स होते हैं, वो जीत जाता है। प्रोबेबिलिटी पे यहाँ पे केस डिसाइड किया जाता है। मान लो प्लेंटिफ है, डिफेंडेंट है, प्लेंटिफ ने बहुत सारे एविडेंसेस दे दिए कोर्ट में, प्लेंटिफ जीत गया, डिफेंडेंट ने दे दिए तो डिफेंडेंट जीत गया। तो सिंपल सी भाषा में आपका ये प्रोबेबिलिटी वाला जो कंसेप्ट है वो ये कहता है कि जिसका भी पल्ला भारी होगा वो केस जीत जाएगा। बट क्रिमिनल लॉ में ऐसा नहीं होता। क्रिमिनल लॉ में यहां पे आपको गिल्ट प्रूफ करना होता है beyond the reasonable doubt, beyond the reasonable doubt. अब देखो क्रिमिनल लॉ में ना थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या आई वुड से कि यहां पे जो आपका ये बियॉन्ड रीजनेबल डाउट प्रूफ करना है, अगर जज साहब के दिमाग में एक पिंच बराबर ही और यू कैन से एक थोड़ा सा भी डाउट है ना कि नहीं एक्यूज ने ऑफेंस कमिट नहीं किया है, तो उस केस में उसको पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। हमारे यहाँ इंडियन, अ, जो, जो आपका क्रिमिनल जुरिस्प्रूडेंस है या क्रिमिनल सिस्टम है, जस्टिस सिस्टम है, इसमें 100 गुनेगार को जो है आप छोड़ दोगे, लेकिन एक जो है, अ, जो नॉर्मल इंसान है जिसने कोई ऑफेंस नहीं किया उसको पनिश नहीं करोगे। इस प्रिंसिपल पे काम करता है कि भाई हम जो है एक जो भी इंसान है जिसने कोई ऑफेंस कमिट नहीं किया उसको जो है पनिश नहीं करेंगे किसी भी हाल में, राइट। तो इसीलिए इस प्रिंसिपल पे काम करता है कि, अ, यहाँ पे क्रिमिनल लॉ में आपको प्रूफ करना होता है उसका दोष, उस पर्टिकुलर पर्सन का दोष बियॉन्ड द रीजनेबल डाउट, कि अगर थोड़ा सा भी डाउट है तो आप उसको पनिशमेंट नहीं दोगे। वेरी नाइस दीप्ति। हाँ, तो यहाँ पे देखो मैग्नीट्यूड में डिफरेंस है। सिविल लॉ में प्रूविंग, uh, ऑफ एविडेंस क्या है कि भाई अगर आपको इत-, इतने एविडेंस देने हैं, अगर, uh, प्रीपॉन्डरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी पे काम करता है, जिसका पल्ला भारी वो जीत जाएगा। क्रिमिनल, क्रिमिनल केस में क्या होता है, क्रिमिनल सूट आपका क्रिमिनल केसेस में यहाँ पे आपको प्रूव करना पड़ता है एक इंसान का गिल्ट बियॉन्ड रीजनेबल डाउट। तो इस केस में अगर जज के दिमाग में थोड़ा सा भी डाउट है तो वो जो है फिर उसको सजा नहीं देता है, राइट। चलो आगे देखते हैं। ये तो एक जनरल बात हो गई in respect of proof. Now section 103 क्या कह रहा है? आ, एक बात ध्यान रखना, हमेशा Prelims में हमेशा पूछ लिया जाता है कि आपका बर्डन ऑफ प्रूफ क्या शिफ्ट करता है। The answer to, to it is no, burden of proof never shift, it is the onus which shifts, right. Onus of proof आपका शिफ्ट होता है, बर्डन ऑफ प्रूफ कभी भी शिफ्ट नहीं होता, ये बात ध्यान रखना। नाउ अगर 103 पे आओ, सेक्शन 103, 103 जो burden of proof as to the particular fact कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि अगर मान लो मुझे कोई नॉलेज है किसी पर्टिकुलर फैक्ट के रिस्पेक्ट में, तो मुझे, मेरे ऊपर ही बर्डन आएगा उस पर्टिकुलर फैक्ट को के एविडेंस को देने का, ठीक है। अगर मैं कोर्ट में कह रही हूँ कि मुझे नॉलेज है किसी पर्टिकुलर फैक्ट के रिस्पेक्ट में, तो बर्डन किस पे आएगा उसको डिस्चार्ज करने का, जो भी, जो ये पर्सन एजर्ट कर रहा है कि उसको पता है वो particular fact. Now reading out the section 103 क्या कहता है, the burden of proof as to any particular facts, burden proof करने का किसी पर्टिकुलर फैक्ट का, lies on that person who wishes the court to believe in its existence. अब मैं कह रही हूं कि मेरे पास कोई, अ, मेरे को पता है कोई पर्टिकुलर फैक्ट और मैं चाहती हूं कि कोर्ट मेरे इस पर्टिकुलर फैक्ट पे यकीन करे, तो कोर्ट कैसे यकीन करेगा? जब मैं डिस्चार्ज करूंगी वो बर्डन ऑफ प्रूफ, राइट, जब मैं कोर्ट में प्रॉपर एविडेंसेस दूंगी in respect of that particular fact. तो यहाँ बर्डन किस पे आ गया उस पर्टिकुलर, अ, एविडेंस को प्रूव करने का? जो पर्सन एजर्ट कर रहा है कि उसको पता है पर्टिकुलर फैक्ट और वो चाहता है कि कोर्ट उसकी बात पे यकीन करे। I hope it is clear. Give me a thumbs up, uh, who all are connected here कि भाई समझ में आ रहा है यहाँ तक, ठीक है। बर्डन ऑफ प्रूफ का बेसिक चीज समझ में आ रही है। ओके दीप्ति, ओके चलो गुड। अब देखो यहाँ पे ये एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, section number, okay section number important है Prelims के लिए, पर्टिकुलर फैक्ट वाला कौन से में दे रखा है, and of course the illustration इसके इंपॉर्टेंट है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। नाउ 102 जो है ना आपका सेक्शन वन, uh, नॉट टू जो है ओनस ऑफ प्रूफ जिसकी बात करता है, उसको हम कहते हैं doctrine of, doctrine of confirmation by subsequent facts, confirmation by subsequent facts. तो कभी-कभी Prelims में पूछ लेता है कि कौन सा सेक्शन है जो बात करता है इस डॉक्ट्रिन की, तो अभी ही बेर एक्ट में नोट डाउन कर लेना। 102 जो है उसमें उस डॉक्ट्रिन, उसको हम ये वाली डॉक्ट्रिन भी कहते हैं आपका doctrine of confirmation by subsequent facts. Clear? तो please jot it down there only कि सेक्शन 102 को हम इस डॉक्ट्रिन के नाम से भी जानते हैं, that is doctrine of confirmation by subsequent facts. Now 104 section 101, 104 किसकी बात करता है? 104 वो बात करता है आपके burden of proving of, uh, proving fact to be proved to make evidence admissible. यहां पे देखो ये नोट ना हाईलाइट कर लो, मेकिंग एविडेंस एडमिसिबल। ऊपर वाला 103 क्या है जहां पे आप पर्टिकुलर फैक्ट को प्रूव करना चाहते हो, तो 104 में देखो यहां पे इस इलस्ट्रेशन से समझो, इसके कह रहा है कि ए चाहता है कि वो प्रूव करे डाइंग डिक्लेरेशन, uh, बाय बी, ठीक है। अब यहाँ पे उससे पहले, क्योंकि वो चाहता है उसका डाइंग डिक्लेरेशन कोर्ट में एडमिसिबल हो जाए, उससे पहले उसको क्या प्रूव करना पड़ेगा? उसको प्रूव करना पड़ेगा B's death. Very clear, very obvious. अगर वो चाहता है उसकी डाइंग डिक्लेरेशन जो है कोर्ट एडमिसिबल कर ले, एडमिट कर ले उसका वो एविडेंस डाइंग डिक्लेरेशन वाला, तो यहाँ पे उससे पहले उसको क्या प्रूव करना पड़ेगा? उसको प्रूव करना पड़ेगा बी की डेथ, राइट। तो यही बात करता है सेक्शन 104 आपका कि, uh, the burden of proving any fact necessary to be proved in order to enable the person to give evidence of any fact is on the person who wishes to give such evidence. ठीक है, उसी बर्डन में, uh, उसी पर्सन में बर्डन आता है जो ये बात कहता है। क्लियर? अगर वो चाहता है कि उसका एविडेंस जो डाइंग डिक्लेरेशन वाला एविडेंस है एडमिसिबल हो जाए कोर्ट ऑफ लॉ में, तो उसको ये प्रूव करना पड़ेगा उससे पहले अपने उस एविडेंस को एडमिसिबल करने के लिए before the court of law, उसके ऊपर ये बर्डन आएगा कि वो पहले ये प्रूव करे कि बी, अ, बी हैज डाइड या बी की डेथ उसको प्रूव करनी पड़ेगी before the court of law. Clear? Now moving ahead, 105 जो बात करता है burden of proving the that case of accused comes with an exception.
Thank you Ashish, thank you. ठीक है, तो वन, अ, वन नॉट फाइव क्या कहता है? वन नॉट फाइव कह रहा है आपका कि यहाँ पे बर्डन किस पे है कि उसका केस एक्सेप्शन में फॉल करता है। बहुत इंटरेस्टिंग, देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। और आई वुड से कि जब भी आंसर राइटिंग Mains में करो, एक, अ, रेफरेंस दे रही हूं मैं यहाँ पे, जब भी आंसर राइटिंग Mains में करो तो आप जो है जब भी जनरल डिफेंसेस वाला आईपीसी का आंसर लिखोगे ना, जनरल डिफेंसेस, तो हमेशा उसको रेड विद 105 करना Indian Evidence Act के, इस तरीके से आंसर फ्रेमिंग करना। ठीक है, general defences and along with section 6 of IPC, जहां पे जनरल, अ, डिफेंस की जो एक्सप्लेनेशन दे रखी है वहां पे, क्लियर, सेक्शन 6 और सेक्शन 7, ठीक है, एक्सप्लेनेशन और एक्सेप्शंस की बात करिए वहां पे, राइट। तो उस हिसाब से आप अपना आंसर फ्रेम करना, तो it will give an impact कि बच्चे को, एग्जामिनर को ये एक आइडिया जाएगा कि बच्चे को हर लॉ से इंटरलिंक करके आंसर लिखना आता है, राइट। तो एक रेफरेंस दिया मैंने Mains के आंसर राइटिंग के लिए कि भाई जनरल डिफेंसेस को जब भी लिखो ना तो यहाँ पे 105 Indian Evidence Act के साथ लिख सकते हो and it will give you an edge अलग दूसरे बच्चों से। चलो 105 क्या कह रहा है? Burden of proving that fact of accused comes with an exception when a person is accused an offence, जहां पे कोई पर्सन एक्यूज होता है किसी ऑफेंस के रिस्पेक्ट में, the burden of proving the existent circumstances bringing the case within any general exceptions of within of IPC or within any special exceptions or proviso contained in any part of the same code or in any law defining the offense is upon him, and the court shall presume the absence of such circumstances. अगर मान लो मैंने कोई ऑफेंस किया और मेरा वो ऑफेंस फॉल करता है एक्सेप्शन में, तो इस बात को प्रूव करने की बर्डन किस पे है? मुझ पे है। अगर सिंपल से एग्जांपल से समझो कि अगर मैंने कोई ऑफेंस किया है और वो पर्टिकुलर ऑफेंस जनरल डिफेंस में फॉल करता है आईपीसी के चैप्टर 4 में, या फिर किसी प्रोवाइजो में करता है, या किसी और स्पेशल एक्सेप्शंस में करता है, अगर उसमें फॉल कर रहा है मेरा ऑफेंस जो मैंने कमिट किया है, तो ये बात मुझे ही कोर्ट में प्रूव करनी पड़ेगी। अगर मैं प्रूव नहीं करूंगी तो कोर्ट तो ये प्रिज्यूम करके चलेगा कि कोई सर्कमस्टांसेस ऐसा एग्जिस्ट करता ही नहीं है। Clear? I hope it is clear. तो ये इतनी सी बेसिक सी बात बताई है आपके सेक्शन 105 में। इसके आप जो है इलस्ट्रेशंस देख लेना, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नाउ मूविंग अहेड 106 किसकी बात कर रहा है? Burden of proving fact specially within knowledge. अगर आपके नॉलेज में है, स्पेशली आपके ही नॉलेज में है, thank you Vishal, thank you, ठीक है, अगर आपकी ही नॉलेज में है तो यहाँ पे बर्डन किस पे होगा? आपके ऊपर होगा प्रूफ करने का। बहुत छोटी सिंपल सी बात बता रहा है यहाँ पे, ठीक है, कुछ भी मैथ्स नहीं लगानी, कुछ भी ऐसे रॉकेट साइंस नहीं है यहाँ पे, सिंपल सा है, आपको एज इट इज याद करके रखना है Prelims के लिए। सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है, क्या बात, इसके इलस्ट्रेशंस इंपॉर्टेंट है, ये दो चीजें इसकी सुपर इंपॉर्टेंट है इस एरिया से। नाउ Burden of proving facts, especially within knowledge. When any fact is especially within the knowledge of any person, the burden of proving that fact is upon him. Simple सा कि भाई अगर आपके पास वो आपके पास स्पेशल नॉलेज है इन दैट रिस्पेक्ट, तो बर्डन किस पे है उसको डिस्चार्ज करने का, आपके ऊपर है, क्योंकि you have that special knowledge. तो ये बहुत सिंपल सी बात है। Thank you Nadeem, thank you so much. ठीक है, चलो 107 क्या बात करता है? 107 जो है, अच्छा एक चीज इसमें इंपॉर्टेंट है 106 में, जहां ये स्पेशल नॉलेज वाली बात करी ना, तो उसमें जो एनी पर्सन है, that any person includes parties to the suit, जो भी पार्टीज हैं सूट के, ये जो एनी पर्सन सेक्शन 106 में यूज हुआ है, that includes parties to the suit. Clear? And this has to be read with section one, section 11 also, 11 जहां वो प्ली ऑफ एलिबी की बात करी थी, जो फैक्ट uh, को इनकंसिस्टेंट होता है या हाईली प्रोबेबल हाईली इम्प्रोबेबल कर देता है। Clear? Now moving ahead, section 107, 107 किसकी बात कर रहा है? 107 जो है आपकी बात कर रहा है burden of proving death of a person known to have been alive within 30 years. Clear? अब यहाँ पे जो आपका सेक्शन 107 है ना, ये एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है, 107, 108 एग्जाम में पूछ लेता है और कभी-कभी कंफ्यूजन भी हो जाता है। देखो ऊपर वाले में सेक्शन 107 में क्या बात कर रहा है, अलाइव विद इन 30 इयर्स की बात कर रहा है, अलाइव विद इन 30 इयर्स की बात कर रहा है। और 108 में क्या बात कर रहा है, जिसके बारे में आपने 7 साल से ज्यादा सुना ना हो, ठीक है, 7 साल से उसकी वेयर अबाउट्स ही ना पता हो। क्लियर? तो ये दोनों कंफ्यूजन पहले दूर रखना, एग्जाम में मोस्टली सारे बच्चे गलती करते हैं मार्क करने में सेक्शन। तो सेक्शन 107 30 साल वाले की बात कर रहा है, 108 7 साल वाले की बात कर रहा है। ये ऐसे एक ट्रिक बना के अपने दिमाग में रख लो। नाउ 107 जो है आपका, वो बेसिकली बात करता है कंटिन्यूएंस ऑफ लाइफ की, कंटिन्यूएंस ऑफ लाइफ की बात करता है सेक्शन 107, ठीक है, कंटिन्यूएंस ऑफ लाइफ। अब कैसे कंटिन्यूएंस ऑफ लाइफ की बात कर रहा है, अब इसका सेक्शन की लैंग्वेज देखो, ये कह रहा है when the question is whether a man is alive और dead and it is shown that he was alive within 30 years. Continuance of life की बात हो रही है, यहां पे ये शो हो रहा है कि वो अलाइव था within 30 years, within 30 years, right. The burden of proving that he is dead on the person who affirms it. अगर ये, अगर आपको ये, आप ये प्रूव करना चाहते हो कि वो मर गया है, दैट पर्सन डाइड, अगर आप ये बात प्रूव करना चाहते हो तो उसी पर्सन पे बर्डन है जो ये बात कह रहा है that he died. Clear? Otherwise क्या है, अदरवाइज Prelims के लिए भी ध्यान रखना, 107 को हम क्या कहते हैं, कंटिन्यूएंस ऑफ लाइफ कहते हैं, ठीक है। अगर मैं ये बात कोर्ट में कह रही हूं कि नहीं वो तो मर गया है, तो बर्डन किस पे है, मुझ पे है डिस्चार्ज करने का, that he died. Clear? Now 108 जो सेक्शन 108 है आपका, वो किसकी बात कर रहा है कि जहां पे आपने किसी पर्सन के बारे में सात साल से ज्यादा सुना नहीं है, ठीक है, उसके वेयर अबाउट्स आपको नहीं पता है, राइट। इन दैट केस देखो, provided that it is in continuation, see, provided that when the question is whether a man is alive और dead and it is proved that he has not been heard for seven years, उसके बारे में कोई अता पता नहीं है सात साल तक, ठीक है, सात साल से उसके बारे में कोई पता नहीं है, by those who would naturally have heard of him, भाई उसके रिश्तेदार, उसके घर वाले, माँ बाप, पति पत्नी, जो भी मतलब जो भी उसके रिश्तेदार हैं, क्लोज रिलेटिव्स हो गए उसके, उनको नेचुरली उनको पता होना चाहिए कि वो बंदा कहाँ है, उनको नहीं पता उसके उस पर्टिकुलर पर्सन के बारे में सात साल से। If he has been alive, the burden of proof that he is alive is shifted to the person who affirms it. अब यहाँ पे बात हो रही है कि अगर कोई पर्सन कह रहा है कि नहीं वो जिंदा है, उसके बारे में सात साल तक तो पता नहीं है। अब यहाँ पे अगर कोई पर्सन कह रहा है नहीं वो जिंदा है, तो जो पर्सन कह रहा है कि वो जिंदा है उसके ऊपर से, उसके ऊपर है बर्डन डिस्चार्ज करने का। Clear? I hope it is clear कि भाई जिस जो बंदा जिसके बारे में आपने सात साल के सात साल तक उसके बारे में किसी ने सुना नहीं, उसके relatives, close relatives, near by जो भी उसके रिश्तेदार हैं, घर वाले हैं, उन्होंने उसके बारे में सात साल से सुना नहीं। अब अगर कोई पर्सन ये कहता है दैट पर्सन इज अलाइव, तो उस पर्सन के ऊपर बर्डन है ये प्रूव करने का that he is alive. Clear? Now moving ahead, one not nine, जो burden of proof as to the relationship in case of partners, landlord and tenant, principal and agent. तो यहाँ पे बस इतनी सी बात है, जो असर्ट कर रहा है वो उस रिलेशनशिप में है, उसके ऊपर ही है बर्डन प्रूफ करने का। मूविंग अहेड 110 जो बात करता है burden of proof as to ownership, when the question is whether any person is owner of anything of which he is shown to be in possession, जिसके जिसके पोजेशन में वो चीज है और ये बात आ रही है कि वो ओनर है या नहीं है, in that case the burden of proving that he is not the owner is on the person who affirms that he is not the owner. ठीक है, तो यहाँ पे जो ये कह रहा है कि नहीं मेरे पास पोजेशन में चीज है, मैं कह रही हूँ मैं मैं इस चीज की ओनर हूँ, इस पेन की मैं ओनर हूँ। अब now you are saying no you are not the owner, ये पेन तुम्हारा नहीं है, तो burden burden is on you to prove that that I am not the owner of this pen. Clear? I hope it is clear. Now moving ahead, 111 is, is not so important. Uh, move, moving to 112. 112 देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बात करता है लेजिटिमेसी की, मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कह रहा है कि अगर मान लो हस्बैंड एंड वाइफ जो है लीगली वेडेड हैं, उनकी शादी हुई है, उनकी शादी के दौरान ड्यूरिंग मैरिज कोई बच्चा पैदा हुआ तो वो एक लेजिटिमेट बच्चा माना जाएगा, सिंपल सी बात। अगर मैरिज के डिसॉल्व होने के बाद within 280 days, within 280 days बच्चा पैदा हुआ है तो वो बच्चा भी लेजिटिमेट माना जाएगा। The mother should remain unmarried. ठीक है, the mother should remain, mother should remain unmarried, remain unmarried. Clear? अब देखो यहां पे दो कंडीशन समझ में आई। पहली क्या है, लॉफुल मैरिज, लॉफुल मैरिज, इसके कंटिन्यूएंस में बच्चा पैदा हुआ, बच्चा लेजिटिमेट बच्चा है। क्लियर? अगर डिसोल्यूशन के विद इन 280 डेज बच्चा पैदा हुआ, मदर रिमेन्स अनमैरिड, तो बच्चा क्या है, लेजिटिमेट बच्चा है और ये कंक्लूसिव प्रूफ मानता है कोर्ट। अनलेस, अब इस कंक्लूसिव प्रूफ को आप सिर्फ और सिर्फ रिवर्ट कर सकते हो जब हस्बैंड या वाइफ जो शो करेंगे कोई एक्सेस नहीं था। When the husband shows that there is no excess. Now I'll read out the language की प्रोविजन क्या है, प्रोविजन uh, का लैंग्वेज क्या है। The fact that any person was born during the continuance of valid marriage between him or uh, uh, between his mother and any man or within 280 days after dissolution, the mother remaining unmarried shall be the conclusive proof that he is the legitimate son of that man. ये माना जाएगा कि वो बच्चा जो है legitimate बच्चा है, unless unless it is shown that the party to the marriage had no access to each other at the time when he could have been begotten. ठीक है, जब उसने कंसीव किया था तो कोई एक्सेस नहीं था पार्टी का, कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ था उनके बीच में, कोई भी फिजिकल रिलेशन नहीं था उनके बीच में, और उस, उस टाइम पे अगर ये प्रूव कर देता है नॉन एक्सेस, तभी ये कंक्लूसिव प्रिजम्पशन का रिबर्टल होता है, अदरवाइज रिबर्टल नहीं होता है। अब over a span of time there are scientific developments हो रहे हैं जिसमें डीएनए के थ्रू जो है आप रिवर्ट कर सकते हो। ठीक है, तो बहुत सारे व्यूज आए इसमें कोर्ट के, and even in fact I have discuss that Nandlal case. In Nandlal case it was held that कि भाई डीएनए टेस्ट से आप रिवर्ट कर सकते हो conclusive presumption. Clear? Thank you Sushmita Sahu, thank you, thank you Shamistha, हाँ thank you so much dear, thank you. चलो ठीक है, तो यहाँ पे एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, 280 डेज इंपॉर्टेंट है, mother should remain unmarried is important. और क्या कीवर्ड्स हैं सेक्शन के कि भाई lawful wedded wife, lawful marriage होनी चाहिए, उसके कंटिन्यूस में बच्चा होना चाहिए, एक वो पॉइंट हो गया। एक दूसरा विद इन, अगर मैरिज डिसॉल्व हो गई है तो विद इन 280 डेज आपका जो है विद इन 280 डेज बच्चा पैदा हो गया है और women the mother remain unmarried. और साथ में इसको रिवर्ट कैसे कर सकते हो, आप उसको रिवर्ट कर सकते हो सिर्फ नॉन एक्सेस से एज पर सेक्शन 112, और साथ में इसको हम कंक्लूसिव प्रूफ मानते हैं। इतना सा इंपॉर्टेंट है आपका Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। Clear? Nothing more nothing less. ठीक, केस लॉ नंदलाल वाला केस लॉ इसमें, नंदलाल वाला केस है, लता लाल वर्सेस नंदलाल वर्सेस लता लाल वाला case. Clear? Now moving ahead, आपका section one not sorry one thirty one one three A, ये देखो इसमें इंपॉर्टेंट है, प्रिजम्पशन की बात कर रहा है in respect of abetment of suicide by women, by married women. ठीक है, एक बात ध्यान रखना, जो आपका 113 ए है that is may presumption, that is may presumption, और जो आपका 113 बी है that is shall presumption.
It is may presumption, it is shall presumption, prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जब भी कोई क्वेश्चन होता है whether the commission of suicide by a woman had been abetted by her husband और any relative of her husband, and it is shown that uh, the committed suicide within the period of 7 years of marriage, within the period of 7 साल, शादी के 7 साल के अंदर ऐसा हुआ है, and the husband or such relative had subjected her to cruelty, the court may presume, having regard to all the other circumstances of the case, that suicide has been abated by her husband or by such relative. ठीक है, तो सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है और दूसरा आपका मे प्रिज्यूम करता है कोर्ट, Prelims के लिए इतना इंपॉर्टेंट है। क्लियर? इसमें दूसरे में क्या कह रहा है, डाउरी डेथ के रिस्पेक्ट में कह रहा है, डाउरी डेथ में आपका शैल प्रिजम्पशन होता है कोर्ट का, सेक्शन नंबर शैल प्रिजम्पशन, ये इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए। क्लियर? 113 बी, अभी कौन से ईयर में इंसर्ट हुए थे ये भी इंपॉर्टेंट है। तो आपका जो है ये 113 ए जो है वो इंसर्ट हुआ था 1983 में, 1983 में, एंड this one was 1986। ठीक है, ये ईयर देख लेना यार, अब एग्जाम का ट्रेंड थोड़ा चेंज हो रहा है, ईयर्स भी पूछ लेते हैं कौन से ईयर में इंसर्ट किया गया था, तो ये अमेंडमेंट हुआ था आपके इस ईयर्स में। क्लियर? तो Prelims के लिए ज्यादा कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है इन सेक्शनों से। राइट नाउ मूविंग अहेड, एक सौ चौदह, एक सौ चौदह जो है जहां पे कोर्ट जो है प्रिज्यूम करता है एग्जिस्टेंस किसी सर्टेन फैक्ट्स की, तो इसमें सर्टेन फैक्ट्स में आपका सेक्शन 114 का क्लॉज बी इंपॉर्टेंट है, जहां पे वो अकम्प्लिस वाली बात होती है ना, accomplice is unworthy of credit, ये सुपर इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में हमने देखा है कई बार पूछ लेता है। Mains के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां पे आपका सेक्शन अकम्प्लिस वाला इसके साथ रिलेट करके आपसे पूछा जाता है कि कोई एंटीथीसिस है क्या इनके बीच में, राइट। तो Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट है। Prelims के लिए क्या चीज इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे अगेन सेक्शन 114 में मे प्रिजम्पशन है, जहां पे कोर्ट प्रिज्यूम करती है कुछ सर्टेन फैक्ट्स को। ठीक है, it is important, B clauses का इंपॉर्टेंट है, इलस्ट्रेशंस एक बार रीड आउट कर लेना एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। क्लियर? नाउ मूविंग अहेड, आपका सेक्शन 114, ये 114A, 114A, 114A जो है ये बात करता है in respect of presumption as to the absence of concern, absent of consent in certain prosecution of rape. Again यहाँ पे शैल प्रिजम्पशन है, शैल प्रिजम्पशन है, कौन से ईयर से अमेंड हुआ है that you need to remember कि कौन से ईयर से इसको अमेंड किया गया है, इट इज 2013 ईयर। ठीक है, तो ये दोनों चीजें इसमें इंपॉर्टेंट है, एब्सेंट कंसेंट की एब्सेंस के रिस्पेक्ट में बात करी गई है इसमें। ठीक है, और यहाँ पे शैल प्रिज्यूम करती है कोर्ट, क्लियर, शैल प्रिज्यूम करती है, ये इंपॉर्टेंट है आपके Prelims एग्जाम के लिए। नाउ मूविंग अहेड 115, now very important, estoppel, estoppel वाला पार्ट आता है। मूविंग अहेड टू ईस्टॉपल, देखो ईस्टॉपल क्या होता है, बेसिकली प्रिंसिपल ईस्टॉपल का बात करता है जहां पे मैंने आ, कोई एक्ट किया, मैंने कोई एक्ट या कोई रिप्रेजेंटेशन किया और मेरे उस एक्ट या रिप्रेजेंटेशन से किसी थर्ड पार्टी ने अपने पोजीशन को ऑल्टर कर लिया। मैंने उससे कहा कि ये जो बेयर एक्ट है ये मेरी है, बेशक मेरी नहीं भी हो, ठीक है, मैंने उसको ये बताया कि ये बेयर एक्ट मेरी है और उसने मे, ये मैंने एक्ट ऐसा किया, मैंने ऐसा रिप्रेजेंट किया उसके सामने, उस पर्सन ने अपनी पोजीशन को ऑल्टर कर लिया। अब मैं बाद में कहूँ ये मेरी बेयर एक्ट नहीं है तो this is not allowed, this is not allowed simply. अगर मैंने कोई एक्ट और रिप्रेजेंटेशन से कोई थर्ड पार्टी अपनी पोजीशन को ऑल्टर कर लेती है, उसके बाद I can not revert back. मैंने जो बात कही है, जो मैंने एक्ट और रिप्रेजेंटेशन किया है, मैं उसके लिए लाइबल होती हूँ। क्लियर? दिस इज ईस्टॉपल का प्रिंसिपल। ये दे रखा है आपका सेक्शन 115 से लेके 117 तक, ठीक है। ईस्टॉपल की बात करता है बेसिकली, 115 ईस्टॉपल की बात करता है, ठीक है। नाउ व्हाट इज इंपॉर्टेंट, कौन से केस से आया था? This was Pickard versus Caesar वाले केस से आया था, इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए। पिकर्ड वर्सेस सीजर वाले केस से आ, आया था ये प्रिंसिपल। और और इस एग्जाम एग्जाम के लिए और क्या चीज इंपॉर्टेंट है इसमें, सेक्शन नंबर ईस्टॉपल क्या होता है, मैंने बताया कि जैसे अगर आप रिप्रेजेंट करते हो किसी और पर्सन को, आपने कोई भी चीज रिप्रेजेंट करी, कोई ऐसा एक्शन किया या कोई रिप्रेजेंटेशन किया जिससे आपने पोजीशन ऑल्टर कर ली और आप उसके बाद आप रिवर्ट बैक नहीं कर सकते जो आपने कहा है उससे। Now you will be liable कि अगर मैंने कहा है मेरी बेयर एक्ट है तो now I will be liable कि ये मेरी ही बेयर एक्ट है। क्लियर? तो ये प्रिंसिपल है आपका ईस्टॉपल का। इसमें पिकर्ड वर्सेस सीजर से ये केस आया था। नाउ मूविंग अहेड, 116 जो बात करता है estoppel of tenant of और licensee of a person in possession, ठीक है। इसमें ध्यान रखना है इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात हुई है, ठीक है। If I read it out, no tenant of immovable property or person claiming through such tenant shall during the continuance of tenant, जब उनकी टीनेंसी चल रही होती है उस टाइम पे वो डिनाई नहीं कर सकते लैंडलॉर्ड का टाइटल। इतनी सी बात कही गई है यहाँ पे, और यहाँ पे इमूवेबल प्रॉपर्टी के रिस्पेक्ट में बात कही गई है, ये ध्यान रखना। नाउ सेक्शन 117 जो है, आप सिर्फ सेक्शन लैंग्वेज देख सकते हो नॉर्मली, उसका हेड नोट पढ़ लेना, वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। Estoppel of acceptor of bill of exchange, bailee and licensee. Clear? I hope it is clear. Give me a thumbs up अगर ईस्टॉपल वाला पार्ट क्लियर हो गया तो। Give me a thumbs up अगर समझ में आया यहाँ तक ईस्टॉपल वाला एग्जाम के लिए क्या चीज इंपॉर्टेंट है। चलो नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट इज आपका uh, 118 जो बात करता है हु मे टेस्टिफाई। तो यहाँ पे जनरल रूल क्या है कि कोई भी टेस्टिफाई कर सकता है। Clear? All person are competent to testify. Thank you Deepti, okay cool, ठीक है। तो 118 जो बात करता है हु मे टेस्टिफाई, तो यहाँ पे सारे पर्सन जो है कंपिटेंट है टेस्टिफाई करने के लिए। टेस्टिफाई मतलब कोर्ट में आके टेस्टिमनी देने के एज अ विटनेस, ठीक है, क्योंकि now we have shifted to chapter 9 जो बात करता है आपके विटनेसेस की, तो यहाँ पे विटनेस का जिक्र होगा। तो यहाँ पे बात हो रहा है कि कौन कौन पर्सन कंपिटेंट है टेस्टिफाई करने के लिए। तो एक जनरल रूल है कि सबको कंपिटेंट है टेस्टिफाई करने के लिए, अनलेस द कोर्ट कंसिडर, जब तक कोर्ट को ऐसा नहीं लगता कि they are prevented from understanding the question put to them and giving them an rational answer for the same. मतलब हाँ, very nice, very good Deepti, chapter 9। अब यहाँ पे कह रहा है कि अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि इनसे जो मैं क्वेश्चन पूछूँगा इन्हें समझ में नहीं आएगा, ठीक है, they are not in that capacity कि इनको समझ में आए वो क्वेश्चन और उसका वो रैशनल आंसर दे। अदरवाइज जनरली सब लोग कॉम्पिटेंट है, हर कोई कॉम्पिटेंट है टेस्टिफाई करने के लिए। अगर कोर्ट को लगता है कि इनसे मैंने क्वेश्चन पूछा है, इन्हें क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा, owing to what factors, owing to factors like आपका extreme old age, disease, whether of body और माइंड, टेंडर ईयर्स और any other cause of same kind. अगर इसकी वजह से इनसे जो क्वेश्चन पूछे जाएँगे इनको समझ में नहीं आएगा तो फिर वो टेस्टिफाई नहीं कर सकते, वो कॉम्पिटेंट नहीं है टेस्टिफाई करने के लिए। Otherwise as a general rule all persons are competent to testify. Now tender years मतलब छोटे बच्चे, 3 साल के, 2 साल के, 5 साल के, बट देयर आर केसेस जहाँ पे कोर्ट ने अगर उनसे क्वेश्चन पूछा, एक टेस्ट रखा रीजनेबिलिटी का, एक टेस्ट रखा यहाँ पे, आ, उस, उस टेस्ट में बताया कि अगर उससे नॉर्मली क्वेश्चंस पूछे जाएँगे कि what is your father name, what is your mother name, where do you live, इस तरीके से क्वेश्चन उससे जो पूछे जा रहे हैं उसको समझ में आ रहा है, वो रैशनल आंसर दे रहा है, बच्चा भी दे रहा है, तो उसकी टेस्टिमनी भी मानी गई। तो यहाँ पे ये ध्यान में रखना है कि कोर्ट को ये लगना चाहिए कि उससे जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसको समझ में नहीं आ रहा है, वो उस क्वेश्चनों का रैशनल आंसर नहीं दे सकता, तो तो फिर वो कॉम्पिटेंट नहीं है। अदरवाइज सब कोई कॉम्पिटेंट है टेस्टिफाई करने के लिए before the court of law. Clear? Now moving ahead, section 119 जो बात करता है डम विटनेस की। अब यहाँ से जो क्वेश्चन आता है आपका, आई टेल you कि कौन सा एग्जैक्ट क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में। At the same time witness unable to communicate verbally, जो विटनेसेस आपके कम्युनिकेट नहीं कर सकते वर्बली, उसके रिस्पेक्ट में बताया। अब witness who is unable to speak may give evidence in any other manner in which he can make intelligible. ठीक है, जिस जिस तरीके से वो समझा पाए उस तरीके से वो समझा सकते हैं। मे एज बाय राइटिंग और बाय साइन, राइट राइटिंग से, ठीक है, राइटिंग से दे सकते हैं वो एविडेंसेस या फिर साइन से, बस वो कोर्ट को समझा दे, ठीक है, अपनी तरफ से समझा दे जिस भी तरीके से वो समझ में वो समझा सकते हैं कोर्ट में, तो फिर वो उस तरीके से टेस्टिफाई कर सकते हैं। But such writing must be written and sign must be made in open court. अब ये जो होना है ये होना है इन दी ओपन कोर्ट, सबके सामने, राइट right? और इसके इन विटनेसेस को हम क्या मानते हैं, इन एविडेंसेस को क्या मानते हैं जो ये टेस्टिफाई करते हैं, इसको हम मानते हैं आपका ओरल एविडेंस। और ये जो है आपका वीडियोग्राफ होना भी जरूरी है। तो what is important prelims के लिए कि पूछा जाता है कि ये एविडेंस इनका ओरल एविडेंस होता है या डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होता है, ये इनका कंसिडर किया जाता है ओरल एविडेंस। Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ओरल एविडेंस कहा जाता है। और इस सेक्शन से आपका सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है, डम विटनेस कहाँ पे दे रखा है, बस इतनी सी बात कही है यहाँ पे। Evidence given shall be deemed to be an oral evidence. जो एविडेंस यहाँ पे राइटिंग या सिग्नेचर के फॉर्म में दे रहे हैं, इसको हम क्या कंसिडर करेंगे, आपका ओरल एविडेंस कंसिडर करेंगे। Provided that if the witnesses is unable to communicate verbally, the court shall take the assistance of interpreter or special educator in recording the statement and such statement shall be videographed. यहाँ पे वो हेल्प ले सकते हैं इंटरप्रिटेटर्स की, जो इंटरप्रिटेट करेंगे उसको, या फिर किसी स्पेशल एजुकेटर्स की। Clear? I hope it is clear कि भाई डम विटनेस दे रखा है एग्जाम के लिए, ये ओरल विटनेस वाली बात जो है आपकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ मूविंग अहेड 120 जहां कह रहा है parties to the civil suit और their wives and their wives and और हस्बैंड, हस्बैंड और wife of person under criminal trial. यहाँ कह रहा है कि हस्बैंड और वाइफ दोनों जो है पार्टीज हो सकती हैं 120 में। 121 में कह रहा है जजेस एंड मजिस्ट्रेट। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी जज या किसी भी मजिस्ट्रेट को आप कंपेल नहीं कर सकते, ठीक है, आप कंपेल नहीं कर सकते आंसर करने के लिए किसी भी क्वेश्चन को, अनलेस जब तक कोई उनके सुपीरियर अथॉरिटी उनसे ना कहे, ठीक है, अदरवाइज आप उन्हें कंपेल नहीं कर सकते, बट उनके सामने हुई चीजों पे आप उनसे क्वेश्चन पूछ सकते हो। क्लियर? नाउ नो जज और magistrate shall accept the special order of some court to which he is subordinate be compelled to answer any question of his own conduct. उनकी कंडक्ट पे आप क्वेश्चंस नहीं पूछ सकते एज सच जज और मजिस्ट्रेट और as anything which came to his knowledge in the court as judge or a magistrate, but he may be examined as to other matters which occurred in his presence while he was doing so. ठीक है, उनके सामने कोई चीज हुई उस पर आप पूछ सकते हो क्वेश्चन, अदरवाइज उनके कंडक्ट पे, उनके नॉलेज में कोई बात कहाँ से आई वो उस पर आप कंपेल नहीं कर सकते, एक्सेप्ट कोई सुपीरियर अथॉरिटी जिससे वो सबॉर्डिनेट हो वो उनको ना कहें। Clear? I hope it is clear. Section number is important. Very nice Deepti, very nice. ठीक है, otherwise section number is important from this area. Now section 112 जो बात करता है कम्युनिकेशन ड्यूरिंग मैरिज, Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट है, Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है। सेक्शन नंबर ये प्रिविलेजेस, प्रिविलेज कम्युनिकेशंस की बात कर रहा है ये, तो यहाँ पे 122 में कह रहा है कम्युनिकेशन ड्यूरिंग मैरिज, इस केस में यहाँ पे कह रहा है कि कोई भी पर्सन जो मैरिड uh, है, ठीक है, तो ड्यूरिंग मैरिज उन्होंने कोई भी कम्युनिकेशन करी है तो वो प्रिविलेज रहती है, वो कोर्ट ऑफ लॉ में आप अलाउ नहीं है उसको देने के लिए। But at the same time इसके कुछ एक्सेप्शन हैं, वो एक्सेप्शन है अगर कंसेंट से दिया है तो आप दे सकते हो, एक एक पार्टी दूसरे पार्टी को प्रोसिक्यूट कर रही है तो उस टाइम पे आप एविडेंस दे सकते हो। अदरवाइज ड्यूरिंग मैरिज, अगर शादी के दौरान, शादी जब चल रही थी उनकी, तो उन्होंने कोई भी कम्युनिकेशन आपस में करी है तो that is a privilege communication, वो आप कोर्ट में नहीं लाओगे, उसको कोर्ट के कोर्ट में उस मैटर को घसीटा नहीं जाएगा, क्योंकि ये एक पर्सनल मैटर है। हस्बैंड और वाइफ का एक बहुत अच्छा रिश्ता होता है, ठीक है, उसकी सेंसिटिविटी को मेंटेन करने के लिए ये प्रोविजन हमने इनकॉर्पोरेट किया था अपने Indian Evidence Act में। और यहाँ पे कहा गया है कि ड्यूरिंग मैरिज, मैरिज डिसॉल्व होने के बाद अगर कोई कम्युनिकेशन करिए तो that is not protected. The only communication that is protected is कि जो ड्यूरिंग मैरिज उन्होंने कम्युनिकेशन करी है। क्लियर? नाउ मूविंग अहेड, आपका सेक्शन वन, वन वन थ्री जो बात करता है evidence as to the affairs of the state, यहाँ पे no one shall be permitted to give any evidence derived from unpublished unpublished official record.
records. अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि in respect of affairs of state, ठीक है, कोई भी पर्सन जो है परमिटेड नहीं है एविडेंस देने के लिए जो अनपब्लिश्ड रिकॉर्ड से हैं, एक्सेप्ट जब आप उसकी परमिशन ले लेते हो हेड से, उस जो भी रिकॉर्ड, जो भी रिकॉर्ड जिनके पास भी है उस हेड ऑफ द डिपार्टमेंट से अगर आप परमिशन ले लेते हो तो, तो ठीक है, otherwise you are not suppose to give evidence in respect of unpublished official record except with the permission of the officer at the head of the department concern who shall give और withhold such permission as it thinks fit. Clear? Now 124 जो बात करता है ऑफिशियल कम्युनिकेशन की, इसमें सेक्शन नंबर ही पूछ लेते हैं आपका। 125 information as to the commission of offence, यहाँ पे कह रहा है कि कोई भी मजिस्ट्रेट और police officer shall be compelled to say when hence he got any information. यहाँ पे आप किसी भी मजिस्ट्रेट और पुलिस ऑफिसर को जो है या रेवेन्यू ऑफिसर को आप यहाँ पे कंपेल नहीं करोगे बताने के लिए उसके पास नॉलेज कहाँ से आई, you can not compel him to tell कि उसके पास कहाँ से नॉलेज आई। क्लियर? तो तीन लोग हैं इसमें, पुलिस ऑफिसर, मजिस्ट्रेट और रेवेन्यू ऑफिसर, ध्यान रखना। क्लियर? 126 में कहता है प्रोफेशनल कम्युनिकेशन, अगर आपने अपने लॉयर से, वकील से, बैरिस्टर से कोई भी अपने आपने बात बताई जाके कोई ऑफेंस के बारे में बताया, उससे उसके साथ डील, एक ट्रस्ट दिखाया, उस पर कॉन्फिडेंस दिखाया, उसको अपना सारा मसला बताया, तो यहाँ पे जो भी कम्युनिकेशन हुई है क्लाइंट और लॉयर के बीच में, that is a privilege communication, वो जो है कोर्ट में डिस्क्लोज नहीं करता है लॉयर। क्लियर? बट अगेन यहाँ पे उस चीज की बात कर रहा है, इसमें भी एक एक्सेप्शन दे रखा है जहां पे वो ये बात कहता है कि जहां पे कोई कम्युनिकेशन जो है वो की गई है किसी in furtherance of any legal purpose, illegal purpose, right, any fact observed by the barrister, pleader, attorney or vakil in the course of his employment as such showing that any crime or fraud has been committed since the commencement of his employment, right. तो यहाँ पे ध्यान रखना कि वैसे जो भी आप कम्युनिकेशन करते हो, जो भी ट्रस्ट दिखाते हो आप अपने वकील पे, लॉयर पे, एडवोकेट पे, बैरिस्टर पे, तो कोई भी आप जो है उस पर कॉन्फिडेंस ट्रस्ट पोस्ट करते हो तो दैट इज प्रोटेक्टेड। आप जो भी उससे शेयर करते हो सब कुछ प्रोटेक्टेड रहता है। लेकिन अगर उसको लगता है कि आ, किसी इलीगल पर्पज के लिए जाने वाला है तो उस केस में वो चीज़ प्रोटेक्टेड नहीं रहती है। क्लियर? तो इसके लिए सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है, इलस्ट्रेशंस इसके इंपॉर्टेंट है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये इंपॉर्टेंट है। इलस्ट्रेशंस एक बार देख लेना, एज इट इज एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। Now moving ahead, section uh, one not uh, 128, sorry, privilege not to be waived by voluntary evidences. Now these are the topics जहाँ से आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं बनते हैं, यहाँ से Mains के क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं जहाँ प्रोडक्शन ऑफ एविडेंस होता है। ठीक है, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट 132 है, दैट इज सेक्शन नंबर पहले कि witness not excuse from answering on the ground that he will criminate. यहाँ पे क्या कह रहा है सेक्शन 132 कि विटनेस को नहीं छोड़ा जाएगा इस ग्राउंड पे कि भाई उसको क्रिमिनेट कर देंगे। बस यहाँ पे आप उसको अरेस्ट नहीं कर सकते, क्लियर, यहाँ उसके खिलाफ कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं होती है, बट अगर वो फॉल्स एविडेंस देगा तो उसके खिलाफ जो है उसको पनिशमेंट मिलेगी आईपीसी में सेक्शन 192 के अंदर। क्लियर? तो ये चीज इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 132 के हेड नोट इंपॉर्टेंट है कि आप जो है विटनेस को एक्सक्यूज नहीं करोगे इस ग्राउंड पे क्योंकि वो उसको इंक्रिमिनेट करेगा, Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लियर? सेक्शन 133 जो बात करता है अकम्प्लिस की, नाउ अगेन इंपॉर्टेंट Prelims के लिए भी Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट है आपका।
Very good evening Bharti. Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है, Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अकम्प्लिस कहाँ पे डिफाइन कर रखा है एंड what is accomplice. वहाँ पे सब लोग, मान लो चार पांच लोग हैं, हम चार पांच लोग जो है मिलके कोई ऑफेंस कर रहे हैं, now one of them out of them जो है वो दूसरों के खिलाफ एविडेंस दे रहा है, दिस इज बीइंग अकम्प्लिस। ठीक है, तो यहाँ पे an accomplice shall be a competent witness, इसको कंपिटेंट विटनेस मानते हैं against the accused person, and a conviction is not illegal merely because it proceeds upon the uncorroborated testimony of an accomplice. ठीक है, तो यहाँ पे ये ध्यान रखना कि अकम्प्लिस कहाँ पे दे रखा है, सेक्शन 133 में दे रखा है, इसकी ये डेफिनेशन है और बाकी इससे कुछ भी नहीं पूछा जाता। क्लियर? बस Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से, Mains के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको हम रेड करते हैं सेक्शन 114 के क्लॉज बी के साथ। Clear? Now moving ahead, accomplice का एक Dagdu versus state of Maharashtra वाला इंपॉर्टेंट केस है, वो भी देख लेना, वो भी इंपॉर्टेंट केस है। नाउ मूविंग अहेड, सेक्शन 134 जो बात करता है नंबर ऑफ विटनेसेस की, तो यहाँ पे Indian Evidence Act में ये नहीं बता रखा कि भाई कितने नंबर ऑफ विटनेस आप लेकर आओगे कोर्ट में, कितने भी नंबर आप ला सकते हो। तो there is no particular number decided for कि भाई कितने नंबर ऑफ पर्टिकुलर विटनेस आप अलाउ करोगे। सो लेट्स बिगिन। देखो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे सेक्शन 135 से लेके 130, 167 तक and will be completing the entire act in today's session. और लास्ट में हम देखेंगे कि क्या इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं आपके इस पूरे Indian Evidence Act में सारे टॉपिक से, और कुछ एमसीक्यू सॉल्व करेंगे और क्या अप्रोच रखनी चाहिए हमें एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए वो देखेंगे, राइट। चलो सेक्शन 135 ऑनवर्ड्स जो है बात करता है आपके जो चैप्टर 10 है वो बात करता है आपके एग्जामिनेशन ऑफ विटनेसेस की। तो चैप्टर 10 इंपॉर्टेंट है। चैप्टर 10 किसकी बात कर रहा है? एग्जामिनेशन ऑफ विटनेस की। I have told you in the last session also, chapter 7 हो गया, 8, 9, 10, 11, ये सारा जो है आपका इंपॉर्टेंट एरिया है। इसमें जो है कोई भी State Judiciary का एग्जाम हो आपसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, राइट। तो ऐसा नहीं है कि ये एरिया बहुत ड्राई है जैसे प्रिजम्पशन वाले एरियाज थे आपके 79 से लेके 89 तक, ऐसा नहीं है। यहाँ पे सारा जो भी सेक्शंस हैं, जो भी चैप्टर 7 से लेके चैप्टर 10 तक आते हैं, वो आपके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। क्लियर? नाउ तो सेक्शन 135 किसकी बात करता है? सेक्शन 135 बात कर रहा है order and protection of witnesses की। तो यहाँ पे बताया सेक्शन 135 में एक छोटी सी डिक्लेरेशन करी गई कि इनको इस तरीके से रेगुलेट किया जाएगा जैसे लॉ बता रहा है as per CPC and CrPC civil और क्रिमिनल मैटर्स में, और अगर ऐसा नहीं है तो डिस्क्रिप्शन ऑफ द कोर्ट पे डिसाइड होगा कि क्या ऑर्डर और क्या uh, इनका सीक्वेंस रहेगा, क्या ऑर्डर और कैसे प्रोड्यूस होंगे आपके विटनेसेस एग्जामिनेशन के लिए, राइट। सेक्शन 136 पे आओ तो सेक्शन 136 बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपका, Mains के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Prelims के लिए क्या चीज उसमें इंपॉर्टेंट है?
दैट इज कि भाई जजेस जो है क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे इस रिस्पेक्ट में कि पहले आप जो है पार्टी जो प्रोड्यूस कर रही है evidence before the court of law, तो पार्टी से पूछ सकते हैं आप ये बताओ कि पहले कि ये कैसे रेलिवेंट है, ये पर्टिकुलर एविडेंस कैसे रेलिवेंट है, पहले ये बताओ। और इस बात पे अगर कोर्ट को लगता है कि रेलिवेंट है तो अलाउ कर देती है, एडमिसिबल कर लेती है वो एविडेंस। और अगर कोर्ट को लगता है दैट फैक्ट और that evidence which the party is proposing that is not relevant, irrelevant है, तो उसको वहीं पे देन एंड नाउ वहां पे उसको रिजेक्ट कर देती है। Clear? I hope it is clear. Uh, right now my voice is clearly audible to all of you. Give me a thumbs up. चलो देन, ठीक है, तो आगे देखते हैं सेक्शन 136 एग्जामिनेशन Prelims के लिए क्या चीज इसमें इंपॉर्टेंट है। Prelims के लिए ये चीज इंपॉर्टेंट है कि आपसे पूछ लेता है कि क्या हेड नोट है इसका, and the head note is जजेस to decide as to the admissibility of evidence. जजेस डिसाइड करेंगे इस पर्टिकुलर एविडेंस को एडमिसिबल करना है या नहीं करना है, right. Now section 137 and 138, okay okay, चलो thank you Apoorv and thank you Rohit. आगे देखते हैं इसके जो इलस्ट्रेशन है सेक्शन 136 के, वो एक बार आप रेफर कर लेना प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए। नाउ सेक्शन 137 जो है वो बात करता है examination in chief, cross examination और री एग्जामिनेशन की। तो सबसे पहले एक बार समझो कि ये क्या चीजें होती हैं, इनका क्या मतलब होता है। तो एग्जामिनेशन इन चीफ मतलब जब भी किसी विटनेस को कोई पार्टी बुलाती है, ठीक है, सपोज मैं पार्टी हूं, मैंने पार्टी को बुलाया और मैं उससे क्वेश्चन पूछ रही हूं, तो वो क्या है आपका एग्जामिनेशन इन चीफ। जब एडवर्स पार्टी उससे क्वेश्चन पूछती है उसी उसी विटनेस से, तो दैट इज क्रॉस एग्जामिनेशन। और आपका री एग्जामिनेशन क्या होता है, क्रॉस एग्जामिनेशन के तुरंत बाद जब उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, that is your re examination. That subsequent to the cross examination उससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं विटनेस से, that is your re examination. Okay Mohit, thank you. Now आगे देखते हैं, इसमें जो ऑर्डर दे रखा है सेक्शन 138 में, वो दे रखा है कि सबसे पहले एग्जामिनेशन इन चीफ होगा, फिर उसका आपका बाद क्रॉस एग्जामिनेशन होगा और उसके बाद आपका री एग्जामिनेशन होगा, राइट। क्रॉस एग्जामिनेशन और आपके एग्जामिनेशन इन चीफ में रेलिवेंट फैक्ट से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, but in case of cross examination यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है need not to confine to the facts to which the witness testified in his examination in chief. ऐसा नहीं है जो इससे एग्जामिनेशन इन चीफ में क्वेश्चन पूछे हैं उसी पे आप कंफाइन रहोगे, ऐसा नहीं होता है आपके क्रॉस एग्जामिनेशन में। मोर ओवर ऑर्डर में ही जहां पे ये ऑर्डर बताया वहां पे बताया कि अगर आपने री एग्जामिनेशन में कोई भी क्वेश्चन पूछा है, कोई भी क्वेश्चन पूछा है आपने री एग्जामिनेशन में, कोई नया मैटर इंट्रोड्यूस किया है with the permission of the court, तो एडवर्स पार्टी जो है उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन कर सकती है, ठीक है। अगर आपने री एग्जामिनेशन में कोई भी नया मैटर इंट्रोड्यूस किया है कोर्ट की परमिशन से, तो उसके बाद एडवर्स पार्टी जो है उसको क्रॉस एग्जामिनेशन कर सकती है उस पर्टिकुलर विटनेस को। Clear. Now moving ahead, section 140 जो बात करता है witness as to the character, तो सेक्शन 140 में क्या बताया कि witness as to the character के रिस्पेक्ट में यहाँ पे क्रॉस एग्जामिनेशन और री एग्जामिनेशन हो सकता है, ठीक है। विटनेस टू कैरेक्टर में भी cross examine and re examine. Now comes the very important, the favourite question for all the state judiciary. भाई लीडिंग क्वेश्चन क्या होता है? तो लीडिंग क्वेश्चन के बारे में दे रखा है आपका सेक्शन 141 से लेके 143 तक कि लीडिंग क्वेश्चन क्या होता है, लीडिंग क्वेश्चन कब नहीं पूछते और लीडिंग क्वेश्चन कब पूछे जाते हैं, राइट। तो लीडिंग क्वेश्चन क्या होता है? वो ऐसे क्वेश्चन जो आंसर खुद में सजेस्ट करता है, जो आ, ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर यस और नो होता है, दैट इज लीडिंग क्वेश्चन, जिसका जो है आपका आंसर उस क्वेश्चन में ही सजेस्टेड होता है, that is your leading question, right. तो लीडिंग क्वेश्चन कब आप नहीं पूछोगे, ठीक है, when they not to be asked, कब आप नहीं पूछोगे। जनरली जो है आपका लीडिंग क्वेश्चन एक एग्जामिनेशन के लिए मैं बता दूं याद रखने के लिए, लीडिंग क्वेश्चन आप सिर्फ और सिर्फ पूछते हो क्रॉस एग्जामिनेशन में, राइट। अगर आपने कोर्ट से परमिशन लिया है तो आप एग्जामिनेशन इन चीफ और री एग्जामिनेशन में पूछ सकते हो, but in that case you have to ask from the court, you have to take permission from the court. तो when not to be asked में लिखा है सेक्शन वन वन फोर्टी टू में, leading questions must not if objected by the adverse party be asked in the examination in chief and cross examination chief except with the permission of the court. Clear? Now hello Bhardwaj, hello, हाँ ठीक है, तो यहां तक it is clear. Leading question की ध्यान रखना, सेक्शन नंबर है 141 की लीडिंग क्वेश्चन कहां पे दे रखा है, कब किसमें पूछा जाएगा, that is given clearly in 143 कि आप क्रॉस एग्जामिनेशन में लीडिंग क्वेश्चंस पूछ सकते हो विटनेसेस से। क्लियर? लीडिंग क्वेश्चंस क्या होते हैं? वो क्वेश्चंस जिनका आंसर यस और नो होता है, जिनके क्वेश्चन में ही आपका आंसर छुपा हुआ होता है। नाउ मूविंग अहेड, सेक्शन 144 जो बात करता है witnesses as to the matter in writing, आपके लिए Prelims के लिए एज कुछ एज सच कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बट then Mains के लिए it is an important topic, ठीक है, तो Mains के लिए आप मार्क कर सकते हो। Now comes a very important topic और आई वुड से कि भाई फेवरेट क्वेश्चन हर State Judiciary का, cross examination as to the previous statement in writing, that is section 145। 145। अब यहां पे इसमें दो चीजें हैं, पहला क्रॉस एग्जामिनेशन, जब आप उसको क्रॉस एग्जामिन कर रहे हो विटनेस को as to his previous statement जो उसने राइटिंग में करी है और उसको कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हो, ठीक है, तो जहां पे आप क्रॉस एग्जामिन कर रहे हो तो वहां पे आप उसको उसकी राइटिंग को नहीं दिखाते हो, आप उसकी राइटिंग को नहीं दिखाते हो। The first part of the section says जहां पे भी विटनेस को क्रॉस एग्जामिन किया जाता है तो without being shown to him और बीइंग प्रूव्ड, ठीक है, तो without being shown, without being shown. लेकिन जब आप उसको कॉन्ट्रडिक्ट करते हो तो लेटर पार्ट में लिखा है कि आप उसको कॉन्ट्रडिक्ट करने से जिस जितने पार्ट को आप जिस जिस पर्पस जिस, जिस राइटिंग को आप यूज कर रहे हो कॉन्ट्रडिक्ट करने के लिए, उसको आप एक बार उसको दिखाते हो। क्लियर? तो लेटर पार्ट में देखो, but if it is intended to contradict him by the writing his attention must be before the writing can be prove. Writing prove करने से पहले उसका अटेंशन आप उस पर ड्रॉ करते हो जो राइटिंग उसने करी है अपने प्रीवियस स्टेटमेंट के रिस्पेक्ट में। तो ये दोनों चीजें ध्यान रखना, एग्जाम में Prelims में पूछ लेता है कि क्रॉस एग्जामिनेशन में without his writing being proved और शोन टू हिम, और यहाँ पे कॉन्ट्रडिक्शन में आप उसको राइटिंग शो करते हो, राइटिंग उसकी शो करते हो उसको, ठीक है, कॉन्ट्रडिक्शन के पर्पस के लिए। जब भी आप उसको जितना पर्पस, जितना राइटिंग आप यूज करते हो कॉन्ट्रडिक्शन के पर्पस के लिए, उस पर उसका अटेंशन आप ड्रॉ करते हो। Clear? I hope it is clear. Give me a thumbs up it is if it is clear. Give me a thumbs up if it is clear. चलो आगे देखते हैं। आगे है आपका सेक्शन 145, ध्यान रखना एग्जामिनेशन का ऑल टाइम फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है, हमेशा किसी ना किसी State Judiciary में आपको मिलता ही मिलता है। नाउ सेक्शन 146 किसकी बात कर रहा है, जहां पे आप विटनेस को क्रॉस एग्जामिन करते हो तो आप उससे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो। Question lawful, questions lawful in cross examination, कौन से कौन से क्वेश्चन पूछ सकते हो, उसकी विरासिटी को टेस्ट करने के लिए, क्लियर, उसकी पोजीशन को डिस्कवर करने के लिए कि हु ही इज और क्या उसकी पोजीशन है लाइफ में, और लास्टली यहाँ पे टू शेक हिज क्रेडिट। तो यहाँ पे इस तरीके के क्वेश्चंस आप जब उसे क्रॉस एग्जामिन करते हो विटनेस को तो क्वेश्चंस पूछ सकते हो। Yes Anurag, you can ask me what is not clear, you can send me your doubt, okay, I will take it up. चलो ठीक है, तो लॉफुल क्वेश्चन जो आप क्रॉस एग्जामिनेशन में पूछ सकते हो, जब आप भी किसी विटनेस को जो है क्रॉस एग्जामिन कर रहे हो उस टाइम पे in addition to that any questions can be asked. Section 145 is not clear. Okay, section 145 prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या पूछता है आपसे एग्जामिनेशन में कि क्रॉस एग्जामिनेशन में आपका और कॉन्ट्रडिक्शन में जब आप किसी विटनेस को क्रॉस एग्जामिन करते हो, कोई उसने प्रीवियस राइटिंग करी है, मान लो पहले करी है उसने, आ, पहले उसने स्टेटमेंट दिया कि स्टेटमेंट राइटिंग में लिखा कि मैंने जो है उसको आ, देखा कि उसने चाकू से मारा था, बाद में आप उससे कह रहे हो नहीं तलवार से मारा था, राइट, यहाँ पे कॉन्ट्रडिक्ट हो रहा है उसका वर्ड्स। तो जहां पे आप कॉन्ट्रडिक्शन करते हो तो आप उस पोर्शन को हाईलाइट कर देते हो, उस स्टेटमेंट को जहां पे उसने लिखा था कि नहीं वहां चाकू से मारा था, यहाँ पे वो कह रहा है कोर्ट के सामने कि उसने तलवार से मारा था। तो जहां पे आप कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हो तो आप उसका अटेंशन ड्रॉ करते हो कि भाई देखो तुमने तो ये लिखा था वहां पे पहले कि जो है तुमने चाकू से मारा था, उस तुमने देखा कि चाकू से मारा था, now you are saying that sword से मारा था या तलवार से मारा था, राइट right? तो जब भी आप कॉन्ट्रडिक्ट करते हो किसी विटनेस को उसके प्रीवियस स्टेटमेंट जो उसने राइटिंग में करी है तो आप उसको दिखाते हो, राइट right? जब उसको क्रॉस एग्जामिनेशन जब आप उसको क्रॉस एग्जामिनेशन करते हो उस केस में आप जो है उसको राइटिंग उसकी दिखाते नहीं हो, क्लियर, ये बात है। यस, पुलिस के सामने जो उसने स्टेटमेंट, मान लो अगर उसने स्टेटमेंट लिखे हैं पुलिस के सामने, उस केस में कॉन्ट्रडिक्शन के केस में आप उसको दिखाते हो, उसका अटेंशन ड्रॉ करते हो, जो भी वो प्रीवियस स्टेटमेंट जो देता है राइटिंग में उस रिस्पेक्ट में आप उसको कॉन्ट्रडिक्ट जब करते हो तो आप उसका अटेंशन ड्रॉ करते हो कि भाई तुमने ये सारी बातें लिखी थी, राइट, उसके बेसिस पे आप उसको दिखाते हो, लेकिन ऐसा क्रॉस एग्जामिनेशन में नहीं करते हो। नाउ मूविंग अहेड, आगे देखो section 145 is clear I hope. Now 146 में देखा जब भी आप क्रॉस एग्जामिनेशन करोगे विटनेस का तो आप इससे जो है इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ सकते हो, उसकी वेरासिटी को टेस्ट करने के लिए, उसके क्रेडिट को शेक करने के लिए, इम्प्रीच करने के लिए, और तीसरा कि उसकी क्या पोजीशन है and what he is doing. Now section 147, 148, 148 is important. One, uh, 147 में बताया है when the witness to be compelled to answer, this has to be read with section 132, जहां पे कहा जाता है कि, uh, आप जो है विटनेस को एक्सक्यूज नहीं करोगे इस ग्राउंड पे कि उसको क्रिमिनेट करेगा, राइट। तो उसी के रिस्पेक्ट में कह रहा है कि when witness to be compelled, that, that has to be read with section 132. Now section, uh, prelims के लिए it's not very much important. 148 क्या है? Court to decide when question shall be asked and when compelled to ask, कि भाई कोर्ट डिसाइड करेगा कि क्वेश्चन कब पूछने हैं और आप जो है, अ, विटनेस को कब कंपेल करोगे आंसर करने के लिए। नाउ यहाँ पे कुछ बता रखा है कि इन अ, अगर आप ये तीनों चीजें, तीनों क्लॉज देखो उसके 1 एंड 2 एंड 3, अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, in any such question relates to the matter not relevant to the suit and proceeding. I am reading out the, uh, language, आप एक बार अपनी बेयर एक्ट में चेक करो। हेलो एथीस्ट, हेलो एथीस्ट, ठीक है, एक बार बेयर एक्ट चेक करो अपनी और, अ, सेक्शन की लैंग्वेज को देखो बहुत ध्यान से। यहाँ पे कह रहा है if any question relates to the matter not relevant to the suit और proceeding except in so far as it affects the credit of the witness by injuring his character, the court shall decide whether or not the witness shall be compelled to answer it. यहाँ पे कोर्ट डिसाइड करेगा कि आप कंपेल कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, अ, विटनेस को आंसर करने के लिए in respect of those question जो उसके, अ, कैरेक्टर को इंजर करेगा। And it may and may, if it thinks fit, warn the witness that he is not to ob-, not obliged to answer it. वहां पे warning भी देगा कि भाई तुम obliged नहीं हो इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए। In exercising its direct discretion, the court have regard to the following consideration कि कौन से कौन से क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। Such questions are proper if they are in such a nature that the truth of the imputation conveyed by him would seriously affect the opinion of the court to as to the credibility of the witness on the matter which is which he testify. यहाँ पे कह रहा है कि अगर कोर्ट को लगता है कि कोर्ट प्रॉपर क्वेश्चन है तो वहां पे वो पूछ सकता है। क्लियर, वो वहां पे पूछ सकता है। द क्वेश्चंस आर इम्प्रॉपर, अगर, अगर क्वेश्चन इम्प्रॉपर है, if the imputation which they convey relates to the matter so remote in time, मतलब बहुत, uh, मैटर जो है जो, जो इम्प्यूटेशन निकालना चाह रहा है that is very remote, ठीक है, बहुत नियर बाय नहीं है, it is very remote, clear, remote और of such character that the truth of the imputation would not affect, और उसकी क्रेडिबिलिटी से कुछ इफेक्ट नहीं होगा, तो that those questions are improper question. Lastly the questions are improper if they are of great disposition between the importance of the imputation made against the witness character and the importance of the evidence. ठीक है, अगर बहुत डिफरेंस है तो वहां पे वो क्वेश्चंस आपके इम्प्रॉपर होंगे, तो कोर्ट डिसाइड कर देती है कौन से क्वेश्चंस आपके प्रॉपर हैं कौन से इम्प्रॉपर हैं, राइट। नाउ लास्ट है आपका द कोर्ट में if it seems fit draw from the finals from the witness refusal to answer the inference that the answer if would be given would be unfavorable. Now section 149 जो है आपका जो बात करता है questions not to be asked without reasonable ground, तो यहाँ पे कह रहा है कि no such questions as referred in section 148 ought to be asked unless the person if has a reasonable ground for thinking that imputation which is conveyed is well founded. यहाँ पे लग रहा है अगर कोर्ट को कि आप उसकी क्रेडिबिलिटी वेल फाउंड कर सकते हो कोर्ट के सामने, तभी आप पूछोगे, और आप उसके लिए आपके पास रीजनेबल ग्राउंड होने चाहिए उन क्वेश्चंस को पूछने के लिए जो आपके 148 में दे रखे हैं, proper questions and improper questions.
राइट। और आगे जो सेक्शन 150 है Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है, क्या कह रहा है, procedure of the court in the case of question being asked without reasonable ground. अगर कोई रीजनेबल ग्राउंड नहीं था और आपने क्वेश्चन पूछ लिया तो उस केस में यहाँ पे कह रहा है कि रिपोर्ट करोगे circumstances of the case to the high court. आप उस, अगर आपसे रीजनेबल ग्राउंड नहीं था और क्वेश्चन पूछ लिया तो आप रिपोर्ट कर दोगे वो केस किसको, हाई कोर्ट को, और other authority to which such barrister, pleader, वकील, attorney is subject to in exercise of his possession, जिसको वो वकील जो है सब्जेक्ट है, ठीक है, जिसके अंडर में वो आता है, तो आप उसको उस अथॉरिटी को कंप्लेन कर दोगे, उसको रिपोर्ट कर दोगे ये मैटर की भाई बिना रीजनेबल ग्राउंड के मुझसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। क्लियर। नाउ मूविंग अहेड, आपका सेक्शन 151 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडेक्स बेस्ड क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कि इंडिसेंट और स्कैंडलस क्वेश्चंस कहाँ पे दे रखा है, तो that is given under section 151। Clear. Section 151 में दे रखा है, यही आपसे जनरली पूछा जाता है कि इंडिसेंट और स्कैंडलस क्वेश्चंस क्या होते हैं आपके। क्वेश्चंस इंटेंडेड टू इंसर्ट और अनॉय, यहाँ पे कह रहा है the court shall forbid any questions which appears it to be intended to insult or annoy. यहाँ पे कोर्ट फॉरबिड करती है उन क्वेश्चनों को जो ऐसा लगता है जो इंसर्ट करेंगे, अनॉय करेंगे, और which though proper in itself appears to the court needlessly, needlessly offensive in its form. अगर लगता है कि ऑफेंसिव इन फॉर्म है तो उस रिस्पेक्ट में। अब now it comes section 153। अब देखो <clears throat> 153 जो है आपका, इसके इलस्ट्रेशंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, मार्क it very important. जो इलस्ट्रेशंस हैं इसके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं और बहुत सारे स्टेट में, Bihar Judiciary में आई वुड से डायरेक्टली ऐसे ही उठा के पूछ लेते हैं आपसे, ठीक है, बहुत बार रिपीट हुए हैं आपके इस इलस्ट्रेशन, जो इस इलस्ट्रेशन वाले पार्ट से जो इलस्ट्रेशन दे रखे हैं, ये क्वेश्चन डायरेक्टली जो है एज इट इज एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। क्लियर। नाउ सी, अब इसी सेक्शन क्या कह रहा है, ये कह रहा है exclusion of evidence to contradict answer to questions testing veracity. When a witness has been asked और has asked any question which is relevant to the uh, to the inquiry only insofar as it tends to shake his credit by injuring his character, no evidence shall be given to contradict him. ठीक है, तो फिर आप कोई एविडेंस नहीं दोगे उसको उस चीज को कॉन्ट्रडिक्ट करने के लिए। But if if he answers falsely, अगर आप उसको आंसर करोगे फॉल्सली तो आपको फॉल्स एविडेंस के अंदर चार्ज किया जाएगा आईपीसी में। क्लियर। नाउ एक्सेप्शन क्या है, अगर प्रीवियसली कन्विक्शन है, अगर प्रीवियसली कन्विक्शन को रिस्पेक्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है उस विटनेस पे और अगर वो डिनाई करता है तो उस केस में आप जो है एविडेंस दे सकते हो in respect of his previous conviction. और एक्सेप्शन टू क्या कह रहा है, if the witness ask any question tending to impeach his credit, uh, to impeach his impartiality and answer it by denying the fact suggested, he may be contradicted. तो उस केस में भी आप जो है उसको कॉन्ट्रडिक्ट कर सकते हो। क्लियर। एग्जामिनेशन के लिए सेक्शन 153 से Prelims एग्जामिनेशन के लिए इसके इलस्ट्रेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जहां पे उसमें बता रखा है कि वो आपका रेलेवेंट होता है या इरेलीवेंट होता है, राइट। तो आप एक बार इसके इलस्ट्रेशन देख लेना। सेक्शन 154 अगेन आपका सेक्शन बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है Prelims में, दैट इज हॉस्टाइल विटनेस। ठीक है, तो यहाँ पे कहीं देखो हॉस्टाइल विटनेस ऐसे हेडिंग करके नहीं दे रखा है हॉस्टाइल विटनेस 154, बट 154 को जनरली आप क्या कहते हो, हॉस्टाइल विटनेस कहते हो। अब यहाँ पे हॉस्टाइल विटनेस क्या होता है कि मैंने विटनेस बुलाया अपने फेवर में, बट वो क्या क्या है कि दूसरी दूसरी पार्टी को जाके फेवर कर रहा है, मेरे फेवर में आके टेस्टिफाई नहीं कर रहा है before the court of law, but adverse party को जाके फेवर कर रहा है, तो that that means the witness has turn hostile, वो हॉस्टाइल टर्न हो गया है। मैंने उसको बुलाया था मेरे केस को सपोर्ट करने के लिए, but in spite of supporting my case वो दूसरे के केस को सपोर्ट कर रहा है। क्लियर? तो ये आप Prelims के लिए क्या चीज इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 154 किसकी बात करता है, आपके हॉस्टाइल विटनेस की बात करता है, हॉस्टाइल विटनेस की बात करता है। Clear? Now moving ahead, आगे देखते हैं सेक्शन 155 जो बात करता है impeaching of credit of the witness, not so important Prelims के लिए, बस ऐसे हेड नोट पूछ लेते हैं और बाकी इसमें से कुछ नहीं पूछते। आ, आप इसमें Mains के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, Mains के लिए इट इज इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना, जहां पे पूछते हैं impeaching the credit of the witness क्या के रिस्पेक्ट में क्वेश्चन। क्लियर? नाउ सेक्शन 156 बात करता है question leading to corroboration evidence of the relevant fact admissible, और सेक्शन 157 uh, से भी कभी कोई Prelims का ऐसा कुछ खास क्वेश्चन नहीं आया, अब you can have a bare reading of it. Now come section 159 जो बात करता है रिफ्रेशिंग मेमोरीज की। सेक्शन 159 जो बात करता है आपके रिफ्रेशिंग मेमोरीज की। यहाँ पे इंडेक्स बेस्ड क्वेश्चन आता है, डायरेक्टली पूछ लेते हैं आपसे कि सेक्शन 159 में क्या दे रखा है, तो इंडेक्स बेस में आपको पता होना चाहिए कि रिफ्रेशिंग मेमोरी दे रखा है, या कभी-कभी मैच दी फॉलोइंग क्वेश्चंस आते हैं Prelims पे जहाँ पे बहुत सारे सेक्शंस देते हैं और यहाँ पे आपको मैच करना होता है कि कौन से सेक्शन में क्या दे रखा है। तो 154 से 159 को कंफ्यूज मत होना। 154 बात करता है आपके हॉस्टाइल विटनेस की और 159 बात करता है आपके रिफ्रेशिंग मेमोरीज की, कि आप जो है विटनेस को दिखाकर उसकी मेमोरी को रिफ्रेश कर सकते हो। Clear? Now okay Anurag, I answer to it, I answer it to it to your question by the end of the session. ठीक है, अभी will be completing this and then I will definitely answer to your question in respect of section 152। Now ये जो बात है आपकी रिफ्रेशिंग मेमोरीज की, तो रिफ्रेशिंग मेमोरी का सेक्शन नंबर पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, Prelims के लिए। और यहाँ पे कह रहा है कि जब भी आपका विटनेस uh, जब एग्जामिनेशन में होता है तो उसकी मेमोरी आप रिफ्रेश कर सकते हो by any writing made by himself at the time of transaction uh, concerning to which his question, जो भी उसने राइटिंग में करा है उस टाइम पे पहले, और soon after that the court consider is likely that the transaction was at the that time fresh to his memory. ठीक है, now the witness may also refer to any such writing made by person and read by the witness with the time aforesaid if he if when he read it when he read it he knew that it is correct. ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली बात कर रहा है रिफ्रेशिंग मेमोरी की कि मैं जो उसने राइटिंग करी है, मान लो अगर पहले उसने कोई बात लिखी है या आप जब वो अपना इंसिडेंट बता रहा है तो उस टाइम पे जो उसने राइटिंग लिखी है आप उससे उसकी मेमोरी को रिफ्रेश करा सकते हो, अगर वो फेड अवे हो रही है उसकी मेमोरी, तो यहाँ पे विटनेस की मेमोरी को रिफ्रेश कराया जा सकता है। Clear? Now section 160, 161, it is all about in respect of the documents, तो that is not so important from the point of prelims examination. Section 165 again it is an Special power of the court, ठीक है, स्पेशल पावर है। यहाँ पे कोर्ट जो है क्वेश्चन पूछ सकता है किसी भी नेचर का, पार्टीज से, विटनेसेस से, चाहे वो आपका रेलिवेंट फैक्ट हो, हेयरसे एविडेंसेस हो। यहाँ पे इतनी वाइडर पावर दे रखी है, स्पेशल पावर दे रखी है सेक्शन 165 में जजेस को कि वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं किसी भी पार्टीज से, विटनेस से और किसी भी टाइम पूछ सकते हैं वो क्वेश्चन। क्लियर? तो सेक्शन 165 जहां पे बता रखा है जजेस पावर टू पुट क्वेश्चंस और ऑर्डर प्रोटेक्शन। यहाँ पे बिना, यहाँ पे सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात प्रोवाइजो में क्या दे रखी है कि judgement should be based on facts जो आपके ड्यूली प्रूव्ड है। तो इस तरीके से देखो अगर आप कि सेक्शन 136 की बात जो है वो मैनिफेस्टेड है सेक्शन uh, 5 में, which has to be read with section 165। ठीक है, जहां पे एडमिसिबिलिटी की बात करी सेक्शन 136 में और 135 में बताया कि जजेस के पास स्पेशल पावर है कि वो किसी भी टाइम पे किसी भी पार्टी से और किसी भी विटनेस से कोई भी तरीके का क्वेश्चन पूछ सकते हैं। क्लियर? वैसे एग्जाम में Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से सेक्शन नंबर ही पूछता है, बाकी आपसे कुछ और ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं पूछा जाता। Now moving ahead, बाकी section 166, that is the last, uh, the uh, section 166, that is the power of jury और assessor to put question, that is not very important for your prelims examination. और लास्ट चैप्टर चैप्टर 11 है जो बात कर रहा है इम्प्रॉपर एडमिशंस और रिजेक्शन ऑफ एविडेंसेस की, और इसकी बस आप एक बेयर रीडिंग ले लेना, that is also not so important. Now I will read it out. No new trial for improper admissions और rejection of evidences. The improper admissions और rejection of evidence shall not be the ground per se, खुद से ग्राउंड नहीं होगा of itself for a new trial और reversal of any decision in the case. अगर मान लो इम्प्रॉपर एडमिशन हो गया है या फिर रिजेक्शन हुआ है किसी एविडेंस का, तो वो खुद से ग्राउंड नहीं होगा कि आपका जो है नया ट्रायल हो या रिवर्स कर दिया जाए आपका कोई भी डिसीजन किसी केस में। If it shall appear to the court before that, that such objection is raised that independently of the evidence objected and admitted to was there was sufficient evidence to justify the decision that if what it was rejected has been received, it ought to have not varied by uh, of the decision. अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है बेसिकली कि आपका जो है खुद से अगर इम्प्रॉपर एडमिशन हो गया है या रिजेक्शन हो गया है किसी एविडेंस का, तो पर से वो ग्राउंड नहीं होगा कि आपका नया ट्रायल हो जाए या आपका डिसीजन रिवर्स हो जाए। अगर अगर जो है यहाँ पे इनजस्टिस हो रहा है, ग्रेव मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हो रहा है, तो उस केस में अदरवाइज जो है नहीं होता है इम्प्रॉपर एडमिशंस पे। ठीक है, तो इम्प्रॉपर एडमिशंस या rejection will not prove the ground for reversing the judgment of the, of the trial. It will be reversed only when if it affects the merits of the case. अगर आपका merits of the case affect हो रहे हैं उससे, इम्प्रॉपर एडमिशन से या फिर रिजेक्शन ऑफ एविडेंसेस से, तभी होता है। अदरवाइज पर से खुद से जो है अगर इम्प्रॉपर एडमिशन हो गया है या फिर रिजेक्ट कर दिया गया है एविडेंस, तो उससे जो है आपका ट्रायल या डिसीजन जो है, जजमेंट जो है रिवर्स नहीं किया जाता है। तो this was all about your session, मतलब ये पूरा Indian Evidence Act. अब we will see कि what are the important case laws और आपका क्या इंपॉर्टेंट इसमें जजमेंट्स हैं, केस लॉज जो रिलेटेड हैं, और साथ में we will discuss. सबसे पहले एक क्वेश्चन लिया, देखो आई हैव चूजन थोड़े से क्वेश्चन समझाने के लिए कि कैसे आप अप्रोच रखते हो जब आप एमसीक्यू को सॉल्व करते हो, राइट। और क्या अप्रोच होती है। अगर देखो पहला क्वेश्चन फॉर एग्जाम्पल ये क्वेश्चन है आपका एमसीक्यू का, क्या क्वेश्चन है? Generally dying declaration are admissible as evidence. अब ये क्वेश्चन आपसे पूछा और इसमें ये चार ऑप्शन दिए गए हैं और ऑप्शन क्या है? सेक्शन नंबर के। देखो छत्तीसगढ़ Judiciary का एग्जाम आने वाला है और छत्तीसगढ़ बेसिकली जो है आपका उसकी पूरी इंटेंशन रहती है, उस पेपर में ऐसा पैटर्न फॉलो होता है कि वो जो है ज्यादा फोकस करते हैं इंडेक्स बेस्ड क्वेश्चन पे, ठीक है, कि आपका इंडेक्स बेस्ड क्वेश्चन हो गया, केस लॉस पे हो गया, ऐसे बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन बहुत रेयरली हम देखते हैं छत्तीसगढ़ Judiciary एग्जाम में, क्लियर। और वहां पे कट ऑफ भी बहुत हाई जाती है, तो रीजन भी कि ज्यादा इंडेक्स बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो इंडेक्स पे कमांड होना बहुत जरूरी है अगर आप टारगेट कर रहे हो छत्तीसगढ़ State Judiciary को, राइट। नाउ अब देखो ये क्वेश्चन आई हैव चूजन कि भाई dying declaration are admissible as evidence under section 20 of Indian Evidence Act, section 25 of Indian Evidence Act, section 32 of Indian Evidence Act and section 35 of Indian Evidence Act. अब मान लो ये सारे सेक्शंस आ गए। नाउ यू मस्ट नो कि अगर आपको पता है कि डाइंग डिक्लेरेशन कहां पे एडमिसिबल है, वेरी गुड, ठीक है, एनीवन कैन आंसर कि कहां पे आपका दे रखा है डाइंग डिक्लेरेशन के बारे में। Anyone can answer dying declaration? What is the correct answer of this question? And then I'll tell you how to opt it. Anyone out of you can answer uh, correctly कि क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। Dying declaration I have taught you, dying declaration के बारे में कौन से सेक्शन में दे रखा है। चलो डाइंग डिक्लेरेशन जो है आपका, अब अगर मान लो आपको नहीं पता है कि ये कहाँ पे दे रखा है, सपोज एक सिचुएशन आपको नहीं याद नहीं याद होते सेक्शन नंबर नहीं आप रिकॉल कर पा रहे हो एग्जाम के टाइम में, तो आप जो है और एलिमिनेशन भी कर सकते हो उससे। Clear? Very nice Anurag, very nice, it is the correct answer. ठीक है, तो करेक्ट आंसर इसका सेक्शन 32 है, बट इन केस अगर आपको नहीं याद है कि कहां पे दे रखा है तो आप एलिमिनेट भी कर सकते हो कि सेक्शन 25 में क्या बात बता रखी है, यार सेक्शन 25 तो कन्फेशन से रिलेटेड है, तो ऑब्वियसली ये आंसर नहीं होगा, राइट। सिमिलरली 35, 35 में कहां पे बात कर रखी है, वो वहां पे बुक मैप चैप्टर्स की बात कर रखी है, entries in book map chapters, तो ये वाला भी नहीं होगा, राइट। और अब सेक्शन 20, सेक्शन 20 बात करता है, उस एडमिशंस में आता है 17, 18, 19, 20, तो ये भी नहीं होगा। तो डाइंग डिक्लेरेशन किस में जाएगा आपका सेक्शन 32 में, and C will be the correct answer. तो ये ऐसे अप्रोच रख सकते हो जहां पे अगर मान लो आप स्ट्राइक नहीं कर पा रहे हो डायरेक्टली कि कौन सा एग्जैक्ट क्वेश्चन है, क्योंकि कभी कभी एग्जाम में ना ये सेक्शंस के जो ऑप्शंस आते हैं वो भी काफी क्लोज आ जाते हैं, राइट। तो section 32 will be the correct answer. Similarly ये क्वेश्चन देखो, यहाँ पे एक क्वेश्चन लिया है, which of the following statement hold true for dying declaration. ठीक है, ये कौन सा स्टेटमेंट इसमें ट्रू है?
नाउ सी क्या है, पहला क्या कह रहा है, अब देखो इसमें ऑप्शंस बड़े हैं, एग्जामिनेशन में आपको अपने टाइम मैनेजमेंट भी देखना है, राइट। तो आप कैसे इसको देख, कैसे सॉल्व करोगे। यहाँ पे पहली बात तो पूछा गया है होल्ड्स ट्रू, सबसे पहले तो इसको इंसर्कल कर लो क्योंकि नॉट करेक्ट, करेक्ट क्या पूछ रहा है ये जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले क्वेश्चन में जो आप उस चीज को इंसर्कल कर लो, किसी किसी State Judiciary में वो ऑलरेडी हाईलाइटेड रहता है, किसी में नहीं रहता, तो आप उसको इंसर्कल कर सकते हो ताकि आप मिस्टेक को अवॉइड कर सको। Now dying declaration can not be use as sole basis of conviction, पहला ऑप्शन यहाँ पे ट्रू पूछ रहा है, ठीक है। Dying declaration unless corroborated can not be used as the sole basis of conviction. Dying declaration which is in brief must be discarded. Dying declaration, uh, when eyewitness affirms that the disease was not in fit state to make declaration, medical opinion cannot prevail. Right? अब यहाँ पे क्या क्या करेक्ट आंसर होगा? Anyone out of you can say what is the correct answer? D. या Anurag, very nice. D is the correct option. यहाँ पे क्या कह रहा है, which of the following statement holds true for dying declaration? So D option is the correct option. तो यहाँ पे ऐसे क्वेश्चंस के लिए आपकी कंसेप्ट क्लैरिटी होना जरूरी है। क्लियर? ऐसे क्वेश्चंस को अप्रोच करने के लिए, टारगेट करने के लिए आपकी जो है कंसेप्ट क्लैरिटी होना जरूरी है। Now moving ahead, next question देखो, according to section 61 of Indian Evidence Act these are the following option. Section 61 किसकी बात करता है? अब यहाँ पे डायरेक्टली नहीं पूछ रहा है, अब ये पूछ रहा है कि content of document must be proved by primary evidence, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन कि कंटेंट डॉक्यूमेंट का आप प्रूव कर सकते हो सेकेंडरी एविडेंसेस से। तीसरा option, content of document must be proved by both primary and secondary evidence. और लास्ट ऑप्शन है the content of document must be proved by either primary और secondary evidence. So anyone out of you give me the correct answer. यहाँ पे देखो सारे ही ऑप्शन हमें ये पता है कि कंटेंट ऑफ डॉक्यूमेंट का आप कैसे प्रूव कर सकते हो, प्राइमरी से कर सकते हो और सेकेंडरी से कर सकते हो। Now what is the correct option in this? Okay Anurag, D, ठीक है। नाउ यहाँ पे एक छोटा सा डिफरेंस है ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में। दैट इज यहाँ पे क्या कह रहा है कि content must be proved by both primary and secondary, ठीक है। बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि and secondary is the same, भाई प्राइमरी से भी कर सकते हो सेकेंडरी से भी कर सकते हो। Now what is the language use in the Bare Act? Bare Act में अगर आप ध्यान से देखो तो क्या करेक्ट ऑप्शन होगा इसका? The correct answer would be the content of the document must be proved either by primary और बाय सेकेंडरी। तो ये जो छोटी छोटी कंफ्यूजन होती है ना एग्जाम में, इसको आप प्रैक्टिस से ही दूर कर सकते हो। और ध्यान से जब आप बेयर एक्ट पढ़ते हो तो आपको ये सारी चीजें और एंड का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। सिमिलरली सीपीसी में अगर मैं एक बार एक एग्जांपल दे रही हूँ सीपीसी का, वहां पे प्लीडिंग्स में दे रखा है कि प्लीडिंग्स में क्या होता है, plaint and written statement, plaint और रिटन स्टेटमेंट, तो इट इज प्लेंट और रिटन स्टेटमेंट, राइट। तो वहां पे वो छोटा सा जो और यूज हो गया ना बेर एक्ट में, that plays a very important role आपके एग्जामिनेशन में। तो इस तरीके से आप जो है एग्जामिनेशन को एग्जामिनेशन में जो है सॉल्व करते हो। So D is the correct answer. Now next question is definition of secondary evidence has been given under which section. Definition कहां पे दे रखी है सेकेंडरी एविडेंसेस की? यस अनुराग, पहले प्राइमरी एविडेंस दिया जाएगा, जहां पे प्राइमरी एविडेंस नहीं होता उसके बाद you move on to the secondary evidence. This I have taught you in the session. या चलो नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि कहां पे सेकेंडरी एविडेंस की डेफिनेशन दे रखी है? Section 61, section 62, section 63 and section 64। अब देखो अगेन बहुत क्लोज ऑप्शन है, ठीक है, इंडेक्स बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत क्लोज ऑप्शन दे रखे हैं 61, 62, 63, 64। तो सेकेंडरी एविडेंस आपका कौन से सेक्शन में दे रखा है? Okay Anurag, very nice, very nice, ठीक है। तो सेक्शन सिक्सटी थ्री जो है आपका बात करता है सेकेंडरी एविडेंस का। अब इस केस में भी जो है आप एलिमिनेशन मेथड ऑप्ट कर सकते हो, जहां पे अगर आपको कोई भी सेक्शन का आपको याद है कि सेक्शन 61 में क्या दे रखा है, जहां पे बता रखा है कि कंटेंट आप प्रूव कर सकते हो सेकेंडरी से या प्राइमरी से या सेकेंडरी से, तो ये ऑप्शन ऑब्वियसली नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे सेकेंडरी एविडेंस की डेफिनेशन पूछ रहा है, राइट। सेक्शन 64 में भी नहीं होगा, 62 में भी नहीं होगा, then the correct option will be section 63। तो एक तरीके से एलिमिनेशन मेथड भी ऑप्ट किया करो जब आप अपना Prelims का एग्जामिनेशन देने जाओ तो। Now moving ahead, next question क्या है? Section 65 of Indian Evidence Act, the secondary evidence can be admitted in dash exceptional cases. अब वो जो एक्सेप्शन दे रखे हैं सेक्शन 65 में वो कितने हैं? 3, 5, 7 या 9? कितने तरीके के एक्सेप्शंस दे रखे हैं आपके सेक्शन 65 में, जहां पे हम कहते हैं कि हम सेक्शन सेकेंडरी एविडेंस को एडमिसिबल करेंगे, कौन से कौन से ग्राउंड में हम मानेंगे आपका सेकेंडरी एविडेंस देना आपका अलाउड होगा। तो वो कितने ग्राउंड्स दे रखे हैं इसमें? 5 दे रखे हैं, 3 दे रखे हैं, 7 दे रखे हैं या 9 दे रखे हैं। And again this is I have chosen these questions from various state judiciary examination only, ठीक है। तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही हैं आपके डिफरेंट डिफरेंट स्टेट जुडिशरीज के। तो यहाँ पे पूछा गया है कि कौन कितने तरीके के दे रखे हैं इसमें। सो करेक्ट ऑप्शन इज 7, ठीक है, सेवन, सेवन एक्सेप्शंस वहां पे दे रखे हैं। Now moving ahead, next is which of the following section of the Indian Evidence Act gives provision regarding the proof as to the electronic signature? अब ये बात कर रहा है proof as to electronic signature. I have told you uh, when I was even going with the rapid revision कि भाई ये जो अमेंडमेंट वाले सेक्शंस है ना, वेरी नाइस अनुराग, जो ये अमेंडमेंट वाले सेक्शंस हैं ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और आप इस एग्जाम में देखे ही जाते हैं कि भाई ये किस में दे रखा है, सिक्स ए में दे रखा है, बी में दे रखा है और कौन से ईयर से अमेंड किए थे, ये भी एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि proof as to the electronic signature कहाँ पे दे रखा है, सेक्शन 67 में दे रखा है, 67 ए में दे रखा है, बी में दे रखा है या सी में दे रखा है। देखो एलिमिनेशन मेथड से जाएं तो भाई 67 सी तो कोई सेक्शन ही नहीं है, हमने पढ़ा ही नहीं है कभी, राइट। और ये बताइए कि इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर है तो अमेंडमेंट से आया है, 67 भी नहीं है, तो सेक्शन 67 ए और बी, बी आपने कभी देखा है सेक्शन 67 बी? नहीं, it is 65 A and B, not 67 A and B, right. जो बात करता है special records as to the electronic record और एडमिसिबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड। यहाँ पे क्या पूछ रहा है? प्रूफ। तो कौन सा सेक्शन बचा आपका? That is section 67 A, that is the correct option. तो इस तरीके से एलिमिनेट करके भी आप चूज कर सकते हो कि क्या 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 करेक्ट ऑप्शन होगा और उससे आपकी एक्यूरेसी भी मिल जाती है एग्जामिनेशन में। Very nice Anurag, very nice. Now, next is which of the following section of Indian Evidence Act has been amended by the Criminal Law Amendment Act 2013? अब ये कौन सा सेक्शन अमेंड हुआ है? देखो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि पूछा गया है, कई बार पूछा गया है स्टेट जुडिशरीज में, और वैसे भी इंपॉर्टेंट है, अमेंडमेंट का क्वेश्चन है, ठीक है। अमेंडमेंट के क्वेश्चन कौन से ईयर में ये ए बी सी डी आए हैं और उनमें क्या दे रखा है, इसका क्या हेड नोट है, ये तो फेवरेट क्वेश्चंस रहते ही हैं आपके, जहां पे जो स्टेट आपके इंडेक्स बेस्ड क्वेश्चंस पूछते हैं, छत्तीसगढ़ हो गया आपका, राइट। तो इसमें देखो कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा, ऑप्शन क्या है आपके? सेक्शन 32, सेक्शन 32 में कोई अमेंडमेंट आया है 2013 में? सोचो एक बार। थर्टी, थर्टी टू किसकी बात करता है आपकी? डाइन डिक्लेरेशन वाले की बात करता है, और भी दूसरे क्लॉज, क्लॉजेस हैं उसमें। सेक्शन 55, 55 किसकी बात कर, करता है? कैरेक्टर्स की बात करता है, 52 से लेके 55 तक, उसमें कोई अमेंडमेंट आया है आपका? सेक्शन 119 और section 124। Now what is the correct option? Okay Anurag, देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो डम विटनेस में, ठीक है, वो जो डम विटनेस वाला सेक्शन है उसमें आपका अमेंडमेंट हुआ है। So the correct option is option C, that is section 119, ठीक है। और डम विटनेस में मैं एक और बात इंपॉर्टेंट बताई थी, इससे रिलेटेड और क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं कि इनके एविडेंसेस को जो वो साइन और साइन से देते हैं, राइटिंग में ऐसे कोई डम विटनेस जो है वो एविडेंस दे रहे हैं, टेस्टिमनी दे रहे हैं कोर्ट में, तो that will be considered as what? That will be considered as your oral evidence, oral evidence, ठीक है। तो ये भी आपका जो है आ, क्या कहते हैं, इंपॉर्टेंट है, इस सेक्शन से पूछ लिया जाता है कि उसको आप क्या कंसिडर करते हो, उन एविडेंसेस को ओरल एविडेंस कंसिडर किए जाते हैं। Very nice Aditya, section 119 is the correct option, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एलिमिनेट करना भी आसान है, अगर चलो नहीं भी पता होता तो एलिमिनेट करना आसान है, बट थोड़ा सा ट्रिकी है क्योंकि आप सोचते नहीं हो कि 119 में कोई अमेंडमेंट हुआ है नहीं हुआ है। That is why always say कि Prelims को क्रैक करने के लिए बेयर एक्ट ही आपकी हेल्प करती है, कि बेयर एक्ट को आप जितने अच्छे से पढ़ोगे, जितनी बार पढ़ोगे, उतना ही आपको वो हेल्प करेगा। और हर बार जब भी आप पढ़ते हो ना, even till now I would say कि जब भी मैं भी कोई बेयर एक्ट दोबारा पढ़ती हूँ तो कुछ ना कुछ नया जरूर मिलता है, ठीक है, कोई ना कोई बात जो है जरूर नहीं मिलती है। तो हमेशा जो है अपनी बेयर एक्ट से आप लोग दोस्ती कर लो, ठीक है, उससे हैंडशेक कर लो और उसी को जो है बार बार पढ़ो एग्जाम, Prelims एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए। वो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करती है आपकी बेयर एक्ट, क्योंकि बेयर एक्ट ही जो है आपका ओरिजिनल सोर्स है, ठीक है। तो ओरिजिनल सोर्स को हमें कभी नहीं छोड़ना होता, तो ओरिजिनल सोर्स को तो हमें Prelims में भी अपने साथ रखना है, Mains में भी रखना है और इनफैक्ट इंटरव्यू तक रखना है जब तक जो है जज नहीं बन जाते। क्लियर? Now अब इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं, देखो I have make a list for all of you कि कौन से कौन से टॉपिक से आपके इंपॉर्टेंट केसेस हैं, कौन से कौन से इंपॉर्टेंट केसेस हैं वो। तो here I will be telling you the case law name only because detail में जाना हर एक केस के तो it will be very tough और it will be so time taking also. इसलिए एक लिस्ट बनाई है, you can have a screenshot जिससे आप एक लिस्ट बना सको अपने लिए भी कि कौन से कौन से किस टॉपिक में इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले रेलिवेंट फैक्ट्स की, जो आपको सेक्शन 5 से लेकर 55 तक दे रखा है, उसमें कौन से कौन से इंपॉर्टेंट केस हैं। बहुत सारे केसेस तो इनफैक्ट आपके पढ़े भी होंगे। सबसे पहले आर वर्सेस फॉस्टर, ठीक है, बेडिंगफील्ड वाला केस है आपका, R versus Bedingfield. R versus Bedingfield is next case, इसमें जस्टिस आपके ऑनरेबल जस्टिस कॉकबर्न थे, ठीक है। Saval Das versus state of Bihar, very interesting case, और इनफैक्ट पूछा भी जाता है। अभी एमपी में लास्ट एमपी के Prelims का क्वेश्चन आया था कि रेजिस्टाई वाला कंसेप्ट इनमें से फॉलोइंग केस लॉज में से कौन से केस से रिलेटेड है, that was Saval Das versus state of Bihar, right. और दूसरा है आपका Ratan versus Queen, justice Lord William Force थे उसमें, R versus Richardson, R versus Donnelly, ठीक है, Malkhan Singh versus state of MP, important case है आपका। Dudhnath Pandey versus state of UP, important है सेक्शन 11 से, ठीक है। नेक्स्ट इज आपका Kehar Singh versus Delhi administration, Sardul Singh versus state of Bombay, Mirza Akbar versus king emperor, section 10 conspiracy वाले से इंपॉर्टेंट है, right. R K R M Malkhani versus state of Maharashtra, again an important case law, ठीक है, जहां पे वो टेप रिकॉर्डिंग की बात हुई थी। रेलिवेंसी और एडमिसिबिलिटी के कौन से इंपॉर्टेंट केस हैं आपके, तो collector of Gorakhpur versus Palakdhari Singh AIR 1980, Sahu versus state, ठीक है। कन्फेशन से कौन से केसेस इंपॉर्टेंट है आपके, Palka Narayan Swami versus king emperor, ये इंपॉर्टेंट केस है आपका, हमेशा पूछा जाता है कन्फेशन से related. Palwinder Kaur versus state of Bihar, Abdul Rashid versus state of Bihar, ये सारे केसेस आपके जो हैं कन्फेशन से इंपॉर्टेंट है, कन्फेशन के टॉपिक से इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट कन्फेशन में तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं आपके। Agnu Nagesi versus state of Bihar, Mohammad Inayat Inayatullah versus state of Maharashtra, one of the most important case I would say, जहां पे आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी पे क्वेश्चन हुआ था, ठीक है, डिस्कवरी स्टेटमेंट में क्वेश्चन, डिस्कवरी स्टेटमेंट से रिलेटेड है ये भी, ठीक है, जहां पे आपका डिस्कवरी स्टेटमेंट जो है वॉयलेटिव है आर्टिकल 14 के, उस पर क्वेश्चन हुआ था। Now state of UP versus Deoman Upadhyay, again an important case law. Nikhat Nikhant Jha versus state of Bihar, Ram Bharose Sharma versus Mahant Ram Swaroop, Palwinder Kaur state of Punjab, again it is important case. तो ये जो है आपके इंपॉर्टेंट है in respect of confession. Now dying declaration के टॉपिक से कौन से कौन से केस इंपॉर्टेंट है आपके, Palka Narayan Swami versus king emperor, Kushal Rao versus state of Bombay, Queen Empress versus Abdullah, K Ramchandra Reddy versus public prosecutor AIR 1976 Supreme Court, Kaushal Rao versus state of Bombay, Kashmira Devi versus state of Uttarakhand. ये सारे जो है आपके डाइंग डिक्लेरेशन से इंपॉर्टेंट है। Now in respect of expert evidences, Balkrishna Das Agarwal versus Radha Devi and another, Abdul Rahman versus State of Mysore, Murali Lal versus State of MP, again an important case law, Vilayat Khan versus State, Palani, uh, Palani versus State of Tamil Nadu. These are the cases which are related to your expert evidences. Next is documentary और oral evidences कौन से important है आपके cases? P. Gopal Krishna and Dilip versus State of Kerala and another, State of Maharashtra versus Praful B. Desai. This is one of the important case law. Now, presumption और burden of proof से कौन से important case है आपके? Sehu versus Palani AIR 1926 और दूसरा है आपका कांति देवी versus पोषनी राम। ये जो है आपका important case law है। In respect of privilege communication, Ram Bharose versus State of UP, Queen Empress versus Dong, uh, Donge, uh, MC Varghese versus Teji Poonam. This case already I have taken in detail. ठीक है, state of UP versus Raj Narayan, again is an important case privilege communication के रिस्पेक्ट में। और इसमें से बहुत सारे केसेस को मैंने ऑलरेडी सेशंस ले रखे हैं आपके दूधनाथ पांडे वाले इंपॉर्टेंट केस पे, सेक्शन 122 पे, लेजिटिमेसी वाले केस पे, नंदलाल वाले uh, सारे टॉपिक्स पे मैंने जो है ऑलरेडी एक अलग से सेशन ले रखा है जहाँ पे मैंने डिटेल में बताया है उस केस के बारे में, राइट। ईस्टॉपल के रिस्पेक्ट में Shri Krishna versus Kurukshetra university, Sharad Chandra De versus Gopal Chandra Laha, Pickard versus CJ से तो आया ही था ईस्टॉपल वाला concept, I have told you. Balkrishna versus Reva university, ये जो है आपके केस इंपॉर्टेंट है ईस्टॉपल से। नेक्स्ट इज विटनेसेस से Krishna Pillai versus state of Kerala, Sukhwant Singh versus state of Punjab, Chacko versus state of Kerala, ये जो है आपका in respect of witnesses important है। तो ये सारे जो केस लॉज हैं आपके इंपॉर्टेंट हैं in respect of your in respect of your every topic जो दे रखा है आपका उसमें। एंड वेबसाइट पे आपको सर्च करना है StudyIQ Judiciary, यहाँ पे Judiciary का महापैक you can see, course content देख सकते हैं आप, इसमें डेमो वीडियोस देख सकते हैं रिस्पेक्टेड फैकल्टीज की। और आपको बाय नाउ पे क्लिक करना है, यहाँ पे अप्लाई करना है promo code S H R, S H R promo code apply करना है। जैसे आप प्रोमो कोड अप्लाई करोगे you can see you will get a maximum discount while purchasing this course. ठीक है, तो आपको ये महापैक जो चौंतीस हजार रुपए का पहले दिखा रहा था वो जैसे ही आप प्रोमो कोड लगाओगे चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का मिल जाएगा, राइट। तो अगर आपको अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करना है या फिर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कवर अप करना है उसको, तो I would say just go and enroll yourself in StudyIQ Judiciary courses. So this was all from my end. Thank you so much for watching.